अगर प्लस कल्टर का मतलब आप जानते हो लेटिन वर्डे अगर प्लस कल्टर से बना हुआ है यह बैसिक आपने पढ़ा होगा मैं यहाँ पहले बात करता हूँ इकोनोमिक्स की तो यह जो एकोनोमिक्स है एकोनोमिक्स कुछ नहीं है सिंपल हम बोल सकते हैं कि जो आपकी जेब में पैसा रखा हुआ है वो एकोनोमिक्स है क्योंकि आपकी जेब में अगर कुछ मनी है पैसा है उस पैसे का आप कि तरीके से इस्तमाल कर रहे हो वो आपको economics सिखाता है ठीक है? मैं बताऊँगा एक एक बहतरीन example लेके farmer point of view से भी example लेके बताऊँगा और general जो हमारी daily life में चल रहा है उसको लेके भी example लेके भी आपको समझाऊँगा economics होता क्या है पहले समझते है economics word कौन सा है simple जन्रली कोशन यही से बन जाते हैं कि economics word जो है किस language से लिया गया है तो economics word जो है वो कौन सा सब्द है economics word है यह Greek word से लिया हुआ word है ठीक है? किस भासा से? Greek से लिया हुआ यह सब्द है अब Greek में कौन सा word जिससे economics बना है तो Greek में जो word है वो है oikonomikos oikonomikos इस वर्ड से ये बना है ग्रीक वर्ड कुन सा अब ओकोनोमिकास भी दो वर्ड से मिलकर बना है एक ओकोनोमिकास और प्लिस नोमोस ठीक है ओकोनोमिकास जो है ये भी दो वर्ड से मिलकर बना है एक वर्ड कुन सा है oikos और दूसरा word है nomos इन दो word से oikonomikas बना है और oikonomikas से economics बना हुआ है oikos का मतलब क्या होता है nomos का मतलब क्या होता है nomos का मतलब आप लोग जानते हो nomos हमें economy में पढ़ते है उसका मतलब क्या होता है management होता है ठीक है क्या होता है अब यहां देखो, Oikos का मतलब होता है House, Household, ठीक है, जिसको हम इंदे में क्या बोल देते हैं, घर अपना, और Nomad का मतलब हो जाता है Management, अब Household का Management करना क्या कहलाएगा? अब चीज़ को समझना, Household का Management कैसे है, समझना बात को, यहां पर मैं एक पहला Definition आपको बता देता हूँ, फिर समझाता हूँ, एक्जामपल के थूँ, यहां पर हमने क्या बोला? क्या बोला? Household Management, क्या बोला? Household Management, using the limited fund in most satisfactory manner. यहां पर वर्ड पर थोड़ा सा ध्यान देना, मैंने क्या बोला? Using limited fund in most satisfactory manner. यह दो वर्ड most important है, economics के अंदर. ठीक है? क्या हूँ, कि आप student life में हो, आपको आपके parent, जो है, आपके पिता जी, जो है, मन्त के आपको 5000 रुपीज देते हैं. ठीक है? तो आपको महिने का 5000 का क्या मिलता है? फंड मिलता है. अब यह 5000 रुपीज यह आपके लिए क्या है? पहली चीज़. यह आपके लिए क्या है? लिमिटेड है. क्या है? यह एक limited fund है. 5000 से एक रुपीज आपके पास जादा नहीं है, नहीं आपको मिलेगा. तो यह हो गए limited fund. अब इस 5000 रुपे को आप पूरे महिने, पूरे महिना आपको यह 5000 रुपे चलाना है. मतलब पूरे महिने में जो जो आपको काम करना है, यह 5000 रुपे के अंदर करना है. तो आपको इस 5000 को किस तरीके से यूज करना है पूरे महिने में कि आपके सारे काम भी हो जाए और आप को satisfaction भी मिले कि 5000 रुपे में मुझे जो चीजें करनी थी, वो मैंने कर ली, ठीक है, समझना बात, अब यहां पर 5000 रुपीज में आप क्या क्या कर सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं, 5000 में आप क्या रहता है, आपको rent भी देना रहता है, रोम का, आपको खाने का मतलब, मेस का पेश चाई कॉफी में चला जाता है टी पार्टी या चाई कॉफी में आपका कुछ पैसा जाता है महीने का ठीक है इसके अलावा आपको मूवी देखना है मूवी देखने के भी आप सोकिन हो ठीक है मूवी भी आप देखने जाते हो ठीक है मूवी देखना है इसके अलावा आपका और क्या है दोस्तों के साथ party करना है कई सारी चीजे हैं तो ये चीजे हैं ये मतलब क्या है ये आपकी जो है wants है ये जो मैंने लिखा है उपर ये सारी wants है पूरे महिने में आपको ये ये चीजे activities आप करते हो इसके अलाबा और भी आप लिख सकते हो क्या books purchase करना है library join करना है के लिए ठीक है कोई coaching join करना है उसकी मंतली fees देना है तो ये आपकी क्या है wants है ये आपकी क्या है ये पूरा मंतली आपका expenditure है कि ये ये चीजे में महिने में करता हो ठीक है अब आपको मिला क्या है आपको पैसा मिला है 5000 रूपिस अब 5000 रूपिस में इतनी सारी चीजे करनी ह आपको लेकिन ये possible नहीं है क्यों possible नहीं है मालो आपने rent दे दिये 1000 रूपिस ये तो आपको देना ही पड़ेगा मेज का आपने दे दिये 1500 रूपिस ये भी आपको देना पड़ेगा तो आपके 2500 रूपिस तो यहाँ चले गए clear इसके अलावा इसके अलावा अगर मैं बात करो तो क्लोथ आपके कपड़े अगर आप उसमें खर्च करो तो 1000 रूपिस यहाँ जाना है 500 रूपिस आपके यहाँ जाना है लाइबरी के 500 रूपिस आपके यहाँ जाना है ठीक है मुई देखने के लिए 500 रूपिस यहाँ जाना है अब देखो कितना बज़ेट बन रहा ह 25,000 रुपए यह हो गया 35,000 हो गया 45,000 हो गया और टोटल बजट आपको बन रहा है यहाँ पे 6,000 रुपए अगर आप यह सारी चीज़े करते हो तो आपके 6,000 रुपए खर्च हो रहे हैं 25,000 रुपए आप दोस्तों से उधार दे लोगे लेकिन यहाँ पे उधार वाली कोई बात नहीं है तो इस 5,000 रुपए में आपको यह मैनेज करना है आप यहाँ पर चीज़े क्या आ रही है कि बजट आपका 6,000 रहा है तो आपको कौन सी ऐसी दो चीज़े हैं जो छोड़नी है जो important नहीं है जिसको मैं छोड़ दूँगा तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ना है लेकिन बाकी चीज़े ऐसी है जिनको मैं छोड़ने ही सकता जिसको करने से मुझे satisfaction मिलेगा satisfaction का मतलब ये नहीं कि movie देखूँगा तो मज़ा आएगा satisfaction का मतलब ये है कि कही न कहीं हमें output मिले profit मिले कुछ न कुछ सीखने को मिले satisfaction का मतलब ये है ठीक है ऐसा नहीं कि sir मैं तो books नहीं खरीदूगा मुझे देखने जाओंगा तक ही मुझे क्या मिलागा मज़ा आएगा तिन गंटे बहुत इंजोई करूँगा नहीं satisfaction का मतलब यहाँ पर यह है कि आपको कुछ ना कुछ output मिले profit मिले तो तो वो economics के अंदर आएगा दरवाज नहीं आएगा economics का मतलब ही क्या है? totally हमें क्या करना है? profit gain करना है, कुछ ना कुछ सिखना है तो आपको यहाँ पर कुछ चीज़े cancel करनी पड़ेगी अब यहाँ पर economics क्या बोलता है? choice of science of choice बोलता है इसको । ठीक है? science of choice science of choice बोल सकते हैं हम economics को क्यो? क्योंकि यहां पे हमें अब choose करना है जो हमारे लिए best alternative है उसको लेंगे बाकी को छोड़ देंगे अब यहां पे देखो अब यहां पे rent आपके लिए जरूरी है यह आपके लिए means जरूरी है यह पार्टी जरूरी नहीं है cancels कर सकते हो कपड़े इस मेने जरूरी नहीं यह cancel कर सकते हो तो हमें यहाँ पे वो चीजे करनी है वो चीज में पैसा invest करना है जहां से हमें कुछ न कुछ output मिले क्यों क्योंकि सभी के पास पैसा जो है limited है resources संसादन जो है limited है लेकिन हमारी wants जो है वो unlimited है किलिया रही है आप से समझ में आया economics अपने आप में बहुत अच्छी चीज सिखाता है कि हमारे पास जो भी संसादन है जो भी resources है जो भी पैसा है उसका हम सही जगा उप्योग करें ताकि वहाँ से हमें कुछ न कुछ output मिले movie देखना पैसा चला जाएगा तिन गंडे enjoy करोगे आउटपुट कुछ नहीं मिलेगा party करोगे पैसा चला जाएगा आउटपुट कुछ नहीं मिलेगे हाँ कपड़े आप करीज सकते हो अगर आपके बज़ेट बसता है तो किसी festival पे या किसी occasion के लिए आप कपड़े खरते हो वो कुछ नहीं है लेकिन अगर वहाँ पे भी आपको choose करना पड़े कि कपड़े खरीदू या library join करो कपड़े खरीदू या library join करो तो यहाँ पे आपको क्या choose करना पड़ेगा यहाँ पे आपको library choose करना पड़ेगा क्योंकि कपड़ों से आपको output नहीं मिलेगा लाइबरी में बैट के पड़ोगे तो जोब लग सकती वहाँ से आपको output मिलेगा clear है तो economics हमने क्या समझा यहां पर economics हमने क्या समझा economics मतलब totally क्या है household management है जिसमें हम क्या करते है जो भी हमारे पास पैसा है और भी example में farmer point of view से भी example लूँगा एक example आप अपने घर पे देख सकते हो आपके parents जो है पूरे महिने का budget बनाते हैं कि पूरे महिने का हमारा 10,000 का budget है चाहे उसमें आटा लाओ तेल लाओ चावाल लाओ दाल लाओ कुछ भी लाओ ठीक है कि ये 10,000 रुपे एक budget है जैसे जो middle class family के लोग है जिनकी मंतली income 10,000 रुपे है वो लोग 10,000 रुपे में भी अपना घर बहतरीन तरीके से चला लेते हैं और जो high class लोग है जिनकी मंतली income जो है 50,000 रुपे है उनका वही चीज कितना खर्च लगेगा उनका 20-25,000 रुपे खर्च होंगे तो जो बंदा 10,000 रुपे कमारा है वो भी अपना घर मेनेज़ करता है और जो 50,000 र एक लाओ रुपे कमारा वो भी घर मेनेज़ करता है ठीक है चलिए तो यह हमने समझा economics क्या है जो हमारे पास limited fund या limited resources है उनका हम best तरीके से use करें अब मैं यहाँ पर दो major problems यहाँ पर निकल क्या थी पहले चीज से बताओ economics जो है सबसे पहले जो शुरुवात हुई थी economics की सबसे पहले field of economics की जो शुरुवात की थी Aristotle मतलब अरस्तु ने याद रखना किसने एरेस्टोटल ने यह जो अरस्तु है इन्होंने क्या किया था सबसे पहले economics को start किया था economics की जो सुरुवात है started economics किसने? Aristotle ने start किया था और इन्होंने सबसे पहले book लिखी थी economics की जो first book है नाम क्या है उसका? economics जो सबसे पहली book के economics की वो भी किसने? अरस्तु ने एरेस्टेटल ने लिखी थी लेकिन मैं आपको बता दू कि जो जन्मा देता है ना वो ज़्यादा important नहीं है उससे ज़्यादा महत्व रखता है पालने वाला अभी आपको लग रहा है कि सर अरस्तु ने जो है सबसे पहले economic को सुरू किया उन्होंने पहली book की तो यह father होने चाहिए थे लेकिन यह father नहीं है father कोई और है जैसे कि अभी time चल रहा है जन्मा श्मी का तो उसी से मैं example लेके बताता हूँ जैसे कि क्रश्न भगवान के जो actual father है वो कोने वासुदे हो है ठीक है लेकिन उनको पालने वाले कोने नंदलाल आप दुनिया में किसी से भी जाके पूछोगे ना कि क्रश्न भगवान के पिता जी कोने तो नंदलाली बताएंगे माता को ने यह सुदाई बताएंगे क्योंकि उन्होंने ही बचपन से लेके बड़े तक उन्होंने ही पालन पोशन किया है तो जन्म देने वाला जो important नहीं रखता है उतना पालने वाला रखता है इसलिए इनको father of economics बोला जाता है father of economics इसको बोला जाता है Adam Smith को ठीक है इन्होंने अपनी एक book भी लिखी इसका नाम क्या था wealth of nation wealth of nation सबसे महत्वपुन book है ठीक है कब 1776 में इन्होंने यह book लिखी थी और यहां से भायतरिन बहतरिन questions बनते है Adam Smith के उफर पहले तो father of economics क्या होता है पूछा जाता है कोन है wealth of nation book के author कोन है यह पूछा जाता है कब लिखी गई 1776 में लिखी गई और हमने कई सारी definitions दी हुई है अब definitions पर जाने से पहले अलग-अलग scientists ने अलग-अलग तरीके से अपनी definitions दी economics की उससे जाने से पहले एक farmer point of view से example समझते है economics का ठीक है farmer point of view चुकि हम agriculture की बात कर रहे तो farmer point of view से भी example समझना जरूरी है ठीक है कोई farmer है मारे पास example हम ले रहे है ठीक है एक farmer है उसके पास क्या है जमी है भूमी है उसके पास one hectare है कि एकनर उसके पास अब यहाँ पर वो क्या-क्या चीज़ कर सकता है वो अपनी एक हेक्टयर land में क्या-क्या लगा सकता है rice लगा सकता है cotton लगा सकता है sugar can लगा सकता है ठीक है sugar can लगा सकता है rice, cotton, sugar can बनाना लगा सकता है ये उसके पास क्या है options है ठीक है ये उसके पास options हैं कि वो अपनी field में rice, cotton, sugar can और बनाना लगा सकता है लेकिन वो क्या लगाएगा इन चारों में से वो अपनी फिल्ड में क्या ग्रो करेगा वो अपनी फिल्ड में क्या लगाएगा ये कौन बताएगा ये बताएगी इकोनोमिक्स ये अर्थसास जो क्रसी अर्थसास रह वो बताएगा कि उसे इन में से क्या लगाना चाहिए ठीक है, मालो एक farmer और ले लेता हूँ मैं एक farmer और है यहाँ पर B ठीक है उसके पास भी one hectare land है उसके पास भी same option है चोलो इस तरीके से समझते है ठीक है, उसके पास भी same option है उसको मैं यहाँ से अटा देता हूँ चलिए क्या वो चूज करें यहाँ पर ठीक है, एक farmer और है farmer B farmer B, उसके पास भी one hectare land है उसके पास भी same resources है same चीज़ है, क्या उसके पास rice लगा सकता है, cotton लगा सकता है सुगर किन लगा सकता है, बनाना लगा सकता है clear है, अब यह field है farmer B क्या लगाएगा, farmer A क्या लगाएगा यह कौन बताएगा, यह बताएगा economics, क्यूं बताएगा economics समझो, economics क्या बोलता है कि हमारे पास resources जो होते हैं, वो limited होते हैं हमारी wants ज़्यादा होती है ठीक है, माल लो कि यह farmer भी चारा है क्या लगाएगा, यह farmer भी चारा की rice लगाँ, क्यूंकि rice का market में let's, मालो मैंने लिग दिया 2000 कोईटल पर hectare ठीक है, बाकी सब क्रोप का 2000 से कम है, बाकी सब क्रोप का जो है rate 2000 से कम है, यह farmer भी चारा है की मैं rice लगाँ farmer A चारा है की मैं rice लगाँ, farmer भी चारा है की मैं भी rice लगाँ, ठीक है उसने rice लगाँ, तो मैं भी rice लगाँ लेकिन क्या वो दोनो rice लगा पाएंगे, यह कौन बताएगा, यह बताएगा economics, क्योंकि economics यह बोलती है कि हमारे पास जो resources है हमारे पास जो fund है, वो limited है, ठीक है, limited है और उन limited resources का उपयोग करके हमें best को चुनना पड़ता है, limited resources का use करके हमें best को चुनना पड़ता है, ठीक है अब जैसे इस farmer के पास क्या है, resources मैं बताता हूँ, resources की बात करें तो इसके पास है irrigation इसके पास क्या है, irrigation है और यहां पर मैं बताओं इसके पास में resources की बात करूँ तो इसके पास resources में irrigation नहीं है irrigation क्या है नहीं है अब मुझे बताओ ये चाहरा है कि में भी rice लगाँ क्योंकि rice का rate ज़्यादा है तो मुझे ज़्यादा फाइदा मिलेगा ये चाह रहा है कि मैं भी rice लगा हूँ, rice का rate जादा है तो मुझे जादा फाइदा मिलेगा ये वाला जो farmer है ना ये वाला farmer rice लगाएगा क्यों क्योंकि इसके पास irrigation facility है तो ये rice लगाएगा ठीक है? ये rice लगाएगा क्यों? क्योंकि इसके पास resources क्या है? irrigation available है यहाँ पर जो resources है irrigation available है चाहे वो limited है बड़ इसके पास available है यहाँ पर इस forward के पास irrigation available नहीं है मतलब इसके पास irrigation नहीं है resources के नाम पर irrigation नहीं है तो क्या यह rice choose कर पाएगा नहीं अगर यह rice choose करेगा तो कुछ नहीं मिलना है इसको कुछ profit में होना नुकसान में चला जाएगा तो ये क्या चूज करेगा ये चूज करेगा अपनी resources की availability के according तो ये resources की availability के according cotton चूज करेगा क्योंकि rice को भी पानी चाहिए सुगरकिन को भी पानी चाहिए बनाना को भी पानी चाहिए तो ये कहां जाएगा, ये जाएगा cotton पर, ये क्या लगाएगा, cotton लगाएगा, इसने क्या किया, इस farmer ने अपना best इसमें से चुना, best अब इसमें से best तो rise है, क्योंकि rate जादा है, लेकिन यहाँ पर इस farmer के according best क्या हुआ, best हुआ, cotton क्यों, क्योंकि वो जो चूज करेगा, वो अपने resources availability के हिसाब से चूज करेगा, तब ही उसको benefit profit मिलना है, otherwise नहीं मिलना है, तो यहाँ पर farmer point of view से economics क्या बोल रही है, कि वो यहाँ पर crop चूज करेगा, as depend on their resources, उसके पास जो resources हैं, उसी के according वो अपनी यहाँ पर crop चूज करेगा, ना कि कि किसी और farmer को देखके, ना कि market को rate को देखके, ठीक है, rise के rate वो जाता है, बट वो नहीं चूज कर पाएगा, क्योंकि उसके पास resources available नहीं है, तो economics यही चीज बोलती है, कि जो हमारे पास limited resources है, जितना भी संसाधन हमारे पास है, उसका इस्तमाल करके हमें best को चूज करना है, जिससे हमें क्या मिले, profit मिले, समझ गई, यह economics है, तो farmer point of view से समझा, हमारी life में जो भी चीज हम करते हैं, वो हमारे पास जो available resources है, हमारे पास जो पैसा है, हमारे पास जो fund है, उसी को देखके करना चाहिए, life में भी economics बहुत बड़ा role play करती है, ठीक है, आपके दोस्त के पास पैसा है, मंद के 10,000 रुपे खर्च करता है, आपके पास पैसा नहीं है, आपके पिता जी आपको 5000 रुपे देते हैं, तो आपको 5000 रुपे के according आपको पैसा खर्च करना चाहिए, आपको आपके दोस्त को नहीं देखना चाहिए, कि उसको 10,000 है, वो party भी कर रहा, enjoy भी कर रहा, movie भी कर रहा, हम भी करे, नहीं आपके पास इतना फंड है उस फंड के अकोर्डिंग आप उस फंड को इस तरीके से यूज करो कि आप उन में से बेस्ट को चूज करो और आपको ज़्यादा सटिस्फेक्शन मिले सटिस्फेक्शन का मतलब ultimate क्या है profit से हैं ठीक है economics ultimate क्या बताती है कितना profit आपको हुआ है अब यहाँ पर दो तरेके की problem साती economics में ठीक है दो major factor है जो responsible है ठीक है यहाँ पर two major factor responsible for emergence of economic problem ठीक है दो factor दो major factor नहाँ पर role play करते है economics problems के emergence के लिए या economics problems जो आती है उसके लिए दो major factor responsible है एक क्या है एक तो है हमारा limited resources limited resources एक तो यह factor हो गया कि हमारे पास जो संसाधन है वो क्या है limited है चाहे मैं अपनी बात करूँ आपकी बात करूँ चाहे दिरुवई अम्माने की बात करूँ या Elon Musk की बात करूँ सरके पास limited है ठीक है अगल Elon Musk काम करना बन कर दे तो एक समय के बाद उसके बाद भी पैसा खतम हो जाएगा ठीक है इसलिए वो अपने पैसे का बैस तरीके से इस्तमाल करता है ताकि उसको ज्यादा ज्यादा profit हो तो limited resources और दूसरा फेक्तर है unlimited want unlimited wants है ना हमारी आफशकता है कभी खतम नहीं होती हमारे पास पेसा 20,000 रुपे और हम चार है कि हमें Apple का phone लेना है 50,000 रुपे एक लाग रुपे वाला तो यह possible नहीं है क्योंकि हमारे पास fund limited है और want जो हमारी unlimited है हम चार है कि हमारे पास क्या होना चीए Apple का phone होन 20,000 और आपकी want क्या है want है कि आप Apple का mobile लेना चारे हो ठीक है Apple का mobile लेना चारे हो लेकिन आपके पास है 20,000 आपके पास और options क्या है आप वीवो ले सकते हो MI ले सकते हो OPPO ले सकते हो ठीक है तो आपकी Wants क्या थी Apple लेने की लेकिन आपके पास Special C 20,000 है तो आपके बात हो क्या है यह Factor काम कर रहा है Limited और यहाँ पर भी Factor काम कर रहा है Limited आपको Wants पर Apple है लेकिन अब यहाँ पर Economics आपको लगाने पड़ेगी मिल रहे थे वही Factor आपको अगर MI में मिल रहे हैं तो आप क्या से Purchase करोगे MI Purchase करोगे क्योंकि वो 20,000 का है That is Economics ठीक है हमें उसका Best चूनना है वही Apple नहीं ले पा रहे तो Apple के जैसा कोई और Phone ले लेते हैं जो 20,000 को में मिल जाए That is Economics Economics यही बोलती है कि हमारे पास जो Fund है जो हमारे पास पैसा है उसका हम सही इस्तमाल करें और Best Alternative को Choose करें ठीक है तो यह एक और Example बहुत सारे जैसे Example है जो आप अपनी Daily Life से Connect करके बता सकते हो कि हाँ इसमें हमें अपना Best चुनना चाहिए ना कि जो पैसा है फाल्ट बेस्ट करना चाहिए क्लियर है चलिए जैसे एक और Example बताता हूँ Best Example आप कोई भी कोर्स पर्चेस करते हो एक कोर्स आपको दस जार उपे का मिलता है एक कोई कोर्स आपको एक जार उपे का मिल रहा है इस कोर्स में बात करो तो futures क्या है मालो लाव है ठीक है recorded भी है ठीक है live है, recorded है test series है PDF notes है ठीक है यह features आपको मिल रहे है इसमें live नहीं है, recorded है ठीक है test भी same है और PDF notes भी same है clear है अब यहां पर आपको best चुनना है पेसा आपके पास 10,000 है चलो पेसा भी आपके पास कोई कमी नहीं है पेसे की आपके पास लेकिन आपको best choose करना है यहाँ पे आपको extra क्या मिल रहा है तिप live classes बाकी तीनों features यहाँ पे भी same है यहाँ पे भी same है live classes और recorded classes में कुछ difference नहीं आता है live एक बार पढ़ने के बाद दुसरी बार आपको जब पढ़ोगे तो recorded ही पढ़ना पढ़ता है ठीक है recorded ही पढ़ना पढ़ता है और कई बार आप live classes नहीं ले पाते हो कुछ काम आ जाता है कई कुछ जाना आ जाता है तो आप live नहीं ले पाते है तो आप recorded ही देखते हो तो इस point of view से आपको best चूज़ करना है तो यहाँ पर best क्या आएगा आपके लिए best आएगा कि 1000 रुपीज आप यहाँ पर 9000 रुपे बजा रहे हो क्यों क्योंकि same चीज मिल रही है यह बस live और recorded का difference है live और recorded का difference है तो आपके आपने क्या किया best alternative चूज़ किया best alternative कि इसी के जैसा दूसरा same इसी के जैसा दूसरा same तो इसी के जैसा दूसरा same आपको यह ख़जार में मिल रहा ना बस live नहीं है सारा recorded है clear that is economics तो यह अपने पेसे का सही इस्तमाल सही जगा पर करना चाहिए ठीक है तो यह दो major factor responsible है इकोनोमिक्स है यह दो चीजों पर focus करता है इसलिए central focus जो होता है economics का वो दो चीजों पर है central focus जो होता है economics का दो चीजों पर है किस पर एक तो यह आपका limited resources पर limited resources पर focus होता है दूसरा दूसरा आपको होता है best alternative आपको लेना है ठीक है चोईस ओफ बेस्ट अल्टरनेटिव तो जो भी बेस्ट होगा अल्टरनेटिव का मतलब उसी के जैसा लगबग उसी के जैसी चीजे हमें कम प्राइज में या कम हमारे पास जो रिसोसे अवलेबल उसमें मिल जाए तो एकोनोमिक्स का जो में फोकस होता है इनी दो चीजों पर होता है कि हमारे पास रिसोसे तो क्या है लिमिटेड है तो उस लिमिटेड रिसोसे में से हमें बेस्ट वाला चूज करना है उसी के जैसा सेम चूज करना है जो हमारे बजट में आ जाए clear है that is economics अभी just हमने सिब economics का introduction ही पढ़ाये कि economics क्या है कई सारे example भी लिए हमने अभी सब हमने समझाये कि economics होता क्या है मुझे नहीं लगता है कि अब आपको कही notes पढ़ने की भी जरूरत पढ़ेगी economics क्या होता है just आपने यहाँ पे clearly समझ गया कई सारे example भी आप देख सकते हो डेली life के basis पे ठीक है अब यहाँ पर हम बात करते हैं definition of economics की कई अलग-अलग scientist ने अपने point of view से यहाँ पर define किया है ठीक है अब हम यहाँ पर बात करेंगे definition of economics definition of economics वैसे तो एक general definition अभी हमने उपर discuss कर लिए कि क्या होता है economics अब यहाँ पर अलग-अलग scientist ने अपने point of view से economics को define किया है वो भी ज़रूरी है क्योंकि exam में पूछ लिया जाता है इसलिए हमें वो भी देखना है सबसे पहले जो definition दी गई थी वो दी गई थी wealth definition wealth definition दी गई थी ठीक है wealth definition तो question यही से बन जाता है कि wealth definition जो है किसके दुवारा दी गई है तो wealth definition तीन scientist के दुवारा दी गई है एक तो थे इसमें Adam Smith Adam Smith यह सबसे महत्पूने इन्ही के बारे में आगे हम देखेंगे दूसरे जो थे इसमें Walker Walker ने दी और तीसरे जो थे J.S. Mill तीन ने दी तो हमें यहां पर पढ़ेंगे हम सी पढ़ेंगे यहां पर Adam Smith को कि इन्होंने क्या बोला wealth definition के अंदर ठीक है तो यहां पर पहले हमें पढ़ना है किसको Adam Smith को Adam Smith को पढ़ना है ठीक है अब Adam Smith ने क्या बोला Adam Smith ने economics को कैसे define किया इन्होंने बोल दिया कि economics क्या है, economics जह है science of wealth है, ये एक धन का विज्ञान है, इन्होंने किसकी बात की सिर्फ wealth की बात की wealth के अंदर क्या आता economics के अंदर, wealth का मतलब पैसा नहीं होता, wealth के अंदर capital भी आ जाता है, money wealth भी होता है, capital wealth भी होता है, जो money goods होते हैं, जो capital goods होते हैं, wealth के अंदर आपका cash, पैसा भी हो गया, wealth के अंदर ये मेरा pen भी आ जाएगा, wealth के अंदर मेरा board आ जाएगा, wealth के अंदर ये mic आ जाएगा, ये जितने भी चीजे हैं, चाहे capital good हो या money good हो, वो सारा wealth के अंदर आता है, आप जो pen लेके अभी लिख रहे हूँ, वो भी आपका wealth है, copy में आप लिख रहे हूँ, वो भी आपका wealth है, सारी चीजे wealth है, तो Adam Smith ने क्या बोल दिया, कि economics क्या है, ये science of wealth है, science of wealth है, धन का विज्ञान है, ये बोला Adam Smith ने, ठीक है, science of wealth, इन्हों ने बोला कि economics क्या है, ये धन का विज्ञान है, अभी बताऊंगा कि ऐसा क्यू बोला इन्होंने और ये सही किस हद तक ये सही है दूसरा इसी के उपर उन्होंने बूक लिखी Wealth of Nation इसी के उपर उन्होंने लिख दी Wealth of Nation करके बूक लिखी जो बहुत ही famous बूक है कई बार exam में question पूछा जाता है ये 1776 में इन्होंने right किती लिखी थी और सबसे ज़्यादा काम मतलब पालन हार ये ही है इसलिए इनको father भी बूला जाता है father of economics father of economics भी इन्ही को बूला जाता है ठीक है चलिए अब ये देखो इन्होंने क्या बात की Wealth की बात की अब मैं वाल करो और Mills की definition नहीं बताऊँगा क्योंकि उन्होंने भी wealth की बारे में भी बूला था वो इतना famous नहीं famous ही है इन्होंने बूला कि जो economics है वो क्या है धन का विज्ञान है science of wealth है wealth बोल दिया चाहे money capital मैंने बोला ना wealth है ये mic wealth है ये board wealth है ये mobile wealth है आप चुपें से लिख रहे हो ये wealth है सब कुछ इन्होंने इन सब को क्या बोल दिया इन्होंने economics बोल दिया कि जो science of wealth है वही क्या है economics है लेकिन यहाँ पर इन्होंने किसकी बात नहीं की यहाँ पर इन्होंने किसकी बात नहीं की तो इनको क्या किया गया criticize criticism का इनको क्या किया गया, criticize किया गया, इनकी आलोजना की गई, ठीक है, इनको क्या किया गया, criticize, इनको criticize किया गया, ठीक है, criticize मतलब इनकी आलोजना की गई, क्यों आलोजना की गई, कि इनकी आलोजना इसलिए की गई, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ क्या बात की, wealth only, इन्होंने सिर् से भी है, दो तरीके से पेसा कमाया जा सकता है, एक गलत काम में और एक सही काम में, ठीक है, एक गलत काम में पेसा लगाना और एक सही काम में पेसा लगाना, गलत तरीके से पेसा कमाना, एक सही तरीके से पेसा कमाना, यह दोनों से आप वेल्थ बना सकते हो, यह दोनों क्या ह वह ही गलत हो जाएका मेनद करके पैसा किमार आँ तो ले संप में लगा पि Même में लगा रहरे हैं तो वह पैसा क्या हो जाएगा गलत तरीक में करना हो जाएगा पैसा तरीके में हैं के नगा शंब नहीं से नहीं कि और वेटर की बात नहीं की, वेलफेर की बात इन्होंने नहीं की, भीया पैसा ही सब कुछ नहीं होता जिन्दगी में, है ना, पैसे कला वो और भी कोर चीज है, भीया आपने मुझे पैसा दिया पढ़ाने का, ठीक है, आपने मुझे पैसा दे दिया, ठीक, तो वो wealth हो गया, economics हो गया, मैं वेलफेर हैं, और पैसे देने के साथ साथ आपका भी वेलफेर है, जोप लगेगी, आप भी पैसा कमाऊगा, लेकिन पैसा कमाने के साथ साथ आपका वेलफेर भी होगा, आपका कल्यार भी होगा, समाज में आपका नाम भी होगा, एक position भी आपको मिलेगी, तो इस भाई सा दिया मतलब इनको आपने तबज्जो नहीं दी थीक है तो इनको क्या करना पड़ा आलोचनाओं का सामना करना पड़ा तो जैसे ही अब इनको आलोचनाओं को सामना करना पड़ा तो welfare definition सामने आ गई welfare definition सामने आ गई और welfare definition है ये किस ने दी है welfare definition की बात करें welfare definition किस ने दी है ये दी है Alfred Marshall ने और भी scientist ने दी है लेकिन measure ये ही आपको याद रखना है Alfred Marshall ये definition किस ने दी Alfred Marshall ने Alfred Marshall ने अपने जो welfare की definition है इस welfare definition के अंदर क्या बात की इन्होंने उपने welfare definition में बात की है कि जो भी हम लोग है human kind है ठीक है मानव जाती जो है वो एक ordinary life को क्या करती है जीती है economics को उन्होंने क्या बता दिया कि economics क्या है it is the study of mankind क्या हो जाएगा in a daily ordinary business life daily ordinary business life तो इन्होंने क्या बोल दिया ये क्या है economic study of mankind mankind मतलब कुल मिला के मानव जाती के विवार का ध्यान है ठीक है study of mankind in a ordinary in a ordinary daily business life ordinary daily business life ठीक है इन्होंने क्या बोलता है इन्होंने economics को बोल दिया कि इसके अंदर जो है हम मानव जाती का अध्यन तो करते हैं लेकिन उनकी जो daily ordinary business life है उनकी study को इन्होंने economics बोल दिया कि जो daily इनकी ordinary business life अब ordinary life का मतलब क्या होता है यह ordinary life को मतलब होता है कि भाई हम सुबह उठेंगे नाएंगे दोएंगे बेक टागेंगे ओफिस जाएंगे शाम को वापिस आएंगे फेमिली के गुमाने ले जाएंगे that is ordinary life ठीक है material things को या material activities को material activities या material goods में बोल दो material goods के बारे में बात की ठीक है इन्होंने क्या बोला कि जो economics जो है वो totally best है किस पर material goods पर material activity पर best है और किस पर जो हमारी daily ordinary business life है उसकी study करना economics क्यालाता है यह इन्होंने बोला और सिभ material activity की बात की अब material goods के अंदर क्या चीज़ आती है देखो material goods के अंदर आता है जैसे की rice यह material है wheat गया हूँ यह भी material है यह pain भी material है book भी material है ठीक है और मैं बात करूँ और material में क्या है liquor जो liquor में बोला दारू material है टोबे को यह material है तंबा को cigarette आपका हो जाएगा cigarette यह भी क्या है यह भी एक material है ठीक है यह इन्होंने बोला कि इससे कल्यान होता है इन्होंने अपनी definition में क्या बोला कि यह जो material चीज़े हैं इनसे मानों का welfare होता है और मानों की जो daily business life है ordinary जो लाप यह सामान्य जो जिंदिगी है उसको इन्होंने economics बोला और सिप material goods की बात की यह welfare definition है अब यहाँ पर इनको भी क्या किया गया क्रिटिसाइज किया गया देखो क्यों क्या क्रिटिसाइज पहले चीज़ समझना इन्होंने क्या बात की इन्होंने बात की material goods की अब material goods में क्या आता राइस, वीड, पैन, बुग जीस material goods मतलब पहले तो goods समझ लीजिए goods क्या होता है goods मतलब अच्छा वाला goods नहीं और यह goods होता है एक होता है service goods और service दो वट को समझ लीजिए है ना आपने देखा होगा जब भी आप ट्रांस्पोर्ट में जो ट्रके रोड पे निकलती उसके उपर लिखा होता है goods carrier जब मैं छोटा था ना बच्पन में तो मैं समझता था goods मतलब अच्छा केरियर मतलब ले जाने वाला तो अच्छा समान है ठीक है उसी वह समझते हैं तो एनी टेंजिबल आइटम डेट सटिस्पाई हुमन वांट कोई बी ऐसी वस्तु जिसको हम छूँ सकते हैं और वो हुमन की वांट को हमारी आवसकता हों को पूरा करती है उसको हम बोलते हैं goods समझ मैं गूर्स मतलब एनी टेंजिबल आइट सटिस्पाई हुमन वांट कोई इसी वस्तु जिसको हम चूँ सकते हैं इसको मैं लिखने में इस्तमाल कर रहा हूं तो मुझे यह शटिस्पाई कर रहा है ठीक है तो यह उगे आ हो गया goods यह lodge मे यह लिख के पढ़ा रहार हूं मैं सटिस्पाई और आ हूह हूं that is goods तो यह ह आपको पढ़ा रहा हूं मैं क्या दे रहा हूं सर्विस दे रहा हूं मैं आपको कोई गूर्स नहीं दे रहा हूं मैं आपको कुछ चीजे नहीं दे रहा हूं ना ही आप मुझे छूपा रहे हो ना मेरी टीचिंग को को छूपा रहे हो जस्ट आप फिल कर रहे हो मैसूस कर रह बना मतलब जिनको हम छूँने ही सकते, लेकिन जो हमारी आवसकताओं को पूरा करती है, हमें सर्सफाइ करती है, that is service. तो Goods Unn 것으로 सिमझ में आ गया, ऐसी वस्तू जिनको हम छूँने ही सकते हैं, वो क्या है? वो गूर्स हैं और एसी वस्तु जिनको हम छूने ही सकते हैं वो क्या है सर्विस के अंदर आती है और हुमन की मार्स को सेटिस्पाइ करती है अब मुझे बोलो कि एलफट मार्सल ने वेलफेर डेफिनेशन दी कौन सी वेलफेर कल्यान की डेफिनेशन दी और उन्होंने सिब मट्रियल की बात की राइस वीट इनसे देखो अब यहां पर मैं थोड़ा सा डिफ्रेंस करके समझा देता हूँ दोनों में मार्सल ने किसकी बात की मट्रियल की ठीक है इन्होंने अवोइट किया किसको नोन मट्रियल को non material को इन्होंने क्या किया avoid किया consider नहीं किया definition के अंदर ठीक है अब चीज़े समझना material goods के अंदर क्या चीज़े आती है material goods के अंदर जिसे हमारा rice इससे ठीक है खाने के लिए जरूरी है आपका welfare होगा जी होगे नहीं तो क्या खाऊगे ठीक है राइस हो गया pen book यह सब चीज़ों से आदमी का welfare होता है कल्यान होता है भाई pen book रहेगी पड़ोगे लिखोगे तो कल्यान होगा ठीक है और इसके अंदर क्या आती है लिकर लिकर मतलब हिंदी में लिगदू में दारू शराब और शिग्रेट शिग्रेट यह चीज़ आ गए अब मुझे बताओ कि पहली चीज़ तो इन्होंने इनको क्रिटेसाइस क्यों किया गया इनकी आलोजना क्यों कि गई अलफड मार्सल की आरशना इसलिए की गई कि भाई आपने पहले तो सिभ मट्रियल की बात की और मट्रियल के अंदर भी आपने इसको क्लासिफाइड नह कि और कि वेल्फेयर तो होगा और कंट्रिकी economy भी बढ़ेगी किन सब चीजों से इन दोनों चीजों से लेकिन क्या मुझे बताओ ये दो चीजे हैं दारू और सिगरेट इससे वेल्फेयर होगा इससे welfare होगा मानों का नहीं होगा क्या आप दारू पीते हो तो दारू पीने से आपका welfare होता है दारू पीना अच्छी चीज़ है सिगर्ड पीने से आपका welfare होगा दारू पीने से सिगर्ड पीने से आपको कोई output मिलेगा नहीं मिलेगा राइस, वीड, चावल, यह हूँ, पेन, बुक, यह अगर आप पर्चेस करते हो, खाते, पीते हो, खिलाते हो, किसी को पढ़ते लिखते हो, यहां से आपका उट्फूर मिलेगा, आपका वेलफेर होगा, लेकिन दारू और सिगर्ट पीने से आपका कभी वेलफेर नहीं होता लेकिन यह क्या है, कंट्री की एकोनोमी को जरूर बढ़ाती है, कंट्री की एकोनोमी में काफी ज़्यादा रोल प्ले करती है, यह दोनों चीज़े, ठीक है, जैसे कि लोगडाउन के अंदर आपने देखा ना, जब लोगडाउन था, तो कंट्री की एकोनोमी काफी ज़्य तो जो labralsl थै इन्होंने materiaal की बात की मटन्यां को इन्होंने classify नहीं किया कि इन्चीजों से तो बही welfare होगा इन्चीजोंसे वेलफियर नहीं होगा लेकिन country की economic बढ़ेगी तो इन्चीजोंने clear cut explain नहीं कर पाए दूसरी चीच इन्होंने जिफ की बात की non material की बात नहीं की सोरी इन्होंने non material की बात नहीं की अब मुझे पताओ non material में क्या आती है service तो service के अंदर क्या आएगा जैसे teaching भाईया मैं आपको पड़ा रहा हूं तो आपका welfare होगा कर नहीं होगा तो इसकी पैसा टांस्पर कर रहा है सारी activities घर बेटे कर पा रहे हो जिससे आपका भी welfare हो रहा है और country का भी welfare हो रहा है तो ये चीजें भी क्या कर रही है welfare में welfare को promote कर रही है service भी है जिसे teaching doctor bank ये भी क्या कर रही है welfare को promote कर रही है लेकिन मारसंस हाप नहीं इसको अपनी definition में considering नहीं किया इसलिए ये भी definition fail हो गई clear आगया समझ में चलिए आगे बढ़ता है welfare के बाद जो definition आती हमारी वो आती scar city definition scar city definition scar city definition के अंदर क्या चीज़ आती है scar city का मतलब ही होता है limitation ठीक है limitation पहले चीशतों यहीं पूछा चाता है कि यह definition किस ने दी याद रखना L.C. Robbins ने किसने दी L.C. Robbins ने Leonel Charles Robbins नाम कहां पुराइंगा Leonel Charles Robbins तो Robbins ने जो है यह ज़री scar city definition अब scar city definition का मतलब क्या होता है इन्हों ने इसके अंदर human behavior के बात की वो limited resources और unlimited want है, इनका जो है relation, इनका जो है relation और उसके, इनका use करके हमें best alternative choose करना है, उसके बारे में इन्होंने बताया, तो इनकी definitions क्या बोलती है, देखो, इनकी definition बोलती है, किये क्या है science of human behavior, इनकी क्या बोला, it is a science of human behavior as a relationship between ints and scars means which have alternative use, यह definition इनकी इनकी देखो, इस definition में क्या चीज़े उनकी बोली, वही चीज़ आपको समझे नहीं दो चीज़े, उन्होंने बोला कि यह human behavior का एक science है, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, जो scar और ints है, उसका relationship देखते हैं, ठीक, और इसका मतलब ultimate mean क्या है, कि हमें best को choose करना है, इसका ultimate क्या है, कि हमारे पास जो limited resources है, उसका use करके हमें best को choose करना है, अब यहां ints का मतलब क्या है, यह समझना बहुत जरूरी है, ints का मतलब क्या होता है, यहां पर ints का मतलब होता है, unlimited wants, और scars का मतलब होता है, limited resources, limited resources, तो इन्होंने अपनी definitions में क्या बोला, जो unlimited wants और limited resources है, इनके बीच में relationship को देखा, और उसी को इन्होंने बोला कि यह human behavior का science है, जिसके अंदर हम किसका संबन देखते हैं, unlimited wants और limited resources की बीच में संबन देखते हैं, और जो भी हमारे पास resources है, उसका use करके best को हम यहां पर choose करते हैं, best को choose करते हैं, मतलब ultimately इन्होंने economics को क्या बोला, science of choice, क्या बोला इन्होंने science of choice बोल दिया, याद रखना, science of choice, त किसने बोला, तो LC, लियोनेल, चाल्स, रोबिंस ने economics को science of choice बोला, science of choice का मतलब समझ गए, कि हमारे पास हमारी wants और unlimited है, हमारे पास fund जो है limited है, इन दोनों का relations चेक करो, क्या relation है, और हमारे पास जो limited resources हैं, उसमें से हमारी wants जो है, पूरा करने के लिए हम उसका कौन सा best alternative ले सकते हैं, जैसे ही मैंने example आपको बताया, जैसे कि मैंने आपको example बताया, कि आपके पास farmer है, फार्मर के पास choice है कि वो rice लगा सकता है, कोटल लगा सकता है, सुगर के लगा सकता है, ठीक है, choice है, है ना, choice है, अब उसमें से क्या लगाएगा, वो किस पर depend करेगा, उसके resources की availability पर कि उसके पास resources क्या है, क्योंकि resources limited होते हैं, तो उसके पास resources available है, उसका use करके, वो जो लगाना चाहरा है, वो rice लगाना चाहरा था, लेकिन rice नहीं लगा रहा है, क्योंकि उसके पास resources नहीं है, तो उसका वो best alternative cotton लगा लेगा, क्योंकि cotton लगाने से, उसके पास resources है, उनका आपस में relation जो है वो बैट रहा है और उससे उस वो crop लगा के जो भी earning उससे होगी वो at least profit ले पाएगा अधरवाइस rice लेता तो profit भी नहीं ले पाता ठीक है तो यह इन्होंने Robins ने क्या बोला कि यह choice का science है इन्होंने economics को positive economics बोला है याद रचना इन्होंने economics को क्या बोला है positive positive economics बोला है अब यहां पर इनको भी क्या किया गया क्रिटिसाइज किया गया इनको भी आलशना की गई देखो आलशना करना लोगों का काम है है ना अब अच्छा काम करोगे तो चार लोग आएंगे बोलेंगे चार मेंसे दो लोग बोलेंगे कि भाई तू गलत कर रहा है और फोड़ा किया इनको क्यो किया गया इनको क्रितिसाज किया गया कि आपने रेक Ones और लीमिटेड रिसोर्से ज़ोर्से प्रोफिटलॉब्मेंट की बातने कि लेकिन आपने उन चीresso हम ने भी पोली कि इनका वात करके话े फर्म यह स्ती बहु Is needed कि वैल्टित की बात की बहुत जो आपको best alternative लगता है वो choose करो आपके resources के according लेकिन उन्होंने growth और development की बात नहीं की अब growth और development का मतलब क्या है जैसे में growth और development का मतलब है जैसे आप मुझसे अभी पढ़ रहे हो ठीक है आप मुझसे अभी पढ़ रहे हो आपने पेसा खर्च किया पढ़ने के लिए आप पढ़ोगे आपकी job लगेगी तो आपका welfare होगा job लगेगी तो job में आप क्या करोगे आपकी दीरे दीरे जो है आपकी growth होगी आप जब भी manager दीरे दीरे आप जो है AFO की post से manager की post या आप जिसभी post पर पर आप जिस भी position पर हो तो गरर दीरे आपका 하기 दीरा bizft जैसे आप की job लगेगी आप खाना बनाने के लिए अग तो आपने implement दीया ठीक है जारू पोछे के लिए आप रखोगे उसको employment दिया आप अगर अच्छी position पर जाओगे तो आप गारी चलने के लिए driver रखोगे उसको employment दोगे तो यहाँ पर economics में इन्होंने इनको criticize इसलिए ही किया गया भी आपने growth और development की बात नहीं की, income employment की बात नहीं की आपके income होगी, income आगर बढ़ेगी, income जैसे बढ़ेगी तो आप लोगों को employment भी तो दोगे employment भी तो लोगों को मिलेगा तो economics में growth and development की भी बात होनी चाहिए ठीक है तो growth और development की जो next definition जो है वो किस पर depend है growth and development और growth and development की जो definition है यह दो scientist से दोनों मत्पूर्ण है दोनों को समझना एक है Samuelson और दूसरा है Keynes दोनों most IMPA ठीक है दोनों जो most important है क्यों most important है दोनों क्योंकि इन भाइसाब को बोला जाता है father of modern economics father of modern economics कई लोग बोलते कि father of modern economics Samuelson है लेकिन मैंने कई सारी book देखी है लेकिन मैंने कई सारी books वगेरा verify किया तो मुझे father of modern economics कींसी मिला है तो मेरे हिसाफ से तो कींसी है ठीक है मैंने कई जगा इसको verify किया है अब यह most important अब देखो father तो पहले बन चुके रेडम स्मित अब इन्होंने कुछ ऐसा और काम किया एकोनोमिक्स में बहतरीन और जादा काम किये गए तो इनको आधुनिक पिता बना दिया ठीक है मोड़न पिता बना दिया यहmee इसलिए important है यह इसलिए important है कि इन्होंने economics में इतना बहतरीन काम किया इनको क्या मिला था noble price noble price मिला था कब 1970 में इनको economics के अंदर ठीक है किस फिल्ड में economics में economics में और यही वह scientist जिनने क्या बोला था economics सो बोला था Queen of Social Science Queen of Social Science इन्होंने ही बोला था ठीकर Economics क्या है Economics जो हे वो Queen of Social Science है Economics क्या Queen of Social Science है ठीकर के önemने सनन भिला था और इनको क्या बुला दाता है Father of Modern Economics तो इन्होंने अपनी definition में क्या बात की थी Kings ने अपनी definition में बात की थी Income and Employment की Income and employment की बात की थी इन्होंने अपनी definition के अंदर कि जो limited resources है उनका use करके आप best तो चून रहे हो जिससे आपकी income भी बड़े की साथ में आपको employment भी मिलेगा या implement दोगे Samuelson ने क्या बात की इन्होंने overall बात की इन्होंने बात की wealth की इन्होंने बात की welfare की इन्होंने इन्स resources इन मतलब unlimited wants की इन्होंने scarcity scarcity मतलब limited funds की बात की limited resources की इन्होंने growth and development की बात की growth and development की भी बात की अपनी definitions के अंदर इसलिए जो है जितनी भी definition हमने पड़ी जितनी भी definition पड़ी उनमें से जो है best definition या most satisfactory most satisfactory definition कौनसी है तो जो Paul Samuelson ने दी वो जो है most satisfactory definitions है सबसे बहतरीन definition इन्हीं की माली जाती क्योंकि उन्होंने अवराल सब की बात कर ली wealth की welfare की unlimited wants, limited resources, growth, development, income, employment सारी बात की इन्होंने इन्होंने future में people के लिए भी बात की कि कि future में growth and development, income, employment क्या हो सकता है इसकी भी बात की, इसी के लिए इनको noble proskise भी मिला था और इन्होंने queen of social science बोला अर्थसास्तर को और ये जो है most satisfactory definition है जितनी भी definition अभी हमने पड़ी उन्हें से इनको father of modern economics बोला जाता है कि सबसे ज़्यादा economics में influence सबसे ज़्यादा effective आदमी यही रहा है सबसे ज़्यादा effective आदमी यही रहा है इसको modern of father of modern economics इनको बोला जाता है जो हम पढ़ रहें agriculture economics तो उसकी विसे वस्तु क्या है वो उसके divisions क्या है और उसका subject matter क्या है वो आज हम समझेंगे मतलब यह क्या है यह पूरे subject का एक basis है ठीके यह आधार है जिसको हम विसे वस्तु या subject matter of economics बोलते है और इसको division of economics भी कहा जाता है याद रखना इसको और क्या मोल देते हैं इसको बोला जाता है division of economics division of economics भी कह देते है division of economics क्या क्या है याद रखना subject matter of economics बोलो या division of economics बोलो तो यह subject matter जो economics का है ना यह जो है एक cyclic process है subject matter या division of economics बोलो तो यह cyclic process है जो किस से बनी है तीन main factors जो है इसके अंदर काम करते हूँ तीन main factors के उपर यह पूरा subject matter economics का वो टिका हुआ है अब वो जो तीन main factors क्या है और एक cyclic process है यह throw out the life चलती रहती है याद रखना हमारे पूरे जीवन जब तक हम मरेंगे नहीं तब तक यह हमारे life में चलती रहती है इसलिए इसको cyclic process भी बोलते हैं तो देखो क्या है सबसे पहली चीज आती है यहाँ पर division of economics या subject matter economics में बोलते है cyclic process तो यह subject matter है यह तीन चीजों से मिलकर बना है पहला है wants क्या है wants ठीक है wants के बाद दूसरी चीज आती है wants के बाद जो cyclic process है wants के बाद दूसरी चीज आती है efforts efforts के बाद आप देखोगे तो efforts के बाद आता हमारा यहाँ पर satisfaction क्या आता है satisfaction तो यह क्या है यह cyclic process है जिसको हम subject matter बोलते हैं अभी इसको हम explain करेंगे अभी के subject matter को कैसे explain पुरा किया जाता है तो यह जो subject matter economics का यह तीन चीजों पर best है तीन चीजों से मिलकर बना होता है wants, effort और satisfaction अब समझते हैं यहाँ पर आपके दिमाग पर question आ रहा है कि sir wants क्या है वो भी बताऊँगा कि wants होती क्या है ठीक है अब देखो माल लो आप wants मतलब होता है anything that we desire जो कुछ भी हम इच्छा रखते हैं किसी चीज को पाने की किसी को चाहने की that is wants क्या होता wants anything that we desire जो कुछ भी हम चाहते हैं कि यह चीज हमें चाहिए कोई चाहरा है कि मुझे बाइक चाहिए, कोई चाहरा है कि मुझे कार चाहिए, कोई चाहरा है कि मुझे अच्छा सा घर चाहिए तो जो कुछ भी हम इच्छा रखते हैं कि ये चीज़ हमारे पास होनी चाहिए, that is wants ठीक है, अब फिलाल आफ इस्चुडेंट पे हो, तो अभी आप हाल फिलाल में देखा जाए तो आपके wants क्या है, आपके wants है मैं just an example लेके आपके बता रहो, कि हाल फिलाल आपके wants क्या है, जोब, कि हमें क्या मिल जाए, नोकरी मिल जाए, जोब मिल जाए ये आपकी वांस है लेकिन क्या नोकरी आपको डिरेक्ट मिल जाएगी जेखो जोब आपकी वांस है और जोब आपको जब मिल जाती है तो आप सटिस्पाई हो जाते है तो कि जीवन में जो मुझे चाहिए था जो मुझे करना था जो जैसी जोब मुझे चाहिए थी वेसी जोब मुझे मिल गई है, आप क्या हो जाओगे, सटिस्पाई हो जाओगे, ठीक है, लेकिन क्या आप सीजे वान से सटिस्पाई पर पोच सकते हो, कि आपने चाहा कि आपको जोब चाहिए, और आपको जोब मिल गई, अचालक से, और आपको कहार लाइफ बिल्कुल मैं बहुत सटिस्पाई हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, और अच्छी कासी लाइफ हमारी चल रही है, गाड़ी, गोड़े, मंगले, सब कुछ हो गया है, ऐसा नहीं होता, इस जोब के लिए आपको क्या लगाना पड़ता है क्या, effort, ये लगाना पड़ेगा, क्या, effort लगा तो आपकी वान्स की जोब लेना, लेकिन जोब आपको मिल जाएगी क्या, नहीं, सोचने से जोब मिल जाती तो फिर क्या था, हमें इस जोब के लिए क्या लगाना पड़ेगा, effort लगाना पड़ेगा, मतलब मेहनस करनी पड़ेगी, पढ़ना पड़ेगा, चीजों को एकद मेरे करवाले खुश है, मैंजर जैसी जोब चाहिए थी, इस जोब मिल गई है, अब मैजर लाइफ अच्छे से चलेगे, उसके बाद किसी की शादी नहीं, जोशादी हो जाएगी, इस लड़की भी मिल जाएगी, खैना, इस तरीके से, लेकिन चीज़ें यहां खतम नहीं ह और जो है, मुझे बड़ी पोस्ट चाहिए इसके अंदर, तो आपको उसके लिए भी क्या करना पड़ेगा, मतलब आपने यहां पर फीर क्या कर दिया, जैसे आप सडिस्फेक्शन हो, आपने यहां पर वांस क्रियेट कर दी, अब आपकी वांस क्या है, कि मुझे इसमें ब आपके इसमें बर यहां एमाल आपके अपका बॉएल लेना आप मुझे। एक cyclic process होती है उस wants को complete करने के लिए हमें क्या लगाना पड़ता है effort लगाना पड़ता है effort लगाते हैं तो satisfaction हमें मिलता है जैसे हम उस चीज़े satisfy हो जाते हैं तो दूसरी wants generate हो जाती है ठीक है? अभी wants के बारे में थोड़ा समय यह discuss करूँगा ठीक है थोड़ा समय यह पर discuss करूँगा मैंने बोला wants क्या होती है? wants anything that we desire क्या बोला मैंने? anything that we desire that we desire जो कुछ भी हम इच्छा रखते हैं वो सब क्या है हमारी wants के अंदर आता है wants जो होती न wants कभी खतम नहीं होती हमने पहले बोला wants के characters क्या है wants जो है वो unlimited होती है wants जो होती है क्या होती? unlimited होती है wants जो है recurrent होती है recurrent नहीं मतलब एक wants complete होते ही दूसरी wants arise हो जाती है एक wants जैसे complete होई दूसरी rise हो जाएगी ठीक wants जैसे मालो आज आप कोई चीज एक बार कर ले तो उसको दुबारा करना पसंद नहीं करते हूँ, उससे बहतर करना पसंद करते हो, तो वही चीज़ है ना, तो WANTS जो हमारी recurrent होती है, वारबर होती रहती है, एक complete होई दूसरी बार जन्रेट हो जाएगी, ठीक है, WANTS ही क्या होती है, WANTS जो होती है, यही क्या होती है, Mother of Invention, W आज पहले, आज, मतलब देखा जाए, दस से पंदरा साल पहले मुबाइल नहीं थे, तो हमें उसकी ज़रूत काफी ज़्यादा फील होती, मतलब, creative नहीं हुआ था मुबाइल, टेलीफोन से, गर पे किसी के घर पे, एकात के घर पे टेलीफोन होता था, वहां से communication होता था, तो हमारी आवशक्ता थी कि कुछ ऐसी चीज आ जाए, जिससे हमें क्या करना, चलते फिरते गुमते फिरते हम किसी से बात कर ले, हमारा टाइम बचे, तो यह मुबाइल यह आवशक्ता थी, तो आवशक्ता से क्या हुआ, मुबाइल का अविसकार हुआ, मुबाइल का अव आवसकार की जन्नी भी कहलाती है वांस के आवसकता ही आवसकार की जन्नी हमने कई बार सुनाए कि जो आवसकता है वही आवसकार की जन्नी होती है तो problem का solution देना ही तो क्या होता है किसी नई चीज को बनाना होता है तो यह वांस की बारे हमने समझा कि वांस जो कुछ हम चाहते वो वांस होती है, वांस unlimited होती है, recurrent होती है, दुबारा से होती रहती है, जैसे competitively दूसरी हो जाती है, वांस के type आप देखोगे ना, मैं एक समझा रहा हूँ, क्योंकि आगे इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, यहीं पर आपको बता दे रहा हूँ, वांट्स जो होती है हमारी ये तीन प्रकार की होती है एक होती है नेसेसरी वांट्स ठीक है दूसरी जो होती है वो कमफर्ट कमफर्स वांट्स होती है तीसरी जो होती है लगजरी लगजरी वांट्स होती है ठीक है ये तीन प्रकार की जो हमारी वांट्स होती है ठीक है नेसे नैसेसरी, comfort और luxury. ये wants के character हो गए, कि unlimited होती है, recurrent होती ही, mother of invention होती है, अभी मैं subject matter पढ़ रहा हम लेकिन उसमें से अभी मैं wants को आपको शमजा रहा हूँ कि wants होती है, ठीक है? अभी आप समझवा है, wants तीन पकार के होती ही, necessary, comfort और luxury. तीनों चीज़ों को समझना, necessary का मतलब क् चीजे जो हमारे इस धर्ती पर रहने के लिए हमारे existence के लिए हमारे जीने के लिए हमारी efficiency को बढ़ाने के लिए बहुत ही जरूरी है उसके बिना हम जी नहीं पाएंगे उसके बिना हम मर जाएंगे जैसे कि भोजन और पानी खाना नहीं खाएंगे पानी नहीं पेंगे तो हम मर जाएंगे बोजन नहीं खाएंगे पानी नहीं पिएंगे तो हमारी efficiency कम day by day कम होती जाएगी अभी मैं आपको मालो यहाँ पर एक गंटे दो गंटे लेक्टर आपका लूँगा पड़ाऊंगा तो अगर मैं पानी नहीं पिता हूँ या मैंने खाना नहीं खाया या मैंने प पानी क्या होना चीए food and water food and water जो है यह नेसेसरी के अंदर आता है अब नेसेसरी में भी तीन के डगरी है हलांकि इतना डिटल में आपको नहीं पढ़ा हूँगा जे आरे की बात हो जाती है वो तो नेसेसरी में भी तीन होती है एक तो नेसेसरी एक्सिस्टेंस फोर भी हमारे साथ वो चीजे होती है जैसे कि मानलो पुराने कस्टम और रिती रिवाज बर्सों से चले आ रहे हैं जो हमारी लाइप के साथ जुड़ गए है उसनको हम नेसेसरी मानते हैं दूसरी चीच हमारी कुछ हैबिट्स होती है जो नेसेसरी होगे हमारी लाइप में जै पर्संटू पर्संट, सिचुएशन तू सिचुएशन चेंज होता है, यह comfort और luxury, comfort और luxurious जो है यह person to person और country to country और बोल सकते हैं, situation to situation वेरी करता है, तो comfort क्या होता है, comfort मतलब होता है कि life को थोड़ा सा easy बना देना, life को pleasant बना देना, मतलब जिंदगी को खुषाल, जिंदगी बन मतलब, जैसे मालो कोई बन्दा पेदल चल रहा है, अगर उसको cycle मिल जाए, तो comfort फिल करेगा, जो life को थोड़ा सा easy living बनाए, अच्छे से, मतलब उसके life में क्या हो, खुषाल हो, pleasant life हो, comfort में, luxurious में क्या हो जाएगा, luxurious जो होता है, अब देखो, यहाँ पर comfort वाला भी efficiency को बढ़ाता है, अब जिसे मालो कोई बन्दा है, मज़ूर है, वो एक pedal काम पे जा रहा है, तो उसको एक घंटे पहले गर से निकलना पड़ रहा है, अगर महीं उसको cycle मिल जाए, तो जहाँ एक घं efficiency क्या होगी, बढ़ेगी, क्यों बढ़ेगी, क्योंकि वो आदे घंटे अपना कोई और काम कर लेगा, उसका time महाँ पर बचेगा, आदा घंटा ही लगेगा, that is comfort, ठीक है, यह बोल सकते हैं, luxuries में क्या होता है, luxuries में efficiency कोई लेना देना नहीं है, बस हम अपनी साक दिखाने के लिए, अपने आपको बड़ा बताने के लिए, हम ये चीज़ करते हैं, जैसे कि औरनामेट ज्वेलरी, बड़े-बड़े सोने, जेवराथ हमने लटका लिए, गले में पहन लिए, तिर्फ दिखाने के लिए, उसको हमारी efficiency नहीं बनेगी, बड़ा सामने घर बना लिया, बिल्कुल एकदम बंगलो बना लिया, तो उससे हमारी efficiency नहीं बड़ी कि बस दिखाने के लिए, कि हम luxurious life जी रहे हैं, कार आपने ओडी ले ली है, ना, फरारी ले ले ली, ये क्या है, ये luxurious के अंदर आ जाता है, तो तीन चीज़ आप समझ गए, wants जो है, necessary, comfort और luxurious दीन होती ह है, तो I think आपको समझ में आगा कि wants होता क्या है, wants जो है, मैंने बोला anything date we desire, जो कुछ में हम इच्छा रखते हैं, wants जो है, unlimited, recurrent और mother of invention होती है, और wants तीन पकार क्यों होती है हमने समझा, अब आते हैं अपना main matter पे, हम बात कर रहते हैं subject matter की subject matter जो है, इनी तीन points पे गुमता रहता है, मतलब भी एक cyclic process है, wants के लिए effort लगाना पड़ेगा, effort के लिए effort लगा होगे तो आपको satisfaction मिलेगा, जैसे satisfaction मिलेगा, आपकी एक नई wants यहाँ पे जंटर थो जाएगी, अब इस subject matter जो है हमारा, इसको समझने के लिए, यह जो हमारा subject matter है पूरा, इसको समझने के लि दो approach है, ठीक है, दो approaches के थुरू हम इस पूरे subject matter को समझ सकते हैं कि actual में subject matter है क्या, ठीक है, आईए बात करते हैं उनकी, दो जो है वो क्या है, एक तो है traditional approach, यह क्या है, traditional, एक क्या है traditional approach, और दूसरा जो है, वो modern approach, यह दो approach जैसे, जिससे हम पूरे subject matter को या division of economics को समझते हैं, ठीक है, traditional approach है, और modern approach, तो one by one discuss करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं traditional approach की, सबसे पहले किसकी बात करेंगे हम traditional approach की, सबसे पहले करेंगे हम traditional approach की, ठीक है, चलिए, traditional approach को समझने के लिए, traditional approach को, हमने totally 5 category के अंदर divide किया हुआ है, traditional approach को समझने के लिए, हमें traditional approach को पूरे 5 category के अंदर divide किया हुआ है, ठीक है, इसको कितने 5 division हैं, कितने 5 category हैं, बोलो, 5 category हैं या divisions हैं इसके, traditional approach को समझने के लिए, traditional का मतलब है कि जो पहले समय से चला आ रहा है, परमपरागत तरीके से, ठीक है, अब यहां में 5 approach जिस कौन-कौन से हैं, समझना, पहला है यहां पर production, बिलकुल मैं यहां पर sequence में ही बताऊँगा इसको, पहला है क्या है, उत्पातन जिसको हम बोलेंग चोता है distribution और पांचवा है public finance यह पांच categories हैं जिसके सुरू हम traditional approach को समझ सकते हैं, अभी हम subject matter की ही बात कर रहे हैं, ठीक है, division of economics की ही बात कर रहे हैं, दो approachों से समझ सकते हैं, traditional approach और modern approach traditional approach हमने समझा की production, consumption, exchange, distribution of public finance यह पांच categories हैं जिसके तुरू हम traditional approach को समझ सकते हैं, देखना, यह पूरी sequence में मैंने लिए हैं, देखो, कोई भी चीज अगर हमारे पास आज है market में, तो पहले उसका क्या हुआ होगा, production हुआ होगा, तभी आज वो market में हैं और हम उसका क्या कर रहा हूं, consumption कर रहा हूं, इसका use कर रहा हूं, तो पहले यह बनी होगी, ठीक है, बनी होगी, तभी मैं इसका क्या कर पा रहा हूँ, इसका consumption कर पा रहा हूँ, ठीक है, यहां तक की चीज़े आपको अच्छे समझ माई होगी है, चलिए, तो यह टेंशनल approach में हमने 5 चीज़ यह creation of creation of utility utility किसी भी चीज की utility को पहले create किया गया होगा ठीक है मैं अभी बेहतरी इन example से आपको समझाऊँगा farmer point of view से भी बात करूँगा और जो हमारी general life है daily life है उस basis पे भी आपे बात करूँगा तो creation of utility का मतलब होता है production मतलब पहले utility को create किया गया अब आपकी दिमाग में आ रहा होगा कि सर पहले utility बता दीजे ना या आपने बोला utility utility होता क्या है utility क्या होता यह देखो यह ऐसे टम से जैसे examiner diet question कुछ लेगा कि utility क्या होता है ठीक है तो मैं आप एक एक चीज को explain करते चलूँगा utility का मतलब है मैं यह आपर पता देता हूँ utility utility का मतलब है wants satisfying power wants satisfying power of a goods wants satisfying power of goods मतलब कोई भी ऐसी वस्तू कोई भी ऐसी वस्तू जिसके अंदर वो शमता है कि वो किसी भी वेक्ति की wants को क्या करे आवशक्ताओ को satisfy करे आवशक्ताओ को पुरा करे उसको हम बोलते है utility utility का मतलब क्या हो गया want satisfying power of a good किसी वस्तू में किसी service बोलो या goods बोलो उसमें इतनी ability होनी चाहिए शमता होती है कि वो क्या कर सकते है wants को fulfill कर सके wants को satisfy कर सके उसको utility बोलते है utility को हम समझेंगे utility चाहर पकार की होती है time के basis पे अलग है storage के basis पे अलग है position के basis पे अलग है तो उसको हम अलग से देखेंगे थोड़ा सा utility वाला chapter हम अलग से देखेंगे तो पर यहां है तो utility का मतलब क्या होता यूटिलिटी का मतलब होता है यह माल लो मुझे मैं अभी हाथ से लिख रहा हूँ ठीक है तो मुझे यहां पर मजा नहीं आ रहा मैं चारा हूँ कि कुछ ऐसी चीज मुझे मिल जाए जिसको मैं लिखू तो मुझे मजा आ जाए लिखने में तो उसके लिए क्या हुआ है एक कंपणी ने क्या बनाया पेन बनाया इस कंपणी ने क्या बनाया यह पेन बनाया ठीक है यह पेन बनाया मतलब क्या किया उन्होंने इस पेन की क्या की यूटिलिटी क्रेट कर दी यूटिलिटी क्या कि ये एक goods है जिससे किसी वेक्तिकी वांस को सटिस्पाई किया जा सकता है इस goods के अंदर वो power है जिससे किसी वस्तु की या किसी वेक्तिकी वांस को सटिस्पाई किया जा सकता है तो मैं अभी हाथ से लिक रहा था तो मुझे इतना मजा नहीं आ रहा था मेरी efficiency इतनी अच्छी नहीं आ रही थी तो किसी company ने ये pain बनाया मतलब इस pain की उसने क्या की utility create कर दी ठीक है उस pain की utility create कर दी अब utility मतलब बोला ना वान satisfy power of goods अब इस pain के अंदर वो power है जो किसी वेक्तिकी वान्स को satisfy कर सकता है मेरी वान्स ठीके मुझे कुछ ऐसी चीज मिल जाए जिससे मुझे लिखने में आसानी हो pain मैंने खरीदा pain खरीदा तो मैंने क्या किया यहाँ पे pain खरीद के मैंने इसका इसका इसमाल किया use किया, consumption किया तो यहाँ पे एक चीज समझ मैं यहाँ को कि production का मतलब होता है किसी वस्तू की utility create करना ठीक है और utility क्या होता है वो किसी वस्तू की ability शमता या power होती है जो वान्स को satisfy करती है ठीक है, एक बहतरीन example में आपका लूँगा जिससे हम यह सारे point समझेंगे जिससे हम यह सारे point यहाँ पे समझने वाले है ठीक है, यह एक वेक्ती है ठीक है, समझ लेना और यह क्या बेच रहा है यह बेच रहा है यहाँ पे ice cream ठीक है, यह क्या बेच रहा है यह वेक्ती जो है क्या बेच रहा है यहाँ पे ice cream बेच रहा है समझ लेना है न जैसा भी डाइगराम बना हो क्या बिच रहा है ये आइस क्रीम यहाँ पे बेच रहा है यह आइस क्रीम क्यों बेच रहा है तो भाईया यह यहाँ पर आइस क्रीम की फेक्टरी है यहाँ पर आइस क्रीम का क्या हो रहा होगा प्रोडक्शन समझना बात को तीरे से आइस क्रिम को इन्होंने लॉंच किया तो हमारे अंदर क्या आई क्या क्या आई है हमारे अंदर अदर इच्छा जागी क्या हमें आइस क्रिम खाना है मतलब वो चीज़ बनाई मतलब उसने एक utility market के अंदर create कर दी है ना ice cream की तो अब हमारे अंदर इच्छ जागी हम उसको क्या करेंगे consume करेंगे हम खाएंगे हमें बहुत अच्छी लगती है टेस्टी लगती है ice cream हम खाते हैं तो चीजे समझना तो production का मतलब हो गया किसी वस्तू को बनाना या उस वस्तू की utility को create करना तो यहां पर एक factory है उसने क्या किया ice cream बनाई मतलब उसने क्या क्या production किया इसका ice cream का मतलब यहां पर utility create हो गई अब यहां पर हो आप ठीक है आप गई आप market में घूम रहते हैं यहां पर यह गाड़ी वाला आपको दिखा ice cream वाला गाड़ी वाला गुंते हो दिखा ice cream ले लो ice cream ले लो ice cream खालो जोको बार वगएरा तो आपके अंदर इच्छा जागी आपका मुँव में पानी आपके जोहें हैंalım आपको मजा आगए gratis क्कैशन आपको मिला तो तो दूसरी जिस क्या हो गई, दूसरी चीज़ में बताता हूँ, आइस्क्रीम आपने खाई, तो आपने यहाँ पर क्या किया? destruction of utility, destruction of utility, मतलब यह क्या है, consumption क्या होता है, process होती है, जो wants को satisfy करने की process होती है, process of satisfying wants, wants को satisfy करने की process है, आपने इस बंदे से ice cream लेके खाली, खाली मतलब आपको संतूस्ती मिली, जो आपको ice cream खाना थी, वो आपने खाली है, आपको संतूस्ती यहाँ पर मिली, मतलब आपने क्या किया? उस ice cream की utility को खतम कर दिया, अब ice cream की utility के से खतम हो गई? भाई, आपने एक ice cream खाली, दो खाली, तीन खाली चाल खाली है, आपका प पिर से आइस्क्रीम आप नहीं खाओगे क्योंकि उस आइस्क्रीम जो प्रती आपकी यूटिलिटी खतम हो चुकी है, आपका पेड़ भर गया है, अब आप आइस्क्रीम नहीं खाओगे, मतलब आप वो चीज हम नहीं करने वाले, मतलब आपने उस पर्टिकुलर टाइम में उस utility को क्या कर दिया, खतम कर दिया, बात समझ में आ रही होगी, ठीके, ये subject ऐसा है बचो, जितना example से समझ सकते हो, उतना अच्छा है, बहुत ही technical subject है और बहुत easy है, अगर समझोगे तो, बात समझ में आई, एक factor in ice cream बनाई, मतलब उसने ice cream की utility को create किया, आपने उस ice cream को खाय मतलब आपने कंजूं किया, आपने खा लिया, आपने उसकी utility खतम कर दिया, utility कैसे खतम हो गई, आपने ice cream खा ली, अब एक और ice cream बनाई आपके पास से गुदरेगा, बोलेगा, ice cream बने लो, आप ice cream नहीं लोगे, क्योंकि आपने अभी just ice cream खाये, उस ice cream के पती आपकी utility खतम and selling, क्या होगा एक्चेज मतलब buying and selling, ठीक है, या फिर मैं बोलू तो क्या होगा, transfer of good one place to another place, transfer of good one place to another place one place to अनादर प्लेस चीज़े समझमाई and selling आपने इसे ice cream खरी दि इस बंदे से आपने ice cream खरी दि मतलब आपने यह इसे है ice cream buy किया और इसने आपको ice cream sale की तो यहां हो गया buying and selling है ना आपणे यहां पर क्या ख्या exchange किया आपने इसको पेशे दिय और इससे आपने ice cream ली क्या क्या आपने आपई buying or selling वाहा है प्रोसेस यहां पर हो गई ठीक है यहां पर buying और selling मतलब है ownership भी change हो रही है ownership बांद रहो यह पेन आपका है मैंके पास आया बिखेंट दे दो कितने का आपने bellum P絶ुरीआ में आपको लिए और यह ले लिया तो अब माली कोन हुआ मैं पहले आइस्क्रीम इसकी थी इसने खरी लिए आइस्क्रीम का माली किये हो गया चाहिए यह खाए ना खाए फेके कुछ भी करें ठीक है तो ओनर्सिप भी एक्षेंज होती है बाइंग और सेलिंग भी होती है अब ट्रांसफर गुड बन प्लेस तो नादर प्लेस अब जिस हो लेकिन आइस्क्रीम आपको हर जगा हर छोटे से टाउन में भी उसका पालर मिल जाएगा आपका डॉपेंड टाउन का तो यह क्या हो गया ट्रांसफर बूट बन प्लेस तो जहां पर यह बन रही होगी वहां तो इसको हर एक एरिया में क्या किया गए गए ओगा तो यहां यहां पर होते हैं सबस्यादा प्रोडक्शन जम्मो कस्मीर और हिमाचल प्रदेश में होता है एपल का सेपका लेकिन भारत के आप किसी भी कोने में चले जाओ सब जगा आपको एपल मिल जाएंगे जहां पर एपल बिकते होंगे चाहें आप रोड साइट देखो वहां पी हर एक कोने में इसको ट्रांस्फर उटीलिटी भी इसको कहा जाता है सब्रक्तों कि मतलब बायें यहां पर रही अरएं इसको फैनभे अनुट distribution distribution आप इसी पॉइंट से समझ गये होंगे एक्षिंज वाले पॉइंट से हैं ना distribution का मतलब वह भी मैंने बात की माचल प्रदेश में अभी एपल हो रहा है और भारत के हरकोने मिल रहा है मतलब हर एक कोने में उसको क्या किया गया है distribute किया गया है हर एक जगा हर कोने में उसको क्या किया गया है तो यहां पर क्या होता है share to all whatever you produce इसका मतलब क्या होता है share to all whatever you produce जो कुछ भी आपने produce किया है उसको सब के साथ share करो मतलब आपने मालो हिमाचल प्रदेश में apple लगा है तो वो apple आप पुरे भारत के अंदर distribute कर रहे हो हर जगा मिल रहा है मतलब वो क्या हो रहा है distribute हो रहा है लेकिन देखो यह ice cream भी देख लो distribution का जो determination होता है distribution का जो determination होता है यह चार तरीके से होता है इसके लिए क्या चाहिए एक तो चाहिए हमें land दूसरा क्या चाहिए labor तीसरा क्या चाहिए capital छोता क्या चाहिए organization या enterprises अब सीजे समझना यहां पर डिस्टुबिशन के लिए चार्टीच कुछी है जैसे मालो यह फेक्ट्री है आइस क्रीम की इस फेक्ट्री लगाने के लिए भाई क्या चाहिए जगा तो होनी चाहिए फार्मर ने हिमाचल प्रदेस के अंदर एपल का प्रोडक्शन हुआ तो ए नहीं है तो आप रेंट लेके भी कर सकते हो खेती या फिर कोई फेक्ट्री भी डाल सकते हो तो अगर डिस्टुबिशन की बात हुई तो डिस्टुबिशन को डिटर्माइन करने के लिए चार फेक्ट्र होना जरूरी है पहली चीज़ तो अगर आपने आपके बास फिल्ड ठीक है तीसरा अब यह गाड़ी लेके घुम रहा है यहां पर फेक्टरी बनाने के लिए बहुत सारे यहां पर क्या होगी मसीनेरी होगी क्या चीए capital और capital का क्या लगता है रेंट लेबर का होता है वेजेस केपिटल का होता है इंट्रेस्ट और और यह चारों फेक्टर क्या है यह फेक्टर है किसके प्रोडक्शन के है इनको बोलते हैं इनको मैं अलग से पूरा एक चेप्टर में पढ़ाऊंगा पूरे इनको डिटेल पूरा पढ़ाऊंगा फेक् करिंए दिश्किन के पुरी फेर्ट्री शारा रहा है बेच रहा है convicted तो इस सार्ट? इससे प्राहले आए यह टेक्स भी बर रहा है तो गौ़वर्मेट को क्या मिलता है यहाँ पर पिब्लिक रिवेन्यू मतलब हैं पर क्या होता पब्लीक मतरों गोर्मेंट को कुछ पैसा मिलेगा गोईर्मेंट की रेलिए टेक्स बरेगा रामतेरियल खरीदेगा गोर्मेंट को अर्नींग seisenge और वापिस गोईर्मेंट जो हैर पैसे लगाती है तो पटेलिकरते देल्स न है pictureFarm study करते हैं public revenue and public expenditure की भया यह फेक्टर अगर चला रहा है तो यह taxes भी देता है government को government से permission भी लेनी पड़ती है तो उसके लिए government को क्या होता है revenue generate होता है और government क्या करती है हमें subsidy भी देती है पैसा भी देती है किसी factory या किसी काम को करने के लिए तो government क्या है expenditure भी करती है तो जो expenditure और revenue है public का वो किसके अंदर आता है public finance के अंदर आता है तो यह पुरा था हमारा क्या traditional approach किसका हमारा यह subject matter of economist का यह था हमारा पूरा traditional approach traditional approach के बाद अगर हम बात करें तो हमारा next आता है modern approach यह आपको अच्छे से clear हो गया होगा traditional approach ठीक है इसमें कोई दिक्कत नहीं आई होगी एक-एक चीज़कों क्लियर किया है अब हम बात करते है modern approach के अब हम बात करेंगे modern approach के तो modern approach के अंदर दो चीज़े जाती है modern approach के अंदर दो चीजा आती है काती है micro economics micro economics और एक आता है micro economics और यह जो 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 टर्म है यह दोनों एप्रोच एक साइंटिस्ट हो है जिसका नाम था रेंजर फ्रिक्स रेंजर फ्रिक्स इन्हों ने यह 1933 में यह दोनों टर्म्स दियें कौन सा macro और micro economics दोनों टर्म्स किस ने दिया रेंजर फ्रिक्स नाम का एक साइंटिस्ट है उन्हों 1933 में micro economics और macro economics टर्म्स दियें जो modern approach के अंदर आते हैं ठीक है यह दोनों जो टर्म है यह कौन से latin word है याद रखना यह सोरी यह दोनों के दोनों जो क्या है एक Greek word है micro का मतलब क्या हो जाता है micro मतलब हो जाता है small और macro का मतलब हो जाता है large ठीक है micro का मतलब हो जाता है small और micro का मतलब हो जाता है large और यह दोनों के दोनों कौन से word है याद रखना दोनों के दोनों जो है यह Greek word है किसने दिये हैं यह दोनों टब्स किसने दिये याद रखना यह दिये हैं किसने रेंजर फ्रिष्क ने फ्रिक और कब दिये 1933 में यह दिये हैं अब दोनों को समझते हैं क्या होता है ठीक है देखो बथाओं यहां से कोशें क्या पूछा जाता है Micro Economics के अंदर आपको कोशन पूछ लेगा कि Farm Management जो है Farm Management जिसको हम आगे पड़ेंगे हैं वो Micro Economics में आता है या Micro Economics में आता है physician economics में कोशन पूछाई जाता है कि जो हमारा Production Economics है Production Economics है वो micro में आता है चीक है? Inter Economics किसे बोलते हैं, intra Economics किसे बोलते हैं सारी चीज में आपको बताने वाला हो ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं हम यहां पर Micro Economics की कि किसकी बात करेंगे सबसे बहुत करेंगे यहां पर Micro Economics की है Micro Economics की हम यहां पर बात करने वाले मैंने बता Micro Economics Micro word जो है Greek word है जिसका मतलब होता है Small अब देखो Microeconomics का मतलब होता है कि कोई भी particular firm हो या कोई भी particular business हो उसकी study करना क्या कहलता है Microeconomics कहलता है मतलब study of particular firm इसको हम बोल सकते हैं क्या Microeconomics मतलब जहां पर जो भी rules and regulations होंगे जो भी decisions होंगे वो individual level पर लिये जाएंगे प्रेक्टिगत रूप से लिये जाएंगे और वहाँ पर price का determination जो है मतलब जो price है किसी वस्तु की price ये decide भी कौन करेगा individual level पर ही decide होगा जैसे मालो मैं कोचिन संस्ता चला रहा हूँ मतलब वो क्या है एक micro economics के अंदर आता है क्योंकि वो individual level पर है मैं उसको चला रहा हूँ ठीक है वहाँ पर जो भी decision है मैं खुद लेता हूँ course की price क्या रखना है decision में लेता हूँ मतलब price का determination भी मैं खुद करता हूँ वहाँ का पूरा management भी मैं खुद करता हूँ तो वो क्या हुआ एक small firm हो गई एक small enterprises हो गया जिसको हम micro economics के अंदर रखते हैं ठीक है मतलब क्या हो गया study of बॉल सकते हैं क्या study of particular firm या individual firm study of individual firm किक या individual enterprises इसके अंदर आप और भी क्या रख सकते हो जैसे any industry किसी एक particular industry की आप बात करो यह household आजाएगा इसके अंदर यह household आप अगर आपके घर का पूरा management आप देख रहे हो जैसे आपके parents है आपके पिता जी है ठीक है आपकी family दस member आपके घर में है और उस पूरे घर का management किसके हाथ में फादर के हाथ में पिता जी का हाथ में वही decision लेते हैं कि इस घर में कौन सी चीज आएगी कौन सी चीज नहीं आएगी किसको कितना पैसा देना है किससे कितना पैसा लेना है घर में आटा चावल दाल जो भी लाना है सब उनी के कहने पर होता है मतलब वो क्या आ जाता है वो household जो है micro economics के अंदर आ जाता है मतलब अगर हम अपना घर चला रहे हैं और एक बड़े लेवल पर प्रदानमंत्री जी जो है देश चला रहे है similar condition है बस हम क्या कर रहे है micro level पर और वो जो चल रहा है वो macro level पर है समझना बात को क्यों क्यों छोटे छोटे macro जो economics है उनको जोड़के ही micro economics बनेगा ठीक है हमें अगर आज अपना अपना घर समाल रहा हूं मतलब मैं micro economics में हूँ आप अपना घर समाल रहे हैं आप micro economics लेकिन हम सब का जब जोड़ लिया जाएगा हम सब को एक साथ जोड़ लेंगे तो वो क्या हो जाएगा micro economics हो जाएगा चलिए तो micro economics का मैं आपको एक बेतरी निग्जामपल लेकर बताता हूँ कि आप उससे ज़्यादा clear ली समझ पाएंगे कि micro economics होता क्या है उसी से फिर हम क्या करेंगे उसी से same example हम एक micro economics में लेंगे ताकि आप clear ली समझ जाओ ठीक है मालो एक यह firm है एक जो क्या बनाती है pen बनाती है ठीक है pen बनाती है एक firm है pen बनाती है इसने जो pen बनाया मालो कोई भी sale company है इसने एक sale का pen बनाया ठीक है sale का pen बनाया और इसने इसकी कीमत रखी 5 रुपए ठीक है किमत कितनी रखी पांच रुपए अब यहां पर चीज समझना तो माइक्रों हमने क्या बोला इंडिविजल फर्म की स्टेडी करना तो यह एक इंडिविजल फर्म हो गई पेन बनाने की एक कंपणी एक जिसने एक सेलो नाम का पेन बनाया पांच जिसकी किमत रखी उस अब इस कंप्री ने डिसाइड किया पेन बनाने के लिए तो इसने डिसिजन किया इंडिविज्व लेवल पर क्या लिया decision, क्या decision कि हमें pain मनाना है seller company का, price decide किसने की price का determination price का determination भी जो किया, वो भी क्या किया individual level पे price का determination भी क्या हुआ individual level पे, firm level पे इस seller pain की जो price decide की, ये किसने की इसी firm ने की, ठीक है, इसी firm ने की ना कि कोई और वेक्ति ने या कि government ने प्रेसर डाला कि आपको pain की कीमत 5 रुपई ही रखना है तो इसकी pain भी price इसने decide की इसी firm ने की pain बनाना यहाँ पर जो भी decision है, कितने pain बनाना है, 1,2,3,3 किस टाइप का pain बनाना है, इसी firm ने, तो जो decision जो होते हैं, जब individual level पर होते हैं, या individual level पर ही price किसी वस्तुकी decide की जाती है, तो वो micro economics के अंदर आता है, for example, मैं जैसा मैंने example दिया कि मैं coaching चला रहा हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर course कौन कुछ सा launch करना है, उस course की price क्या रखनी है, decide कौन करूँगा, मैं करूँगा level पर मतलब मेरी coaching संस्ता करेगी, कोई और coaching डिसाइड नहीं करेगी कि मजे यहाँ पर price क्या रखना है, clear है, यह एक चीज है, समझे मागे हैं, अब दूसरा example क्या लोगे, यह चीज आपको समझे मागे हैं, दूसरा example बहुत सारा है, जैसे मालोग आप क्या चला रहे हो, एक dairy enterprises चला रहे हो, dairy चला रहे हो, ठीक है तो यहाँ पर आप जो है dairy में जो भी decision लोगे dairy में, जो भी decision होगा, individual level पर होगा, दूसरा की price क्या रखना है किस price को आपको बेचना है उसको ठीक है, उसमें जो भी इसके आदर product है, दही है, पनीर है वो आप किस rate पर बेच रहे हो, यह सब को decide कहता है, individual level पर decide, यहाँ पर होता है इसलिए इसको बोलते है micro economics इसलिए जो हमारा farm management है जो है farm management यह किस में आता है questions यहां से पूछा जाता है कि farm management जो है हमारा यह किस में आता है micro economics में या micro economics में तो farm management किस में micro economics के अंदर आता है किस के अंदर micro economics में क्यों क्यों कि यह एक मालोफ farm है इस farm पर जो जो भी management होता है वो individual level पर कौन करता है farmer करता है farmer जो होता है individual level पर अपने farm को management करता है ठीक है इसके अंदर क्या होता है single management होता है मतलब यहाँ पर कौन सी fustle grow करनी है कितने labor लगाने है क्या fustle लगानी है soil को cultivate कैसे करना है seed preparation मतलब हमें tillage कैसे करना है हमें field कैसे तयार करनी है सब कुछ decision जो है individual level पर farmer लेता है ना कि कोई और लेता है तो farm management किसमें आता है micro economics के अंदर आता है clear है यह समझ गई होंगे आप लोग अब बात करते है micro economics की sorry macro की बात करेंगा हम macro economics ठीक है अब यहाँ पर macro economics का मतलब क्या है पहले समझ लो example से अभी मैंने बात की क्या एक pain की बनाने की गंपटी यह x ने जो pain बनाती है इसने क्या pain बनाया था cello pain की कीमत इसने कितनी रखी थी 5 रुपए ठीक है एक चीज़ और बता देता हूं यहाँ पर micro में समझे न देखो micro में हमने क्या पढ़ा कि जो price जो decide करता है वो भी individual level पर होता है यह price किसने decide किया इसी firm ने price को decide किया price भी individual level पर decide होता है तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखना कि इसको micro economics को price theory भी कहा जाता है इसको क्या कहा जाता है price theory भी कहा जाता है ठीक है price theory भी कहा जाता है क्यों कहा जाता price theory तो हमने समझ लिया क्योंकि यहां पे price का determination जो है वो individual होता है firm फूर्म खुद decide करती है कि हमारे product की price क्या होनी चाहिए इसलिए इसको price theory या macro theory भी कहा जाता है अब हम बात कर रहे है macro economics की अब हम बात कर रहे हैं यहां पे किस की है उस उसने पेन बनाया जो भी है भी पेन बनाया उसने अपने की किमत रखी 10 रूपए है एक और company यह एक यझ यझ वह भी पेन की इस नाम का और उसने अपने पेन की किमत रखी 15 रूप ठीक है, अब यहाँ पर micro और macro दोनों समझ सकते हैं एक साथ, यह individual firm है जो pain बना रही है, यहाँ पर decision यह खुद लेगी और उसने price भी अपने इसाफ से set किया 5 रुपे, मतलब यह क्या हो गया, अगर मैं single की बात करूँ तो यह micro economics, ठीक, अब macro economics का मतलब होता है कि total सभी को मिला कर, total सभी को मिला कर, यहाँ पर कितने pain का production हो रहा है, सभी को मिला कर, यहाँ पर कितने लोग काम कर रहे है, employment कितना generate हो रहा है, सभी को मिला कर, यहाँ पर income कितनी generate हो रही है, that is whole economy, मतलब यहाँ पर macro के अंदर हम क्या study करते हैं, study of whole economy, study of whole economy, पूरी पूरी economy की study करते है, मैं जैसे ही पूरा जैसे हमारी national income बनती है जीडिपी बनती है तो जितनी भी एसारी रेलवे हो गया हारे government department private department सबको मिला कर जितनी भी इंकम होती है that is national income है वो अलग पारे national income के अंदर जो है जैसे है जैसे है एलो disg equipo कि अंदर वाली तीन कंपनी है इन तीनों कंपनी को मिला कर जो है यह फैन से हैं total income कितनी हो रही है इक है canton कितनी हो रही हैं इस़ेंगे इमप्लोईमेंट किप्लेवीमें लने कितना जंडेट हो रहे ही डोटल expenditure कितना हो रहे है tuna टोटल एक्सपेंडिचर जो है टोटल एक्सपेंडिचर कितना हो रहा है ये सारी चीज़े क्या बताती है टोटल या जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोड़क्ट है वो यह सब किसमें आता है माइक्रो एकोनोमिक्स के अंदर आता है क्यों क्योंकि यहां पर मेक्रो के अंदर बा ठीक है पूरे बार्त में घर की बात करें तो उससे क्या पता चलेगा? उससे पूरे भारत की national income पता चलेगी ठीक है पूरे घर का सब को मिला कर बतलब जितने भी माइक्रोणोमिक्स है छोटी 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 Find الن겠습니다 सब को मिला देते हैं तो हमें पता चलता है कि total income कितनी है, total employment कितना है, total expenditure कितना है, अब आप पढ़ते हो कि कभी-कभी आपने यह सुना होगा, कि भारत के अंदर जो है, agriculture के अंदर ही 50-30 से ज़्यादा employment किसमें होता है, agriculture के अंदर काम करता है, इतना हमने पढ़ा भी है, और एक्चुल डाटा भी यही बोलता है, कि जो जितना भी employment इंडिया के अंदर उसमें से 50-30 employment जो है, वो किसमें है, agriculture के अंदर लगा हुआ है, तो पता किसे चला, भई, जितना भी agriculture के अंदर लोग काम कर रहे हैं, अलग-अलग चीजों में, कोई खेती में काम कर रहा है, कोई किसी agriculture, labor के थूँ काम कर रहा है, तो यह सबको पहिले, सबको क्या किया है, इसके अंदर लगाया गया, किसके अंदर, micro economics के अंदर लगाया, तभी तो पता स्यला, कि agriculture के अंदर, total employment इतना है, तो वो किसमें आ जाएगा, megroeconomics में, जब हम एक की बात करेंगे, किसी एक particular एक की बात करेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, Microsoft माइक्रो, लेकिन जब हम इस एक के जैसे सारी इंडर्स्टिस को जोड लेते हैं, सभी को जोड लेते हैं, और सबका हम क्या बजाते हैं, यहां पर देखो, अब यहां पर prize न है क्यों नहीं आएगी prize थो राई की इसको बोला हमने a get नहीं कर सकता नहीं कर सकता तो यहां पर przy इस की कोई बात नहीं होगी यहां पर बात होती है income भी और यह आहां कि up math 5 हैं हिर्थ 114 में में इसके सब्सक्राइब कि इसकी प्राइब करा और अग्रेंस पार संट्राइन इंकम कि प्राइब में եी अकिए भीने करें ह姓 को रोजगार दे रहा हूं employment वो किसमें जाएगा macro के अंदर तीनों मिला कर खर्चा कितना हो रहा है वो कितना जाएगा किसमें जाएगा expenditure जब हम total की बात करेंगे तो macro economics जब हम individual की particular की बात करेंगे तो micro economics तो यहां पर क्या हो जाता definition हमने बोला study of all economy या analysis of entire economics जब पूरी पूरी economic की बात करते हैं जैसे मेरे अंद में जो है मेरे 10 अलग-अलग business है जब मैं दसों को मिला कर बात करूँगा तो micro economics जब मैं किसी एक particular की बात करूँगा तो macro economics जब बात करते हैं यहां पर हम क्या बात करते हैं इनकम की इसको income theory भी कहते हिए याद रखना macro को income theory भी कहा जाता है income and employment theory भी कहते हैं क्लिए राया cost concept को समझने से पहले हैं तो बहुत को हम General वासा में क्या बोल सकते हैं खर्चा या थोड़ा सा और इंपरू करूँ तो बोल सकते हैं लागत ठीक है खर्चा बोलते हैं या लागत बोलते हैं तो किसी भी वस्तु को या किसी भी कोई सेवा हैं उसको बनाने के लिए प्रोड्यूस करने के लिए जो भी टोटल कॉस्ट आती है जो भी लागत आती है जो भी खर्चा आती है उसको हम बोल देते हैं cost समझ में आई बात जैसे यह पैन इस पैन को बनाने में जितना भी खर्चा आया है जितना भी खर्चा जो भी cost incurred हुई है उसको हम बोल देते हैं जो भी expenditure इसके अंदर आया तो उसको हम बोल दे cost तो cost क्या हो गई cost बोल सकते हैं टोटल एक्सपेंडिचर इसको हम क्या बोल सकते हैं टोटल एक्सपेंडिचर इनकर्ड इन प्रोडूसिंग ए गुड्स और सर्वीज ठीक है कोई भी गुड्स और सर्वीज को प्रोड्यूस करने में जो भी कॉस्ट आती है कोई भी गुड्स या सर्वीज को प्रोड्यूस करने में जो भी टोटल खर्चा आता है उसको हम बोल देते हैं कॉस्ट समझ माया कि कॉस्ट क्या है खर्चा या लागर मतलब किसी भी वस्तु को या कोई भी सेवा है उसको produce करने में जितना भी total खर्चा आता है उसको हम बोल देते हैं यहां पर cost अब यहां पर जो खर्चे की बात है वो दो sense में हम बात करते हैं ठीक है एक होता है explicit explicit cost और एक होता है implicit cost इन दोनों cost को जोड़ देते तो total cost ला जाती है लेकिन यहां पर इन दोनों को समझना जरूरी है कि explicit cost मतलब explicit cost यहां पर क्या होता है और implicit cost यहां पर क्या होता है दोनों को समझना जरूरी है क्योंकि यहां पर हमने बात की total expenditure की तो total expenditure के अंदर explicit cost और implicit का दोनों plus होती है देखें दोनों plus होती है किसमें total expenditure के अंदर याद रखना यह total expenditure है इसके अंदर implicit cost और explicit का दोनों एड होती है तभी हम बोल सकते हैं कि किसी वस्तो को बनाने में जो total खर्चा आया है उसको हम cost बोलते है explicit का मतलब क्या होता है implicit का मतलब होता है नाम से समझ में आ रहा है explicit cost वो cost होती है जो भी input हम भार से लेते हैं उसके लिए हम उनको पैसा देते हैं ठीक है मतलब payment paid to outsider जो outsider होते हैं उनको हम payment paid करते हैं for the inputs input के लिए जैसे farmer है farmer क्या करता है market से input purchase करता है मालो seed उसने भार से purchase किया मालो उसने fertilizer purchase किया तो जो seed purchase करेगा भार से fertilizer purchase करेगा उसके लिए उसको भार वालों को पैसा देना पड़ता है मतलब वो shop से खरीद के लाएगा तो payment paid to outsider for the inputs के लिए अगर outsider को पैसा देना पड़ रहा है means वो explicit cost है means यह मैं बोल सकता हूँ payment paid to outsider for input तो input के लिए जब हमें क्या करना पड़ता है outsider को payment पे करना पड़ता है for example farmer क्या लाता है seed अगर उसने purchase किया या fertilizer उसने का किया purchase purchase किया purchase from the outsider outsider से purchase किया याद रखना यह दुनों चीज़ कहां से outside से purchase की तो उसका हम बोलेंगे explicit card अब implicit cost क्या होता है implicit cost का मतलब होता है use on inputs in the form means no payment paid to outsider ठीक है outsider को यहाँ पर कोई payment paid नहीं करना पड़ता है जो भी inputs हमारे farm पर available होते हैं मतलब on inputs used on inputs in the form मतलब खुद के जो inputs है वो अगर हम farm पर use कर रहे हैं तो उसको हम implicit cost में count करते हैं देखो यहाँ पर estimate करते हैं यहाँ पर cost को क्या किया जाता है estimate किया जाता है estimate किया जाता है estimate किया जाता है cost को यहाँ पर cost pay नहीं की जाती है सिब उस cost को estimate किया जाता है कि इतनी cost आईगी इसकी पर उस cost को pay नहीं किया जाता है उसका payment नहीं दिया जाता है किसी को भी और जो farm पर available होता है जो उसके पास available है वही चीज़ वो use करता है जैसे मैंने example दिया कि payment paid to outsider for input seed and fertilizer अगर farmer क्या कर रहा है भार से seed और fertilizers को purchase कर रहा है तो वहाँ उसको पैसा दे के खरीदना पड़ेगा अगर farmer यहाँ पे उसका on seed use कर रहा है ठीक है? खुद का ही अगर seed वो use कर रहा है अगर वो on seed use कर रहा है खुद का ही seed use कर रहा है तो क्या उसके लिए उसको payment देना पड़ेगा किसी को कोई payment नहीं देना पड़ेगा payment तो नहीं देना पड़ रहा है पैसा नहीं देना पड़ रहा है लेकिन उसकी cost वो estimate करता है कि उसने खुद की जो seed use किया है उसकी जो cost estimated cost है क्या जो उसकी estimated cost है वो वहाँ पर मालो जैसे 2000 रुपे है तो वो cost वो इसके अंदर estimate करता है इसको बोलते implicit cost देखो बाहर चे वो seed लाया उसने 10,000 रुपे में कोई seed खरीदा और उसने घर का seed use किया तो उसको 10,000 रुपे नहीं देने पड़े लेकिन वो उसकी cost जरूर estimate करेगा कि अगर मैं ये seed market में बेचता तो मुझे 7,000 रुपे 8,000 रुपे कुंटल मिल जाता rate लेकिन मैं इसको अपने farm पर as a seed use करूँगा तो मुझे वो cost यहाँ पर estimate करके चलनी है calculate करके चलनी है तो जब farmer अपने खुद के resources अपने farm पर use करता है और उसकी cost को वो calculate करता है, estimate करता है तो उसको implicit cost बोलते है अगर farmer क्या करता, inputs को भार से purchase करता है तो वो cost क्या किलाती है explicit cost किलाती है और total expenditure या total cost जो होती है इन दोनों को जोडने के बाद जो cost आती है उसी को हम total cost बोलते है तो यहाँ पर हमने जो cost की बात की है कि जो total expenditure किसी वस्तु को और सेवा को बनाने में लग रहा है उसको हमने cost बोलात उसके अंदर implicit cost और explicit cost दोनों add होती है clear है, समझ में आया होगा, समझ में आया, तो thumbs up जरूर करना, ठीक है समझ में आया होगा कि cost होती क्या है, explicit क्या होती, implicit क्या होती यह terms generally समझ में नहीं आते हैं कि actual में होता क्या है मेरा काम है, मैं चीजों को बहुत बारिक की से निकाल के आपको बताता हूँ यहाँ पर मैं cost concept भी पढ़ा रहा हूँ ना, आपको total cost पढ़ाऊंगा, fixed cost पढ़ाऊंगा, variable cost पढ़ाऊंगा पूरा numerical और graphical representation के साथ पढ़ाऊंगा ताकि आप कभी जिन्दगी में भूले नहीं कि total cost, fixed cost, variable cost होती क्या है और जब भी आपके पढ़ाऊंगा इच्छा होता आपके मन में यह आए कि अगर पढ़ना है तो चेत अंसर से पढ़ना है, ठीक है? चलिए अब बात करते हैं, हमने बात की implicit cost और explicit cost हमने बता दी है तो cost जो है, यहाँ पर दो प्रकार की होती है एक होती है, fixed cost, ठीक है? एक होता है fixed cost, ठीक और दूसरी होती है हमारी variable cost variable cost, दोनों को one by one समझेंगे, ठीक है? एक है fixed cost और variable cost, यह दो तरह की cost यहाँ पर हमें मिलती है ठीक, चलिए, इन दोनों को जोड़ देते हैं, तो total cost आ जाती है तो सबसे पहले हम समझेंगे कि यहाँ पर fixed cost क्या होता है? fixed cost क्या होती है? fixed cost को हम समझने वाले हैं सारे concept cost के पढ़ेंगे, fixed cost, average fixed cost, average variable cost curve जो इनका बनता है, उस point of view से भी पढ़ाऊँगा, इसलिए थोड़ा सा हमारा time taking वाला lecture से रहता है ठीक है? ऐसा नहीं मैं fixed cost बता दू कि fixed cost मतलब होता है कि जो fixed resources के लिए होता है, जिसे land हो गया, building हो गया, यह fixed cost हो गया variable cost जैसे seed हो गया, fertilizer हो गया, variable हो गया, जो input के साथ change होती है output के साथ change होती है, खतम, ऐसा नहीं है एक एक बारिकी से समझेंगे, ताकि आपको कभी यह ना लगे कि सर एक बार पढ़े लिए आप दुबारा देखने की जरूरत नहीं है अप notes पर लोगे काम हो जाएगा, तो fixed cost का मतलब होता है, ऐसी cost जो fixed resources में आती है हमारे farm पर कुछ ऐसे input होते हैं, जो fixed होते हैं, ठीक है कुछ ऐसे input होते हैं, जो fixed होते हैं, जिसे हम inputs बोले, factor बोले, या resources बोले बात एक ही है, resources, inputs और factor तिनो synonym से तो ऐसे inputs या ऐसे factor या resources जो fixed होते हैं farm पर, उनसे जो cost आती है, वो fixed cost होती है मतलब, fixed cost क्या होती है, fixed cost for fixed input ठीक है, जो fixed input की जो cost होती है, वो हमारी क्या कहलाती है, fixed cost fixed cost, fixed cost for fixed inputs, तो जो fixed inputs के लिए जो cost होती है, वो fixed cost कलाती है अब fixed input कौन कौन से है, for example देखो, fixed inputs जैसे हमारा हो गया land जमान हमारी क्या है, fixed input है, ठीक है, land, building, ये हमारा क्या है, fixed input है इसको आप change नहीं कर सकते है है ना, लेंड को आप change नहीं कर सकते building को आप change नहीं कर सकते यह long term में change होने वाली चीज़े है short run में change नहीं होती इसलिए fix cost और variable cost यह दोनों किस में आती है यह short run में आती है यह short run के अंदर आती है त्थिक है? land को आप short period में change नहीं कर सकते है, building आपने एक बार बना ली, building आपने बना ली, इसको तोड़ के दूसरी बना सकते हो, तुरंत नहीं, long turn में change होती है, 10 साल, 20 साल, 30 साल के बाद ये change होती है, तो ये short run में change नहीं होती है, तो fixed cost, variable cost दोनों short run के अंदर आता है, क्योंकि ये short run के अंदर change नहीं होती है, तो land हो गया, building हो गया, ये हमारे fixed resources से, तो इनकी जो cost आती है, अब इनकी cost कैसे है, जैसे land अगर आप के पास खेती नहीं है, आप खेती करना चाहरे हो, तो आप क्या करोगे, किसी से lease pair लोगे, lease pair लोगे, तो उसे land के बदले, आप क्या देते हो, rent pair करते हो, ठीक है, building आपने क्या किया, कहीं rent से, आप, जैसे आप किराय से रह रहे हो, ठीक है, आप student life में हो, आप college में पढ़ रहे हो, या competition की तियारी कर रहे हो, तो आप कहा रह रहे हो, city में, सहर में रहे हो, preparation कर रहे हो, तो वहाँ जहाँ भी आप रहे हो, किसी भी मकान में रहे हो, फ्लेट में रहे हो, तो उसका आप क्या दे रहे हो, rent दे रहे हो, वो एक fixed resources है, और उसके लिए आपको क्या देना पढ़ रहा है, ठीक है, rent देना पढ़ रहा है, अब समझो किसे, आप उस building में रहे रहे हो, किस तो देना पड़ेगा न, आपका selection हो या ना हो, आपको उस building का rent देना पड़ेगा, तो यहाँ पर fixed resources के साथ क्या है, कि यह fixed resources जो है, fixed cost जो है, वो क्या होती है, fixed resources do not change with the level of output change, याद रखना, fixed costs do not change with the level of output with the level of output change, मतलब क्या है, कि अगर आप, level of output change का मतलब क्या है, कि अगर आप production नहीं भी ले रहे हो, तब भी आपको fixed cost आईगी ही आईगी, अगर आप उस flat में रहे हो, आपको किराया देना ही देना पड़ेगा, चाहे आपका selection हो या ना हो, ठीक है, समझना बात को, एक farmer है, उसन एक farmer है, उसने ये lent reach पे लिए, और इसके लिए उसने कितना पे किया, मानलो, 20,000 पर एनम, वो पे करता इसके लिए, ठीक है, एक साल के लिए लिए, ठीक है, वन यार के लिए लिए उसने, अब वो क्या कर रहा है, यहाँ पर उसने production ही नहीं लिया, उसने कोई production लिया ही न ना ले, यह fix का मतलब यही होता है, कि चाहे आप production लो या ना लो, आपको उसका पैसा देना ही पड़ेगा, ठीक है, आपने क्या किया, कि आपने coaching जोइन कर ली, पैसा आपने दे दिया, क्योंकि वो fix था, क्योंकि आपको 2000 रुपे देना ही था, तो आपने दे दिया, आप चा जाता है, तो उनके साथ चेंज नहीं होते है, ठीक है, अब चाहे आप production नहीं ले रहे हैं, तब भी आपको 20,000 देना है, अगर आप production ले रहे हो, आपने चाहे 10 कुंटल प्रोडक्शन लिया, तब भी आपको लेंड के लिए 20,000 देना है, चाहे आपने production 20 कुंटल लिया, त उसकी जो cost है, वो fixed है, वो change नहीं होगी, तो याद रखना level of output, क्या लिखा है, level of output change होने के साथ-साथ, fixed cost में कोई changes नहीं आता है, clear है, इतनी बात आपको समझ में आ गही होगी, ठीक, example से भी आपको clearly समझ में आ गया होगा, example मैंने आपके उपर भी बता दिया, और example ले ल fixed cost के अंदर आता है, कि हर साल जो है आपके insurance के कितने पैसे लगते हैं, मालो 10,000 रुपे आपके insurance के लगते हैं हर साल, ठीक है, insurance के आपको देना पड़ता है आपकी car के, अब चाहे car आप उसको use करो या ना करो, चाहे घर के अंदर आप उसको रखो, car आपने चलाई या ना आपने घर के अंदर खड़ी कर दी, साल बर में एक बार भी अपने कार नहीं चलाई, लेकिन ये तो fix देना, insurance को आपको 10,000 रुपे देना ही पड़ेंगे साल के, fix दे, तो यही चीज़ें, यहां former के point of view से भी काम करती है, कि वो चाहे production ले या ना ले, जो fixed cost होती है, वो द अपने पढ़ लिया कि fixed inputs की जो cost आती है, वो fixed cost के लाती है, जैसे land building और जो fixed cost होती है, वो level of output के साथ change नहीं होती है, अब यहां पर जो है, इसको और क्या बोला जाता है, तो बड़ा सो समझना, fixed cost के और भी नामे जो exam में पूछे जाते हैं, तो fixed cost को और क्या कहा जाता है, fixed cost को कहा जाता है, indirect cost, fixed cost को क्या कहा जाता है, sunk cost कहा जाता है, इसको overhead cost भी कहा जाता है, इसको unavoidable cost भी कहा जाता है, क्योंकि आप avoid नहीं कर सकते आपने production नहीं लिया तो भी देना पड़ेगा आप avoid नहीं कर सकते इसको ठीक है और ये जो है level of production के साथ change नहीं होती मतलब ये indirect cost है क्या है ये? indirect cost भी इसको बोलते है ठीक है? general cost भी बोला जाता है अब ये जो cost है ना ये दो तरह की होती है ये cost जो है दो तरह की होती है समझे ना ठीक है? एक होती है cash fixed cost मतलब जिसका आपको पैसा देना ही पड़ता है एक होती है non cash fixed cost एक आपको पैसा नहीं देना पड़ता है लेंड खेती करने के लिए उसको आपको case में ही देना पड़ता है ठीक है यह हो गया आपका हो गया insurance premium आपने अगर insurance करवा रखा है तो insurance premium हो जाएगा insurance premium यह भी case format में ही आपको देना पड़ता है land taxes हो गया अगर land का tax देना है तो वो भी case format में ही दिया जाता है तो यह case fixed cost हो गए यह देना ही पड़ता है और जो हमारे higher labor होते है higher labor higher labor के लिए higher labor जो annually होते है annually जो higher labor होते हमारे उनको हम क्या देते हैं monthly income देते हैं तो वो भी fixed होती है कि 2000 रुपे महिने में हमने क्या रखा labor रखा हुआ है जो पुरे साल हमारे अकाम करता है तो वो भी क्या है उसको भी case में हमें देना पड़ता है तो उनको क्या देते हैं हम wages देते हैं तो वो भी case format में देते हैं और वो भी fixed होता है land taxes भी fixed होता है insurance भी fixed होता है land का जो rent है वो भी fixed होता है Non-case में क्या आएगा? Non-case के अंदर आजाता है आपका depreciation of building या depreciation of land ऐसा बोल सकते हो, depreciation of machinery ठीक है? तो यहां बोल सकते हैं जैसे interest on capital investment, capital investment, जो capital आपने खरीदी है, जो capital जो पुंजी आपने लगाई है, उस पुंजी का आप case form में तो fixed cost नहीं पे करते हैं, case में तो नहीं देते हैं, non-case में देना परता है, क्योंकि भया कोई भी capital है, यह board है, यह board मैंने अगर मालो एक लाग दो लाग रुपे में खरीदा ह आज इसकी किमत क्या 2 लाग रुपे है, नहीं है, क्योंकि क्योंकि इसका भी क्या होता है, depreciation होता है, कोई machine आप खरीद के लाए, आप टेक्टर खरीद के लाए, अगर 5 लाग रुपे में खरीद के लाए, तो एक साल बाद क्या उसकी किमत 5 लाग रहेगी, उसकी किमत है, हर साल उसकी इतनी कास्ट जो है कम होती जाएगी, वो भी एक फिक्स कास्ट के अंदर आता है, लेकिन वो non-case format में है, तो interest on investment हो गया, या depreciation बोल सकते हो, depreciation of tools या implements, या बोल सकते हो, implements, ठीक है, जो implements है, या जो machinery है, टेक्टर हो गया, आपकी एक फार्म पर जो भी machinery ह होता है, generally 10% depreciation annually count किया जाता है, कि 10 लाग में आप कोई चीज लेके आए हो, तो उसका 10% हर साल उसके कीमत कम होती जाती है, मतलब वो 10% जो है आपको as a non-case fixed cost के रुप में देना पड़ रहा है, ठीक है, तो यह स्यारी चीज़े किसके अंदर आ जाती है, fixed cost के अंदर, यह त यह से नहीं महनत कर रहा हूँ, थोड़ा सा कुछ appreciation आपकी तरफ से बनता है, है ना, कि हां सर मजा आ रहा पड़ने में, economics इससे पहले ऐसा हमने नहीं पड़ा, अब पड़ने मजा आ रहा है, चलिए, अब हम बात करते हैं, आप एक numerical ले ले लेते हैं, ठीक है, एक schedule ले ले ठीक है, ठीक है, fix out को total fix cost भी बोल देते हैं, output हमने लिया, 0, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, यह output unit हमने ले लिया, कि इतने ही unit में हम count कर रहे है, output को कि हमने output लिया, fix cost, fix cost क्या होती है, यह हम पता है fix cost क्या होती है, अगर आपने output नहीं लिया, तो भी fix चाहिए, मालो हमने यह ले लि लिया, तो भी fix cost आपके 15, 2 output लिया, तो भी fix cost आपके 15, 3 output लिया, तो भी fix cost बंदरा, 4 output लिया, और 5 output लिया, तो भी fix cost बंदरा, मतलब पहला यहाँ पर क्या शो कर रहा है, पहला यह शो कर रहा है, कि अगर आपने output नहीं भी लिया, आपने production नहीं भी लिया, तो भी आपके चेंज हो रहा, output नहीं भी था, तो भी cost आ रही थी और output चेंज हो रहा था, बड़ी भी रहा था, तब भी cost fixed थी, तो इसका curve कैसे बनेगा, इसका question पूछा जाता है कि जो total fixed cost होती है, उसमें जो curve होता है, वो किस तरीके का होता है तो समझो, curve इसमें कैसा बनेगा, economics जो है ना, वो curve पर ही based है, ठीक है किस पर best है, totally graph पर best है, यह x-axis हो गया, यह y-axis हो गया, पूरी graph पर, graph समझ में आता है ना, तो चीज़े समझ में आ जाती है, एक मिट, है ना, graph समझ में आता है, तो हमें चीज़े आसानी से समझ में आ जाती है चलिए, अब यहाँ पर हमारा यह हो गया, output, यह हो गया कि हमारा fixed cost या कैसे भी रखना चाहो, इसको denote ना करें तो अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर confusion हमारा gradient होगा, यह output है output का कुछ भी मानो, ठीक है अब y बोल सकते हो, कोई issue नहीं है output का y बोल सकते हो तो यहाँ पर क्या रखना है हमारा यह हमारा हो जाएगा output यह हमारा output हो जाएगा y और यहाँ रखेंगे अपन fixed cost यह उल्टा रख रहें शायद हम यह हमारा fixed cost ठीक है, और यह हमारा हो जाएगा आउटपुट हमेशा क्या होता है, एक रेक्सिस पे होता है, यह हमारा हो जाएगा आउटपुट वारे, ठीक है, अब हमारी fix cost जो है, cost हमने रखी यहां पर 0, फिर हमने रखी 5, फिर हमने रखी 10, फिर हमने रखी 15, फिर हमने रखी 20, फिर हमने रखी 25, यह हमारी cost है, ठीक है यहां पर हमने output रखा, यहां पर output क्या रखा हमने? 0 के बाद 1, 2, 3, 4, and 5, ठीक? अब यहां पर हमारी cost जो है वो तो fixed है output हमारा 0 था, 1 था, output 0 था, तब भी cost कितनी थी? 15 थी, ठीक है? output 1 आया, तब भी cost कितनी थी? 15 थी output 2 था, तब भी cost कितनी थी? 15 3 था, तब भी cost 15, 4 था, तब भी cost 15, 5 था, तब भी cost 15 तो यहां पर graph क्या बन के आया हमारा? graph जो निकल के आया हो यह इस तरीके से निकल के आया क्या? बिलकुल मतलब यहां पर हमारा जो total fixed cost है वो क्या होता है? parallel to excesses होता है क्यों? क्योंकि output में change हो रहा लेकिन cost हमारी fixed है तो यहां पर क्या जो curve बनता है? वो क्या होता है? straight line क्या बोलते है? straight line horizontal state line बोल सकते हैं ठीक है? horizontal straight line to x-axis x-axis के बिलकुल horizontal state line है यहां मैं बोल सकता हूँ इसको और कैसे parallel to x-axis parallel to x-axis या graph कैसा बन रहा है? बिलकुल parallel to x-axis बोल सकते हैं या horizontal state line इसका curve बन रहा है तो question यहीं से पूछा जाता है कि total fixed cost के जो graph बनता हो कैसे बनता है? तो बिलकुल horizontal state line curve इसका बनता है क्योंकि cost fixed रहती है output level चाहे 0 हो या कुछ भी हो clear है? यहां से आपको समझ में आई चीजे मैं लास्ट में इसको summarize भी करूँगा ठीक है? तो यह हमारा क्या हो गया fixed cost fixed cost के अंदर question जो पूछे जाते हैं सारे हमने यहां पर discuss किये अब हम बात करते हैं second हमारी variable cost में second जो क्या है? variable cost ठीक है? second क्या है? variable cost अब variable cost को समझना fixed cost को समझे तो variable cost समझ जाओगे जैसे उसका opposite है यहां पर क्या होगा? variable cost जो होती है वो क्या होती है? variable inputs के लिए होती है तो variable cost for variable inputs ठीक है? जो variable cost होती है वो किसके लिए होती है? for variable inputs के लिए होती है variable inputs या variable resources अब variable inputs क्या-क्या है? example देखो जैसे हमारा हो जाता है seed जैसे fertilizer जैसे irrigation ये सारी चीज़े क्यों क्योंकि अगर हम seed और fertilizer में changes करते हैं तो हमारा variable मतलब क्या होता है output में changes आता है ये vary करते हैं अब मालो जैसे क्या होता है यहाँ पे आपको recommend किया गया था कि आप 20 kg per hectare seed of use करें ठीक है अगर आपने 15 kg per hectare use किया तो आपका production change होगा production मालो x आया था अगर 20 यूज करते तो आपका production y आता ठीक है तो यहाँ पे क्या होता है यह ऐसी चीज़े हैं जिनको अगर हम कम ज़्यादा करते हैं तो हमारा production पर effect परता है production भी कम ज़्यादा होता है तो यहाँ पर चीज़े क्या निकल क्या आई चीज़े क्या निकल क्या आई कि जो variable cost होती है वो क्या होती है vary करती है with the level of output change तो variable cost जो होती है variable cost change with the level of output change with the level of output change ठीक है output में change होता है तो variable cost भी change आती है अगर variable cost आप change करोगे तो output में change आएगा वही मैंने बोला जैसे कि seed और fertilizer हो गया अगर आप fertilizer कम जादा करोगे यह farm में आपका field है farmer का और इस farm में recommend किया गया कि आपको 20 kg per hectare seed डालना है ठीक है तो आपका production यहापे 10 quintal निकलता है अगर आपने यहापे 15 kg per hectare डाला तो आपका production मानलो 8 quintal निकलेगा अगर आपने 25 डाल दिया तो और कम हो जाएगा क्योंकि जो recommend यह वही डालना रहता है fertilizer अगर आप कम जालते हो यह fertilizer नहीं डालते हो ठीक है अगर मानलो अपने fertilizer नहीं डाला तो भी क्या होगा production में changes आएगा तो यह ऐसी चीज़े हैं ऐसे variables हैं जिनके क्या होता है जिन में changes करने पर क्या होता है production में भी changes आता है और यह खुद भी variable है है ना 10 की जगा 5 रख सकते है fertilizer 20 की जगा 10 रख सकते हैं इनको एक ही बार use कर सकते हैं ठीक है used in a once यह एक ही बार use होते हैं अगर आपने seed जो आप लेके आये 30 की जी वो आपने लगा दिया तो एक बार use होगया उसको आप दुबारा तो use नहीं कर सकते हैं दुबारा फिर खरीद के लाना पड़ता है तो मतलब यह variable resources है variable resources मतलब जो एक ही बार use होते हैं used in once इनको हम एक ही बार use कर सकते हैं और एक बार use किया आपने खराब जैसे farmer का ही बारगा होता है seed की showing करता है और एकदम से बहुत बारी सुजाती seed खराब होजाता है उग नहीं पाता है तो क्या उसको दुबारा use कर पता है नहीं वो तो खराब होगया फिर नया खरीद के लाएगा इसलिए ये क्या होता है variable होता है ठीक है change नहीं होता अब ये short run में change हो जाता है ये short run में आप seed जो है बदल भी सकते हो तुरंद भी बदल सकते हो fertilizer तुरंद बदल सकते हो इसको long term की weight नहीं करना पड़ता तो जो variable cost होती है वो level of output के साथ change होती है समझ में आ गया कि आउटपुट आपका कम ज़्यादा हो रहा है वो किसकी वज़े से होता है तो seed fertilizer in factor की वज़े से होता है irrigation की वज़े से होता है अगर आपने proper irrigation नहीं दिया proper fertilizer नहीं दिया अगर यूज नहीं किया तो production आपका vary करता है कम ज़्यादा होता है ठीक है तो ये आप समझ गये होंगे seed fertilizer और ये इसके साथ अब इसका थोड़ा सा numerical समझ लेते है अब इसका थोड़ा सा हम यहाँ पर numerical समझते है यहाँ मैंने ले लिया output output y और यहाँ पर हमने ले लिया variable cost या इसी को हम total variable cost भी बोल देते है ठीक है वह हमने लिया 0, 1, 2, 3, 4, 5 ठीक अब यहाँ पर क्या हुआ हमने क्या बोला कि जो variable cost होती है वो level of production के साथ change होती है अगर आपने input लिया ही नहीं output ही लिया आपने कोई खेत में कोई यह आपका field है और field पे आपने कुछ नहीं किया आपने खाली छोड़ दे आपने production लिया ही नहीं अचा production नहीं लिया तो आप तो cdb नहीं यूज होगा ना fertilizer यूज होगा ना irrigation यूज होगा मतलब जब आपने output नहीं लिया है तो variable cost क्या जाएगी variable cost क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी यह ना variable cost भी 0 हो जाएगी तो 0 output level पे variable cost 0 होती है पहला point यहां से समझ में आ रहा कि 0 output level पे variable cost क्या होती है 0 होती है समझ में आया यह point में बोल रहा हूँ यह लिखते भी जाना है ना जरूर नहीं सारी से डिक्टेक करवाँ, 0 output level पे variable cost 0 होती है, अब एक पे मान लिया आपने यहापे क्या हो गई, 6 है, यहापे मैंने 10 कर दिया, यहाप 15 कर दिया, 24 हो गया, 35 हो गया, यह सब अनुमानी data है ना, मैंने कोई fix data नहीं ले रहा हूँ, ताकि आपको graph में समझा सकू अब यहापे क्या देखा, आपने 1 unit output लिया, तो variable cost 6 हाई, 2 unit लिया, तो variable cost 10 हाई, मतलब output में changes आ रहा है, तो variable cost में भी changes हा रहा है, यह 24 है, लिए 24 है, अब इसका graph समझो यह X-axis यह Y-axis यहां हमारी आजाएगी variable cost यह इसी को total variable cost भोलते हैं यहां हमारा आजागा output variable cost जो है आपकी माल लेते वही 0 से शुरू होती है हमने ले लिया 10, 20, 30 और यह 40 ठीक है इसी के according हमें set करना रहता है highest value पे 30 से तो हम 40 तक जा रहे हैं यहां पर अपने यहां से आप से पाइट का सकते है output level देखो 0 के बाद 1, 2, 3, 4, and 5 अब देखो 0 output level पर क्या था यहां पे 0 ही था मैं बना दिया 0 output level पर variable cost क्या थी 0 थी 0 output level पर variable cost 0 6 मतलब यह यहां आ जाएगा variable cost कहा है 6 यहां होगा कहीं पर यह दो आउट्पूट लेवल पर विरेट कास 10 दो आउट्पूट लेवल पर विरेवल कास 10 हो जाएगी यहाँ इस तरह से डोट बनाना है तीन आउट्पूट लेवल पर 15 हो जाएगी मतलब यह तीन आउट्पूट लेवल पर 15 हो जाएगा ठीक है 4 output level पर चोईस हो जाएगा मतलब 4 output level पर यहाँ है 4 output level पर यह चोईस हाज़ागा आपका यहाँ 5 output level पर 35 तो 5 output level पर 37 हाज़ागा अब इसको मिला देते हैं ठीके यह इस तरिके से आपका थोड़ा सा 1 मीट क्या आपका graph बन के आएगा कुछ इस तरीके से आएगा यह एस तो यह graph कुछ इस तरीके से आपका बनेगा ठीक है hypothetical data में ने लिया है exact नहीं लिया पर कर वो लगबग same है तो यहाँ पर जो graph का shape आता है यह इसका जो shape आता है वो shape कैसा होता है याद रखना inversely inversely s shape होता है इसका ठीक है inversely s shape होता है किसका इसका curve का यह पूछा जाता है कि जो variable cost हैती है variable cost में जो curve बनता है वो कैसा बनता है तो inversely s shape का curve बनता है याद रखना किससा s shape का curve बनता है यह बन रहा न आपका s shape का यह s shape का curve बनता है यही question आपसे पूछा जाएगा अब देखो, 0 input level पर variable cost भी 0 है, question नहीं पूछा जाएगा कि अगर output नहीं ले रहे हैं, output 0 है तो variable cost क्या होती है, 0 output नहीं ले रहे हैं, तो fixed cost क्या होती है fixed cost हाँ पे 15 आईए तो fixed cost आईगी है, ठीक है इन सबको एक साप में समरी भी करवा हूँगा तो यह हमारा हो गया variable cost, समझ में आया एट शेप का करव यहां पे बनेगा अब जो है, इन दोनों cost को जोड़ देते हैं, तो आजाती हमारी total cost total cost total cost क्या होगी तो जो total cost होती है, हमारी total cost होती है, तो total fixed cost plus total variable cost को जोड़ देते हैं, मतलब भई, total cost plus total fixed cost को अगर हम जोड़ दें तो क्या निकल के आजाती है हमारी total cost, ठीक है, total fixed cost बोलू या total, sorry fixed cost plus variable cost को जोड़ दें, तो हमारी total cost आजाती है, या total fixed cost या total variable cost, कुछ भी बोले हैं ठीक है, इसको भी मैं आपको numerical से समझाता हूँ बहतरीन तरीके से ठीक है, आपको अच्छे से समझ में आएगा और यहां से एक बार मैं summary भी दूँगा जो total cost, total fixed cost total variable cost तीनों को एक ही ग्राप में समझाऊँगा तो और clear होगा है, अब यहां पे हमने आउटपुट लिया था आउटपुट लिया था, ठीक है आउटपुट में हमने यहां पे लिया था fix cost यहां पे लिया था variable cost इन दोनों में जोड़ेंगे तो आएगा हमारा total cost यह था हमारा क्या 0, output level 1, 2, 3, 4, and 5 यहां पे हमारी fix cost कितनी थी? 15 कितनी थी? 15 थी fix cost variable cost कितनी थी? 0, 6, 10, 15, 24, और लगवक यह हो गई 30 total cost क्या होती है? इन दोनों का जोड़ तो यह थो हो जाएगा total cost हमारी आ रही है 15 यहां कितनी हो जाएगी? 21 यहां कितनी हो जाएगी? 25 यहां हो जाएगी 30 यहां कितनी हो जाएगी? 25, 15, 40 मतलब 49 और यह कितनी हो जाएगी? 50 यह हमारी आ गई fix cost अब देखो fix cost का क्राब क्या बोलता है? अब यहां पर एक ची समझ में आ रही है आपको कि अगर output level 0 है तो भी हमारी total cost क्या आ रही है? 15 ऐसे question पूछे जाते हैं कि output level 0 है तब भी total cost आ रही है क्यों आ रही है? देखो इसके question से समझते है equation क्या बोल रही है? total cost बराबर fix cost प्लस variable cost तो total cost बराबर 0 output level पर बात कर रहे हैं ठीक है? 0 output level पर 0 output level पर क्या होता है? fix cost तो 15 थी पर यह कितनी हो गई थी? variable cost देखो कितनी है? 0 है 0 है तो total cost कितनी है आ जाएगी? 15 समझ में आया? तो 0 output level पर variable cost और total cost बराबर हो जाती है यह देखना यह fix cost और total cost बराबर हो जाती किस पर? 0 output level पर यह 0 output level पर fix cost और variable cost बराबर हो जाती है? यहाँ पर total cost बराबर fix cost हो जाती है क्यों कि 0 output level पर variable cost 0 है तो यहीं से diagram से ही numerical से हम क्या निकाल रहे हैं? relation निकाल रहे हैं कि जो fixed cost है और total cost है इन में 0 output level पर जब production हम बिल्कुल भी नहीं ले रहे हैं तो fixed cost और total cost बराबर हो जाती है क्यों? क्योंकि 0 output level पर variable cost क्या होती है 0 होती है मैं summary दूँगा इसका लिखवा भी दूँगा यह सारी चीज़े ठीक है? attention नहीं लेना आप तो बस इतना बताओ कि पढ़ने में मज़े आ रहा है कि नहीं ठीक है? यहां हम ले ले लिए total cost total cost highest 50 पर जा रही है तो हम 10 के format में ही ले सकते हैं इसको 10 थी 20 30 40 और ही हो गई 50 ठीक है? किस बसे लेना है? हमें यहां पर देखना भी पड़ेगा कि यहां last value 50 से तो 50 तक जाना है output level हमारा क्या था? output level 1 2 3 4 and 5 यह हमारा output था ठीक अब देखो क्या बोला? 0 output level पर 15 थी अब 0 output level पर क्या थी? cast यहां पर 15 है ठीक है? 0 output level पर fix cost टोटल कॉस्ट कितनी हा रही? 15 15 पर रखूँगा 10 और 20 के बीच में 1 output पर 21 है तो 1 output पर यहां पर आजाएगा कितना? यहां जाएगा 21 1 output level पर कितना? 21 2 output level पर 25 2 output level पर आजाएगा यह यहां जाएगा आपका 25 3 output level पर आजाएगा 30 3 output level पर आजाएगा 30 4 output level पर 49 4 output level पर आजाएगा 49 और 5 output level पर पचास यह 5 output level पर पचास अब देखो इसका graph भी देखो कैसा बनता है? तरी 1 मिट समझ लेना? इसका graph भी जो कुछ इस तरीके से आएगा as step में जैसा variable cost कराता है यह 15 था 15 के बाद यह 21 पर आजाओ आप यहां 21 रख लो ठीक है? थोड़ा वोद उपर नीचे चलेगा यार graph बस समझ जाना भावनों को same उसी वैसा ही बनेगा यह 49 और यह 50 पर तो यह भी क्या बनेगा? यहां पर जो safe बना है graph का जो safe है वो कैसा है? inversely as safe है as safe का graph यहां भी बन रहा है क्यों? यहां पर भी ऐसा क्यों बन रहा है? जिसे variable cost बना था क्यों बन रहा था? क्योंकि यहां देखो इस जो total cost है इस की वज़े से आ रहा है क्योंकि यह तो fixed है इस तो कोई changes नहीं आ रहा है इसमें total cost में changes किस की वज़े से आ रहा है? इसलिए इस यह इस इसरा ग्राप जो बनेगा वो Vぇरिबल कोस्ट की तरह ही बनेगा inversely as safe अब यहां से बहुत सारे चीजे हम relation निकालेंगे अब देखो relation क्या निकलेगा अब इस graph को मैं एक साथ बना देता हूं इस तरब बनाता हूं ताकि आपको relation लिखा सकूंगा यह अपना x-axis यह y-axis यहाँ पर मैंने लिए वही 0 output 10 20 30 40 और यह 50 यहाँ पर इंपूट 1 2 3 4 & 5 फिक्स कोस्त कितनी थी फिक्स कोस्त थी हमारी 15 ठीक है यह हमें 15 लिख दे तो 15 थी फिक्स को सारे लेवल पर कितनी आ रही थी 15 ही आ रही थी ठीक है उपर हमने पड़ा उसी के सबसे बना रहा हूं फिर आउटपूट लेवल क्या था हमारा यह हमारी होगी टोटल फिक्स्ट कोस्त है यह हमारा ग्राफ है टोटल फिक्स कोस्त का अब वेरेबल कोस्त कहां से शुरू हो रही थी 0 इंपूट लेवल पर इस तरीके से graph था उसका ठीक है 50 तक नहीं जाएगा वह ठीक ये graph था ठीक है variable cost का ये हमारा total variable cost हो जाएगा और जो total cost थी total cost कहा से शुरू हो रही थी यहां से 15 से है उसका graph भी कुछ ऐसा बनेगा ठीक है ये हमारी हो गई total cost ठीक ये graph है हमारा पूरा चाहे तो देखना चाहो तो देख लो ये total cost का 15 से सुरू हो रहा था ठीक है यहीं पर बना दू तो ये हमारा क्या जाएगा fix cost और यहां से अगर मैं बनाऊँगा तो ये बन जाएगा हमारा variable cost समझ मैं तो यह diagram मैंने वहाँ बनाया है अगे ये बनाया है अब यहां से समझना one by one total fixed cost के बारे में मैं यहां box के अंदर बता देता हूँ क्या है पूरी कहानी जो हमने लिखी ठीड़े total fixed cost के बारे में यहां कहानी हम लेख देते हैं total fixed cost क्या है total fixed cost zero output level पर zero output level पर क्या है fixed cost जो है zero output level पर fix cost जो है constant है fix cost जो है क्या आ रही है कुछ ना कुछ fix को आ रही है तो zero output level पर मैं यह बोल सकता हूँ यह पुरा सीधा statement लिखो है आफ क्योंकि यहां relation देख रहे है यहां हम क्या देख रहे है relation यहां हम देख रहे हैं relation किसमें total fix cost total variable cost और total cost के अंदर हम relation देख रहे है तो पहली चीज़ zero output level पर देखो पहला relation हम क्या देख रहे है कि zero output level पर zero output level पर क्या हो रहा zero output level पर total cost और fix cost बराबर है देखो यहां पर बराबर है total cost और fix cost दोनों यहीं से शुरू हो रही है तो zero output level पर जो total cast है वो बराबर है किसके fixed cost पर है ठीक है पहला point यहां समझ में आ रहा है कि zero output level पर total cast और fixed cast दोनों 15 से शुरू हो रही मतलब दोनों बराबर है clear दूसरा point क्या है निकल के आएगा कि variable cost variable cost जो है start from the origin जो variable cost है वो कहां से start हो रही है start from the origin वो origin से शुरू हो रही है देखो यहां से शुरू हो रही origin से शुरू हो रही है variable cost तो origin से शुरू हो रही है ठीक है और variable cost जो होती है zero output level पर zero output level पर जो variable cost है वो भी क्या होती है zero होती है ठीक है variable cost जो है zero output level पर zero ही है zero से शुरू हो रही है तब 0 ही है'd ठीक है नम거 3 समाजते जाना अब यहां variable cost और total cost में relation देखो total, variable cost और total cost में क्या relation आ रहा है तो इन तोनों में relation आ रहा है ये दोनों जो है इन दोनों का जो graph है वो parallel है ठीक है इन दोनों का जो curve है वो parallel है मतलब क्या है same direction में आ रहा है मतलब इनका जो curve है दोनों का जो curve है curve जो है वो क्या है parallel है ठीक है दोनों का curve जो है parallel है देखो दोनों के बीच जो है बिल्कुल parallel curve बन रहा है इनका same ठीक है अब चोथा point समझना कि इन दोनों के बीच में इतनी distance है उतनी distance is इसके नीचे है यहां लिख जेता हूँ distance between total cost and total variable cost is equal to fixed cost समझ में नहीं आया है को कुन समझ ना देखो क्या से समझ में आयेगा point को यहां मैं समझ जाता हूँ इसको थोड़ा सा चलो इसको रहन देता हूँ समझ ना मैंने क्या बोला इन दोनों के बीच में जितनी distance है वो fixed cost के बराबर है बराबर ना देखो fixed cost कितीनी आ रही है सब की 15 है 15 है अब इन दोनों के बीच में distance निकालो 15 में से 0 जाएगा तो कितना आएगा 15 मतलब यहां पे total variable cost और minus total cost इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, इन दोनों को माइनस करेंगे, अब 21 में से 6 जाएगा तो 15 आएगा, 25 में से 10 जाएगा तो 15 आएगा, समझ में आ रहा है, इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है, मतलब इन दोनों के बीच में यह जो डिस्टेंस है, वो किसके बराबर है, इस इसके बराबर है, इसके बराबर है, समझ में आया, कैसे, भाई ये तो पूरा पंदरा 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 आ रहा है, और इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस आ रही है, इन दोनों को आप निकालोगे, ये जो एरिया निकालोगे, वो भी क् बनो माइनस कर रहे हैं, हम तो कितना आ रहा है, वापीस 15-15 या रहा है, समझ में आ रहा है, practically बात कर रहा हूँ यहाँ पे, समझ में आया, कि यह जो area है, इन दोनों के बीच में जितना area है, वो तरह area कहा है, यह fix cost में, ठीक, वो कहा है, fix cost के अंदर है, चीज़े समझ में आ र from the start, above the origin, above the origin, origin के उपर से शुरू हो रहा है, origin तो यहाँ है, लेकिन इन दोनों का curve कहा से शुरू हो रहा है, origin के उपर से शुरू हो रहा है, ठीक है, तो यह 4-5 points जो में ने लिखे हैं, most important है, ठीक, कि यह दोनों कर वो total variable cost और total cost जो है, बिलकुल parallel है, इन दोनों के बीच म से शुरू हो रही है, above the origin, तो वो दोनों के आपस में बराबर होती है, यह सारे point की summary मैंने यहाँ पर आपको बताती है, clear है, समझ में आया होगा, और सायद मजा भी आया होगा पढ़ने में, मुझे यसा लग रहा है, मुझे नहीं पता कि मुझे भी और अच्छे लोग हों जय बारत कर रहे थे, total cost को, total cost किस-किस में, कि total cost output, मतलब अगर हमने यहाँ पर कह सकते हैं न, कि 10 quintal अगर हमने production लिया, तो हमारा खर्चा कितना आया, 10,000 रुपे, ठीक है, for example से बता रहा हूँ, कि 10 quintal हमने production लिया, हमारा cost कितनी आई, 10 quintal हमने क्या लिया, production cost कितनी आई, cost आई हमार 10,000 रुपे, तो अब यह बात ही आती ही निकल के, कि एक quintal पर कितना खर्चा आएगा, मतलब यहाँ पर क्या बात आई ही, यहाँ बात अपर यहाँ आ रही है, कि per quintal पर कितनी cost है, ठीक है, per unit पर किसनी cost है, तो अगर per unit पर cost निकालनी है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर, per unit पर कौश्ट निकाली मतलब एक कुंटल पर कितनी कौस्ट आई थ हम क्या करेंगे आपर दस हजार में इस दस का भाग दे पर किया जाएगा कि इस irieको हम बोल देते हैं एवरेज कोस्ट समझ में आए मतलब अब हम यहाँ पर क्या पढ़ने वाले हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं, average cost को, क्या पढ़ने वाले हैं, average cost, average cost क्या होती है, average cost मतलब जैसे मैंने भी बताया, कि per unit production, per unit cost of production, per unit cost of production को average cost हम बोल देते हैं, तो पर unit वही अभी इससे पहले वाले lecture में हमने total cost पढ़ा था कि total production हमने 10 कुंटल लिया तो हमारी जो total cost आई थी total cost आई थी कितनी 10,000 आई थी अगर हमें 1 कुंटल का निकालना है तो 10 में भाग दे देंगे तो 1 कुंटल की price निकल के आजाएगी कि 1 कुंटल उतपादन करने मे कितनी हमारी cost आई यहां मैं निकाला कि 1000,000 आई यही क्या हो जाती है, कि जब हम per unit cost निकालते है production की तो उसको हम average cost बोल देते हैं और इस को हम 3 तरीके से 3e cost यह भी क्या है, 3 डाइकी है, average cost को भी अपने आपने आपने तरीके से भी मैं बोल सकते हैं एक होती है average fixed cost क्योंकि वहां हमने क्या पढ़ा था वहां हमने क्या पढ़ा था average total fixed cost यहां पर क्या हो जाएगी उसी का average fixed cost average fixed cost क्योंकि total fixed cost पड़ा है तो total fixed cost निकल के आती है तो total fixed cost निकल के आई तो उसकी average fixed cost कितनी होगी मतलब per unit production में fixed cost कितनी आई यही बात है कि मालो हमारा fixed cost जो थी कितनी थी मालो 10,000 रुपे आई थी fixed cost कितनी आई थी यो तो production level से affect नहीं करती जो average cost थी मालो वापर 10 रुपे थी या average production जो था इससे कोई affect नहीं करता तो वही बात है कि एक control में कितनी आईगी वही 10,000 एक हजार आईगी fixed cost तो per unit fixed cost को हम क्या बोल देते है average fixed cost दूसरा आजाएगा हमारा average variable cost मतलब यह lecture समझने के लिए आपको इससे पहले वाला lecture अच्छे से देखना पड़ेगा क्योंकि यह जो निकल के आईगी यह पिछला जो lecture हमने पढ़ा था ना total cost, total six cost, total variable cost उसी से निकल के आईगी तो इससे पहले वाला lecture आप अच्छे से clearly पढ़िए नहीं पढ़ा है तो अच्छे से पढ़िए उसको ठीक है नमबर तीन यहाँ पर cost निकल के आईगी जिसको हम बोलते हैं average total cost average total cost या उसी को हम average cost भी बोल देते हैं तो यह तीन cost हमें यहाँ पर पढ़नी है और एक और cost तीन यहाँ जोसा हम देख सकते हैं जिसको हम marginal cost बोलते है marginal cost ठीक है denote करते हैं MC से इसको denote करते हैं AFC से इसको denote करते हैं AVC से इसको denote करते हैं AC से ठीक है AC से या ACF से ATC से average total cost यह चार cost हमें पढ़ना है आज और इन ही चारो cost के अंदर relations देखना है जासे quotients बंदे, quotients हमेशे relations से आते हैं कि इन दोरों के बीच में क्या relation, इन चारों के बीच में क्या relation है, तो आपको समझ में आ गया यहाँ पर average cost क्या होती है, पहले हमने पढ़ा total cost, total cost मतलब कि जो total production लेने में, जो total हमारा खर्चा आया वो, हमने पढ़ा भी था cost क्या होती ह ठीक है, average cost का मतलब हो गया कि जो per unit production लेने में कितनी cost आ रही है, ठीक है, per unit production, ठीक है, एक कुंटल production, एक कुंटल, पहले हमने 100 कुंटल लिया, तो total cost एक लाक रुपय आई है, तो एक कुंटल ले रहे हैं, तो कितनी cost आईगी, वो निकालना है, तो इस तरीके हम निकाल सकत सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे किसकी average cost के, किसकी बात करेंगे, average fixed cost के, हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, ठीक है, अब average fixed cost क्या होता है, मतलब इसको बोल सकते हैं, ओसत, استhiddel, लागत, हिंदी में, क्या बолेंगे, ओसत, इस्थिर, लागत, मेरे खाल से तो में ही पढ़ना ज़्यादा अच्छा है अगर हिंदी मिडियम के भी कोई बच्चे हो तो इसको इंगलिस में ही पढ़े क्योंकि कि इस तेतर निशिज में क्या सारी चीज़े हैं यहां पे एंगलिस मेंaden टीजे मरी पढ़े है तो कि इसे टम लोजी इकोनूमिस्कों इंगलिस में ही पढ़े उखि कॉश्यों की जो टम लोजी है ना वह दी अ हिंदी में समझ में नहीं आई ये आपको इंगलिस में ही समझ में आनी है तो average fixed cost क्या होता है per unit fixed cost of production मैंने क्या बोला per unit per unit fixed cost of production मतलब कि एक production लेने में per unit fixed cost कितनी आती है per unit fixed cost कितनी आती है production की per unit fixed cost of production लगा लेना ठीक है कि production जो output हमने लिया था उसमें per unit cost per unit fixed cost कितनी आती है उसको हमने बोल दिया average fixed cost कैसे निकालेंगे याद अटना average fixed cost को कैसे निकालेंगे average fixed cost को निकालने का तरीका है कैसे मैंने भी बताया आपको example से कि मालो 10 quintal हमने production लिया उसकी total cost हमें कितनी पड़ी थी 10,000 रुपे ये total cost ठीक है और यह हमारा total output ठीक अगर हमें एक quintal निकालना है तो हम क्या करेंगे इसमें भाग देंगे मतलब total cost में भाग देंगे किसका output का total cost तो यहाँ पे fixed cost है तो हम क्या करेंगे यहाँ पे total जो fixed cost थी हमारी उसमें भाग देंगे output का तो हमारी average fixed cost यहाँ पे निकल के आ जाएगी समझे ना चीजों को easily कैसे हम यहाँ पे करेंगे अब एक numerical लेता हूँ numerical लोगा graph लोगा उसमें relation भी आपको बताऊँगा क्या क्या relation आ रहें काँसे question बनेगा ठीक है अब हमने यहाँ पे questions दिया पहले लिए हमने output ठीक है यहाँ पे हमारी क्या थी fixed cost यहाँ मैं बोल दू तो total fixed cost ठीक और यहाँ पे हमें क्या निकलना है average fixed cost निकलना है ठीक है समझे था output हमारा क्या था output 1, 2 4 और यह 5 ठीक है यहां पर fixed cost में ले लेता हूँ 12 महाँ पर 15 ली थी यहां पर 15 क्यों नहीं ले रहा हूँ 15 अगर मैं लूँगा आना तो काफी ज्यादा क्या आएगा दसमलों में संक्या आएगी तो calculate करना और size आपको समझने में भी दिक्कत आएगी इसलिए मैं यहां पर 12 ले रहा हूँ तो उपर जो कल हमने पढ़ा था ना टोटल इसलिए कुछ भी आपी नहीं लिया तो बीक्स कस्तों कल उनले पढ़ा था यह कल वाला यह जो में आभी बनाये कल वाला जो कल पढ़ा था कर अहां पर 15 ले थी कुछ भी ले सेटेमिन पंदरा हुए लिए लूँगा तो कोई दिक्कत नहीं गी तो तो उसमलों में संक्या सबसक्राइब रखकर हम फिर कोई मैं ब समय निकालना और निकालना चाहो तो ढहते कि रखते इनलगे वा इतना ही नहीं है algunas एम बार सब्सक्राइब्स केस्टाइब है कितनी है बारा, second out per output कितना है one, तो यहां पर क्या आ जाएगा बारा, फिर बारा में दो का भाग दोगे, तो यह 6 आ जाएगा, बारा में तीन का भाग दोगे, तो चार आ जाएगा, बारा में चार का भाग दोगे, तीन आ जाएगा, बारा में पांच का भाग दोगे, तो दो का चार, बारा में 4 का तीन और बारा में 5 का बाग दो के तो आ जाएगा कितना? 2.5 अब यहां पर देखो क्या चीज क्या हो रही है? यहाँ पर क्या चीज़ हो रही है देखो आउटपुट बढ़ रहा है आउटपुट पर युनिट बढ़ रहा है आउटपुट के बढ़ने पर एवरेज फिक्स कास्ट क्या हो रही घट रही है देखो 12 से 6, 4, 3 और 12 स्मूल 4 यहां पर output बढ़ रहा है, output के बढ़ने पर average fix cost घट रही है, लेकिन total fix cost जो है constant, यह point important है यहां से, बता रहा हूं, ठीक है, पहले इसका हम graph समझ लेते हैं, x-axis and y-axis, ठीक है, यहां पर हमारे outputs आ जाएंगे, outputs क्या है हमारा, outputs है, 1, 2, 3, 4, and 5, और यह 0 output ले पर, यहां पर 12 जा रहा है, 3, 3 का आप ले सकते हो, 3, 6, 9, और 12, यह अपने according set करना पढ़ता है, highest value कौन सी है, ठीक है, चलिए, अब हमें graph बनाना है न, तो देखो क्या graph बनेगा, यह हमारी average fixed cost का graph किस तरीके से बनेगा, question दोई चीजों से पुछा जाता है, कि average fixed cost में graph किस तरीके का बना बना है, पहला यह, मैं यह नहीं गोलता हूँ कि किस exam में पूछे जाएंगे क्या पूछे जाएंगे कोशन बनते हैं agriculture के कोशन किसी भी exam में पूछे जा सकते हैं ठीक है ओके आजकल लेवल हर exam का ऐसा ही है competition दिन पर दिन बन रहा है लेवल भी बढ़ रहा है तो कहीं से भी कोशन पूछ जा सकते हैं सबसे पहले देखो zero output level पे तो हमें देखना ही नहीं है त्यूकि infinite infinite का रखोगे नहीं रखपाऊगे इस line पे का रखोगे नहीं रखपाऊगे इसलिए हमने इसको छोड़ा एक output level पर आपकी average fixed card कितनी 12 है देखो एक output level पर average fixed card कितनी है तो यहां मैंने रखा यह 12 एक output level पे दो output level पर 6 है दो output level पर यह यहां पर है यह 6 ठीक है तीन output level पर 4 है तीन output level पर 4 यहां आ जाएगा यह हमने रखा 4 यहां ठीक और 4 output level पर 3 है तो 4 output level पर यहां रखा हमने 3 और 5 आॉट पूट लेव पर 2 दसम लो 4 है तो 5 आॉट पूट लेव पर यह रखा हमने 2 दसम लो 4 clear है अब इसको मिलाते हैं इह ग्राब को हमने मिला दिया ठीक है यह ग्राब को हमने मिला दिया अब यह ग्राब देखो कैसा बन रहा है left to right downward sloping है ठीक है left to right कौन सा downward sloping ठीक है left to right downward slope हो रहा है question यासे बन रहा है कि curve कैसा बन रहा है left to right downward slope इसको हम क्या बोलते हैं इस curve को left to right downward slope या इसको हम बोल सकते हैं rectangular hyperbola rectangular hyperbola का क्या मतलब है rectangular hyperbola का मतलब समझना बहुती ज़रूरी है अगर मतलब समझ गए तो इसको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़े यह देखिए मैंने बोला कि पहले level पर क्या है कितना है यह कितना आ रहा है 12 फिर दूसरे पर क्या है 6 यह 6 तीसरे पर 4 है यह हमने ले लिया 4 तीसरे पर यह 3 है और फिर यह 2 दसमलो 4 मतलब rectangular hyperbola का मतलब यह है कि यह जो area है यह जो area है पहले वाला फिर से बता देता हूँ ठीक है यह जो area है यह वाला area और यह वाला area यह जो आप इसको calculate करोगे तो यह पहला वाला area और यह दूसरा वाला area यह आपस में बराबर होते है मतलब जितना भी area यहां पर है जैसे मैंने यह वाली line कीची तो यह वाला area यह वाला area बराबर रहेगा और यह वाला area भी बराबर रहेगा मतलब जितने भी यहां पर बन रहे है वो सब आपस में इनका एरिया बराबर होता है इसलिए इसको रेक्टंगल और हाइपर बोला बोलते हैं समझ मैं आई बात मतलब ये मैंने खड़ी लाइन केची 12 से 1 वाली ये वाला जो एरिया है वो इस 6 से 4 वाली जो एरिया है ये वाली एरिया के बराबर होगा और मैं ये वाला खेचू तो ये वाला एरिया या ये वाला एरिया ये वाला एरिया के बराबर होगा मतलब यहाँ पर जो भी जितने भी एरिया हम बनेगा जितना भी एरिया यहाँ पर बन रहा है ये वाला एरिया ये वाला area ये वाला area ये सब आपस में बराबर होते हैं इसलिए इसको rectangular hyperbola बोला जाता है I think आप समझ गई होंगे मेरी बात को कि rectangular hyperbola क्यों यहाँ पर बोला जा रहा है ठीक है rectangular hyperbola यहाँ पर क्यों इसको बोला गया है आपको चीज़े समझ में आ गई होगी तो graph से question नहीं पुछा जाएगा कि average fixed cost का जो curve बनता है वो कैसा बनता है पहली बात left to right यह left है इस तरफ इस तरफ right है तो left to right downward sloping हो रही है ठीक है दूसरा और यहाँ पर जितना भी area है वो सब आपस में बराबर होता है इसलिए इसको rectangular hyperbola भी बोला जाता है यह प ja sept---- यहाँ पैला question यह यहाँ से आपका बनता है ठीक है यह पैला question आपका यहासे बनता है दूसरा question क्या बोल रहा है यहाँ पर देको यह output यहाँ पर increase हो रहा है 0 कोको जयुक है यहाँ और bear कर कास देखो यह decrease हो रहा है ठीक है लेकिन fix कास क्या है constant है तो दूसरा question यहां से बनता है उसको मैं कहा लिखो थोड़ा से इसको move करता हूँ उपर उसको उपर लिख देता हूँ ठीक है इसको यहां लिख देता हूँ यहां पर दूसरा point जो आपका निकल के आता है वो क्या निकल के आ रहा है कि यहां पर जो है आपका average fixed cost जो है average fixed cost क्या कर रहा है false हो रहा है ठीक है with increase in output समझ में आ रहा है as the total fixed cost remain constant चीज़े समझ में आई मैंने लिखा average fixed cost यहां पर follow हो रहा है मतलब decrease हो रहा है with increase in output आउटपूट के increase होने से as the जबकि यहां पर क्या हो रहा है total fixed cost जो है वो constant है चीज़े यहां पर diagram से देखो लिखा है उसको रटना नहीं है मैं यह निक बोला हो इस line को रटलो रट सकते हो तो रटलो उससे बढ़या कुछ नहीं है पर चीज़े समझी है मैंने बोला output यहां पर increase हो रहा है 0 से 1 2 3 और average fixed cost क्या हो रही decrease हो रही देखो 12 से 6 4 3 लेकिन total fixed cost क्या है remains same वही चीज मैंने लिखी average fixed cost यहां पर fall हो रहा है increase हो रहा है output और यहां total fixed cost remains same चीजे समझे मैं आ गई इस average fixed cost का मैंने पूरा आपको overview यहां पर दे दिया है कि क्या होता है बिल्कुल आराम से भैतरिन तरीके से यहां पर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो आपका भी response feedback मुझे चाहिए कि आपको मज़ा आ रहा है कि नहीं पढ़ने में कुछ चीजे छूटेगी यहां पर इस तरीके से मैं पढ़ाता हूँ पुरा numerical point of view से कहीं कुछ बचे ही नहीं दे देंगे आपको बताओ क्या होगा तो आराम से इजली कर सकते हो तो यह average piece cost हमने पढ़ा अब हम बात करेंगे average variable cost की सेके हम बात करते हैं average variable cost ठीक है इसको क्या बोलेंगे a v c यह क्या होता है तो average लगा है और variable cost मतलब total production में per unit variable cost कितनी आ रही है ठीक है तो यहां पर मैं क्या लिख सकता हूँ per unit variable cost of production ठीक है production में जो है per unit variable cost कितनी आई तो हमने पहले पढ़ा था variable cost total variable cost पढ़ा है तो यहां पर formula क्या निकल के आएगा average variable cost का कि जो हमारी total variable cost थी उसमें अगर हम output से भाग दे दे तो हमारा average variable cost निकल के आएगा जाएगा फिर वही कहानी numerical लेंगे ठीक है फिर वही कहानी क्या numerical लेंगे यहां पर रहेगा हमारा output यहां पर हमारी रहेगी total variable cost या variable cost कुछ भी लिखो तो variable cost आजा है मतलब वही total variable cost है हमें निकालना है average variable cost ठीक है output देखो output वही 0 1 2 3 4 और 5 ठीक total variable cost वहाँ पर हमने कितनी रखी थी शायद 0, 0 output level पर variable cost 0 होती है यह हमने पढ़ा है कि 0 output level है तो total variable cost 0 ही होती है क्यों क्योंकि अगर हमने production नहीं लिया तो variable cost भी नहीं आईगी अगर हमने खेत में कुछ उगाए है नहीं तो बीज हमारा लगेगा ही नहीं नहीं लगेगा fertilizer नहीं लगेगा irrigation नहीं लगेगा तो जब हम production नहीं लेंगे तो variable cost भी 0 आती है उसके बाद हमने ली थी value 6, 10, 15, 24 और 35 यह value हमने भई रखी है यहाँ पर कोई changes हमने नहीं लिया है ठीक है वहाँ changes लिया था मैंने बता दिया क्यो changes लिया था ठीक अब हमें average निकालना है तो क्या होगा इस total वाले में हमें output का भाग देना है तो 0 में 0 का भाग देते हैं तो क्या आ जाता है indeterminate form होता है 0 में 0 का भाग देते हैं तो कुछ नहीं का मतलब यहाँ पर आता है indeterminate font मतलब cannot define बोल सकते है 10 19 सकते हैं 0 में 0 का भाग देते हैं तो cannot define आ जाता है इसको define ही नहीं कर सकते है हमने days लगा दिया ठीक है फिर 6 में 1 का भाग देंगे के आजाएगा साथ. ठीक है? यह हमारी आगई average variable cost. तो यहां पर हमें क्या relation देखने को मिल रहा है? किस के अंदर? output और average variable cost के अंदर relation देखो क्या? output increase हो रहा है लेकिन average variable cost पहले decrease हुई यहां तक और यहां से फिर increase हुई. तो पहले decrease हुई और वापिस increase हुई तो पहले decrease होगा फिर increase होगा ठीक है इस तरीके का graph भी बनेगा तो हमें इससे ही समझ में आ रहा है कि यहां पर relation क्या बन रहा है output के increase होने से average variable cost पहले decrease होती है then फिर increase होती है ठीक है जबकि variable cost हो है continuously increase हो रही है average variable cost continuously increase हो रही Output के साथ average variable cost भी increase होती है Output बढ़ रहा है, average variable cost भी बढ़ रही है Sorry, output बढ़ रहा है, total variable cost भी बढ़ रही है लेकिन average variable cost पहले घटी और फिर बढ़ी समझ में आया? अब देहो graph क्यांसे बनेगा यह x-axis and यह y-axis यहाँ पर हमारा क्या आजाएगा? 0 output level 1, 2, 3, 4 and 5 यहाँ पर हमारी average variable cost यहाँ पर हमारे outputs है average variable cost हाई यह देखो 7 पर जा रहा है तो मैं 2 से ले सकता हूँ 2, 4, 6 और 8 ठीक है? अब यहाँ पर देखो 0 output level पर तो cannot define नहीं कर सकते छोड़ देंगे एक output level पर average variable cost कितनी है? 6 एक output level कितनी है? यह 6 2 output level पर 5 है, 2 output level पर 5 यहाँ आ जाएगा यह 5, 3 output level पर भी 5 है, 3 output level पर भी क्या जाएगा? 5, 4 output level पर 6 है, 4 output level पर हम यहाँ जाएगे 6 पर और 5 output level पर 7 है तो 5 output level पर 7 कहाँ जाएगा? यह यहाँ अब इस graph को हम बना देते हैं ठीक है? यह graph इस तरीके का बना हमारा, यह जो graph बना यह किसका है, average variable cost का graph है मैं एक साथ सारे graph को भी summarize करके बता दूँगा आपको कि क्या क्या किजी आ रही, हाला कि relation पढ़ेंगे तो relation में चीजे समझे में आईगी हमको, कि किस graph के साथ क्या relation बन रहा है अभी हमने 5th class उपर पढ़ा, अभी variable cost पढ़ेंगे इन दोनों के बिच में relation भी देखेंगे कि क्या relation है, ठीक है, तो graph की चीज तरीके से बना हुआ है graph अपने को youth की तरह दिखाई दे रहा है, typically u-shape, इसको हम बोल सकते ही है इसका जो graph है, वो क्या है, u-shape का है, ठीक है, u-shape या upward sloping, क्या बोल सकते हो upward sloping, उपर की तरफ जो है, slope कर रहा है, upward sloping graph, decrease के बाद increase, upward sloping, u-shape graph है ठीक है, यहाँ पर graph क्या बन रहा था, downward sloping, rectangular, hyperbola यहाँ पर एक चीज़ और लिख लेना, ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ और क्या समझ महीं हमें, कि output के increase होने पर यहाँ पर क्या हो रहा, inverse relation, याद रखना, output और किसके अंदर, average fix cost के अंदर जो relation है, वो कैसा है, inverse relation है, inverse relation का मतलब समझ गए, कि यह increase हो रहा है यहाँ पर output increase हो रहा है, तो क्या हो रहा है, average fix cost जो है, वो decrease हो रही है यह होता है, inverse relation, यह भी आप याद रख लेना, तो 3 point यहाँ पर important हो गए, पहले shape कौन सा बन रहा है फिर average fix cost घट रही है, जबकि output बढ़ रहा है, मतलब relation यहाँ पर कौन सा निकल कया, inverse relation है ठीक है, यह चीज और not कर लेना माता है, यहाँ पर हमने पढ़ा कि यहाँ पर output बढ़ रहा है, average variable cost भी बढ़ रही है लेकिन average, sorry, output बढ़ रहा है, variable cost भी बढ़ रही है, लेकिन average variable cost पहले decrease हुई बात में बढ़ रही है इसलिए slope इसका output sloping है, use saved का यहाँ पर curve बढ़ रहा है, ठीक है समझ माई चीज़े, इतना ही यहाँ पर धियान रखना है, यहाँ पर क्या आपको धियान रखना है, कि output के बढ़ने पर average variable cost भी बढ़ रही है लेकिन average variable cost पहले decrease and then increase हो रही है लिख सकते हो यहाँ पर, कि output के increase होने से, या फिर हम बोल सकते हैं इसा लिख देता हूँ, ठीक है, output increase हो रहा है, तो total variable cost भी क्या हो रही है, increase हो रही है so, average fixed cost जो है, average variable cost जो है, first decrease and then increase first decrease हो रही है और then उसके बाद क्या हो रही है increase, ठीक है, तो output भी increase हो रहा है, total variable cost भी increase हो रही है तो average variable cost जो है, पहले decrease हो रही है और फिर increase हो रही है ठीक, हलाकि यह relation नहीं पूछा जाएगा, बढ़ फिर भी हमने यहाँ पे लिखा है क्या पुछा जाएगा, वह मैं बताऊँगा, जब हम relation पढ़ेंगे इसका दूसरे graph के साथ तो यह average variable cost आपको समझ में आ गया, कि जो per unit variable cost और production होती है, उसको variable cost केते हैं यह इसका formula है, और किस तरीके से हमने यहाँ पे graph बनाया, graph से question बन सकता है, कौन सा shape का graph यहाँ पे बनता है और यह इसका numerical format हो गया, अब हम यहाँ पे बात करते हैं, average cost की average cost यहाँ मैं बोलू इसको, average total cost, A, T, C अब इसमें देखो, per unit cost of production, सिधा क्या आ जाएगा यहाँ पर, per unit cost of production क्या बोला हमने, per unit cost of production per unit cost of production को हम क्या बोल देते हैं, average cost यह average total cost हम के देते हैं, इसका formula क्या बनेगा तो यहाँ पर याद रखना है, इसका formula के बनेगा, average total cost या इसको हम average cost भी बोलती है इसका formula बनेगा, जो total cost थी, उसको हम अगर divide कर दें, तो निकल क्या जाएगा हमारा क्या, average total cost दूसरा formula हम average total cost को इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, average total cost या average cost कैसे निकालेगे average fixed cost को और average variable cost को आपस में जोड़ देते हैं, तो भी क्या निकल के आ जाएगी, तो भी हमारी average total cost निकल के आ जाएगी यह दोनों formula से ही है, ठीक है, total cost में से अगर output divide कर देते हैं, तो भी average total cost आ जाएगी जाता हूँ, चलिए, यहाँ पर वही हमारा क्या रहेगा, outputs, outputs, यहाँ हमारा आ जाएगा, average fixed cost, यहाँ पर आ जाएगा, average variable cost, और यहाँ पर हमारा आ जाएगा, total, average total cost, क्या जाएगा, average total cost, या average cost, ठीक, output हमारा वही, 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 4, and 5, average fixed cost कितना था, sorry, यह हमें देखना पड़ेगा, average fixed cost हमने कितना निकाला था, उसी को कोटिंग चलना पड़ेगा, average fixed cost कितना है था, 12, 6, 4, 3, और दोस्तम दो 4, कितना था, बारा, छे, चार, यह तो डेथ था, 12, 6, 4, 3, और दोस्तम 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 दोस्तम, चार, यह था, average variable cost कितना निकल के आया था, average variable cost देखो कितना निकल के आया था 6-5-5-6-7 प्र्राइब यह तो 6-5-5-6 और 7 यह निकल के आया था अब यहां से हमें average total cost निकालना है तो average total cost निकालने के दो फर्मुले यहां तो total cost में से क्या n Wild हमारा हमारा यह क्या कर दो total cost में से अठारा ठीक है यहां पर हमने जोड़ा कितना हो गया ग्यारा यहां पर जोड़ा कितना हो गया नो यहां पर जोड़ा कितना हो गया नो और यहां पर जोड़ा कितना आ जाएगा नो दसमलो चार जीरो, 9.40 यहां, 9.40 हम लिख सकते हैं, यह जोड़ने पर आया, ठीक है, इन दोनों को हमने aid किया, तो हमें क्या मिला, average total cost यहां पर मिल गई, ठीक है, अब यहां पर relation देखू, क्या समझ में आ रहा है, output बढ़ रहा है, average fixed cost घट रही है, average variable cost पे घट रही है, फिर बढ़ रही है, यहां पर average total cost भी पहले घट रही है, एसा क्यों होता है, कि हमने पढ़ा है, कि जो total cost होती है, वो किस पे बेस होती है, average variable cost पर, क्योंकि यह तो fixed रहती है, तो average total cost जो है किसके साथ change होती है variable के साथ तो इन दोनों का graph बिल्कुल same जाता है देखो ये भी पहले घटी यहां तक और उसके पास बड़ी ये भी पहले घटी यहां तक और फिर ये बड़ी समझे में आ रहा है पहले घटी और फिर बड़ी अब इसका graph देखो graph केसा बनेगा चलिए questions कब बनेंगे questions अब बनेंगे इसके बाद मैं relation पढ़ाओंगा इनका ये अभी हम basic पढ़ रहे हैं जब हम इसका relation पढ़ेंगे तब वहां से questions बनेंगे चीजे समझ में आ रहे ही होगी आपको easily तो अब इसके बाद मैं relation करवाओंगा इनका अपस में तो वहां से questions निकल के आईए कि ये से questions exam में पूछे जाते हैं और आपने देखे भी होगे ठीक है 1, 2, 3, 4, and 5 ये हमारा output हो गया यहां पर average total cost की बात करते हैं average total cost highest 18 है तो आप यहां पर ले सकते हो कितना 4, 8, 12, 16, 20 ठीक है अब देखो पहले output 0 वाला छोड़ दो एक का लोगे तो 18 पे जा रहा है एक का लोगे output आपका 18 यहां आ रहा है graph आपका बनेगा विर्कुल कैसा इसी कितारा लेकिन वो उपर रहेगा ठीक है तियान रखना second पे 11 है second पे 11 यहां रहेगा second पे 11 आपका यहां पे 11 आपका ठीक है 3 का 9 है, 9 पे आज़ओ 3 का 9 आपका यह यह यहां आ जाएगा 4 का भी 9 है, यह यहां जाएगा और फिर 9,40 तो यह 9,40 आपका यहां आ जाएगा थोड़ा सूपर यह देखो ग्राप जो निकल के आया आपका कुछ इस तरीके का ठीक है यहाँ पर भी देखो क्या था यह इस तरीके का ग्राप था यहां पर ऐसा क्यों हो रहा था, पहले decrease हो के फिर increase हो रहा था, ठीक है, यहां पर भी क्या हो रहा है, पहले decrease हो के फिर increase हो रहा था, पहले value 18 थी और फिर देरे-देरे कम हो रहा है, तो यहां पर, यहां पर भी जो shape आ रहा है, यह बी क्या है, यू shape है, ठीक है, यू shape है, यू पे हमें क्या सी समझनी है अब हमें इन तीनों का relation देखना है फिफ्स कोस्ट, वेरिबल कोस्ट और एवरेज टोटल कोस्ट के बीच में relations क्या है तो इनों तीनों ग्राफ को मैं एक साथ यहां पे ड्रो करने वाला हूं समझना इन तीनों ग्राफ को मैं एक साथ अगले में यहां पे हो क्या रहा है अब इन तीनों के बीच में relation देखना है ठीक है मैं अगला लेता हूँ page उसमें तीनों ग्राफ आपको बना के बता देता हूँ या मैं इसी को उपर करता हूँ इसी को यहां पर कर लेते हैं ठीक है यहां बनाता हूं तीनों के ग्राफ एकसा उसी से हमें relation देखना है यह तो हमने तीनों के ग्राफ बना लिए total average को fixed cost, average variable cost, average total cost क्या होता है उनमें relation आपस में देख लिया अब तीनों का relation देखना है मतलब हमें यहां देखना है क्या relation between average fixed cost average variable cost and average total cost इनके बिच में हमें देखना है क्या relation अब इनके बिच में relation देखना है तो हमें बनाना है कर्व थोड़ा सा और उपर लेलू मैं हमें से value चाहिए यह वाली ठीक है यह वाली value चाहिए ठीक है अब हम बनाना है करो यह हमने लिया यहाँ यहाँ पर x-axis और यह होगे y-axis यहाँ पर highest 12 जा रहा है साथ जारा अठारा जारा है तो हमें crop लेना है क्या वहीं अठारा वाला 0 से हमने लिया यहाँ यहाँ पर 4 8 12 16 20 यह होगे हमारा 1 2 3 तो हम बनाते हैं कर्व ना उक्राफ टोटल वाला तोटल वाला कहां से था हमारा यह अठारा गावाए हbes। टो जारा कर्व यह हमारा 11 हो गया 11 के बाद कितना है 9 तो यहां पर 9 आजाएगा यहां पर 9 आजाएगा और यहां आजाएगा 9.4 ठीक है यह तो मैं अलग-अलग पेंड यूज कर लोगा यहां पर यह वाला जो ग्राफ हमारा बन क्या आ रहा है यह है हमारा क्या average total cost वाला ठीक है average total cost वाला आ रहा है चलिए अब देखते हैं फिर average variable cost का देखते हैं average variable cost में पहली value कितनी है 6 6 कहां है यहां पर मैं इसको उटा देता हूँ 6 कहां पर है 6 यहां आएगा इनके बीच में तो यह होगा 6 दूसरी value कितनी है दूसरी value 5 5 है दूसरी value 5 5 तो यह 5 यहां यह 5 यहां उसके बाद फिर 6 है यह 6 उसके बाद क्या है 7 है तो यह आद आएगा यहां पर 7 average 5th cost पर आते हैं, एक का कितना है 12, एक का कितना आ रहा है 12, समझे न यहीं से question बनेंगे आपके, एक का है आपका 12, ठीक है, दो का कितना है 6, दो का 6, दो का 6 आ जाएगा आपका का, यह है यह यहाँ, यह 2 का 6 इस पर intersect कर रहा है ठीक है, नहीं, sorry यहाँ 5 यहाँ, इसके जस्ट उपर, दो का छे यहां, तीन का फिर क्या है, चार, तीन का चार अपका यहां नीचे आ जाएगा, ठीक है, चार का कितना है, छे, चार का छे आ जाएगा, चार का छे अपना इस पॉइंट पर आएगा, यहां, यहां, यहां जाएगा, चार का छे, और पांच का कितना आ सोरी चार का छे नहीं है तो चार का तीन है तो चार का तीन है तो चार का तीन चार का तीन ही आ जाएगा और नीचे है ठीक है और पांच का दो समचार है पांच का दो समचार और नीचे आ जाएगा अब यह देखो यह ग्राप किस तरीके से आ रहा है यह हमारा average fifth post है यह तीनों graph इस तरीके से बने हैं अब यहां पर relation देखना है यहीं से questions बनते हैं ठीक है बिलकुल एक एक चीछ basic से systematic तरीके से मैं आपको यहां पर clear कर रहा हूँ I hope मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अच्छे से आपको समझा पा रहा हूँ और आप clearly समझ पा रहे हो ठीक है कोई doubt आपके मन में नहीं आ रहा होगा यह तीनों graph मैंने एक साथ बनानी है जो अपने उपर भी बनाए थे अब यहां पर relations हमें लिखना है relations देखो क्या है पहला relations क्या बोल रहा है यहां पर कि जो यह average total cost है यह average total cost का जो curve है यह इन दोनों curve से उपर है ठीक है मतलब यहां पर average total cost curve about the average variable cost and average fixed cost यह relation आ रहा है कि यहां पर average total cost का जो curve है इन दोनों curve से उपर बन रहा है तो क्यों बन रहा है उपर obviously बात है कि यह जो total average total cost है इन दोनों को जोड़ने से आती है जब इन दोनों के जोड़ने से आती है अभी हमने उपर देखा कि average total cost जो है इन दोनों को जोड़ने से आई थी जोड़ने से आई थी तो किसली बात ही इनकी value बढ़ गई, value बढ़ गई तो इसका curve भी क्या होगा, उपर ही बनेगा, तो यह understood है, हमें रटने की ज़रुवत नहीं, हम क्या करते हैं, अभी तक आप जो भी पढ़ रहोंगे, या पढ़ा होगा आपने, ठीक है, तो आप सिधे relation रट लेते हो, कि average total cost का curve वो जो है उपर बनता है, क्यों बनता है, कैसे बनता है, यहापे मैं प्रूफ करके बता रहा हूँ, क्यों बनता है, आपको आपको रटने की ज़रत नहीं है, यहापे आपने प्रूफ करके देख लिया न, आपको याद रहेगा कि average total cost का curve जो हमेशा इनसे उपर बनता है, ग्राफ में देख भी रहे बन रहा है, ठीक है, दूसरा, यह इतना important नहीं है, पर यह point बहुत ज़्यादा important है, जो दूसरा में लिख रहा हूँ, दूसरा में क्या लिख रहा हूँ, कि यहाँ पर output जैसे जैसे increase होता है, पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देख यहाँ तक decrease हूई और उसके बात increase हूई, सेम चीज यहाँ पर देखो, इसमें यहाँ पर पहले क्या हूई, decrease हूई और फिर increase हूई, समझ में आई बात को, पहले क्या हूई, output के बढ़ने पर पहले decrease हो रहा है, फिर increase हो रहा है, तो graph में भी देखो क्या हो रहा है, कि output increase हो र इंक्रीस होने से पहले ये वेल्यू क्या हो रही थी? आउट्पूट इंक्रीज़, सो गेप बिट्वीन, एवरेज टोटल कोस्ट एवरेज वेरेज वेरेबल कोस्ट डिक्रीज़, समझ में आई बात को, कि जब आउट्पूट इंक्रीज हो रहा था, तो एवरेज टोटल कोस्ट और एवरेज वेरेज वेरेज वेरेबल कोस्ट के बीच में जो कम होती जा रही है। इन दोनों graph के बीच में जो gap होता है, वो कम होता जाता है, but याद रखना, but never intersect, ठीक है, never intersect, कभी भी एक दुसरे को काटता नहीं है, ये gap कम होता जाएगा, ये gap कम होता जाएगा, लेकिन इसके बाद आप देखोगे ना, तो ये एक दुसरे को काटेगा नहीं, मतलब ये एक questions यहां से बनता है, ये most important है, ये most, ये तो basic हमें समझ में आ रहा है कि इसका curve उपर बनी रहा है, वेस्ति बात है, value जब जूड़ेगी तो curve बनेगा, ये point जो most important है कि जब output increase होता है, ये output हम बढ़ रहे हैं, एक से दो, दो से तीन दिन से चार प्यार है, तो यहां पे total variable cost औ और जो average total cost और average variable cost है, ये curve और ये curve ठीक है, yellow वाला और pink वाला, इन दोनों के बीच में जो gap है, वो धीरे धीरे कम होती जाती है, output के बढ़ने पर इन दोनों के बीच में gap जो है, वो कम होती जाती है, पर कभी भी ये curve एक दूसरे को काटते नहीं है, ये point आपको clearly समझ में आ गया होगा, ठीक है, ये दो चीज आपको यहाँ पर clearly समझ में आ गई होगी, यहाँ पर कोई आपका doubts हो, तो बिलकुल आप पूछ लेना, ठीक है, मेरे खाल से अब इसमें कोई doubt नहीं होगा, ये दो relation आपको यहाँ पर देखना था, तिसरी चीज यहाँ पर क्या और average variable cost intersect to each other, at that point, average variable cost is minimum, ठीक है, जिस point पर यह एक दूसरे को काट रहे हैं, उस point पर average variable cost यहाँ इस point पर यह जो करवा है, average variable cost वो minimum होता है, है ना, 5-5 है, देखो, table में भी देख लो, यह, यहाँ पर इस point पर यह minimum होता है, यह, इस point पर minimum होता है, ठीक है, तो जिस point पर average variable cost और average fixed cost एक दूसरे को काटते हैं, वो, उस point पर, उस point पर average variable cost minimum होता है, यह ती बनते हैं क्लियर है यह चीज आपको किलेली समझ में आ गई होगी यह मेरा मानना है ठीक यह चीज हमने समझी जो उपर हमने अभी तीन चीज पड़ी थी ना उसका conclusion यह है यह समझे ना था उसके लिए हमने इतनी पूरी रहमायन की है अब मैं आता हूं आपका marginal cost पर बचों यह ऐसे चीजे ना समझाना बड़ा difficult हो जाता है मतलब यह पार जो ऐसा पार है यह बचों को समझ में नहीं आता है कि चीजे कहां से कहां हो रही है कैसे क्या सारी चीजे बन रही है यहां पर तो यह बड़ा difficult होता है बट मैं इस चीज को बहुत ही बारिकी से बचों को को पढ़ाता हूं ताकि एक बार पढ़ने के बाद ना वो खुद किसी को पढ़ा सके है ठीक है चलो अब बात करते मार्जिनल कास्ट मार्जिनल वड़ आपने अपनी लाइफ में कई बार चुना होगा आप कोई मार्केट खरीद ने जाते हूं कई चीजे करते हूं या कोई कुछ काम करते हो या किसी कुछ लेंदेन करते हो ता हमिशा स्टम सुस्ते हो मार्जिनल कि यार इसमें तेरा मार्जिन कितना है इसमें तेरा पास कितना बच रहा है मार्केट में जा रहे हो ते यार इसका मार्जिन इतना दिया हुआ है ठीक है आपने कोई चीज सो रुपे पर unit में तो यहां पर मैं बोल सकता हूँ ठीक है for examples पहले definition बाद में लिखूँ या पहले लिखूँ मैं आपको example से समझा जबता हूँ ठीक है चलिए पहले definition लिख देता हूँ यहां पर क्या होता है इसका मतलब marginal cost refers to addition to total cost total cost मतलब total cost में क्या होगा addition हो रहा है addition to total cost when one more unit one more unit of output produced समझ में आवे होगा definition से यदि हमने एक unit और ज़्यादा production लिया तो हमारी total cost भी क्या हो गई उसी proportion में aid होगी ठीके आपने कोई काम किया उसमें आपने सो रुपे खर्च किये आपने क्या क्या एक कम और किया तो सिधी से बद एक कम और किया तो उसका भी cost आई होगी तो वो cost उसके अंदर जुड़ती है add होती है addition होता है उसको हम बोलते marginal cost for example समझना यह output आपने पहले क्या था? 0 था, फिर 1 था, फिर 2 था, फिर 3 था, दिन 4 था, दिन 5 था यहां पे क्या हो रहा था? हमने क्या पढ़ा पी? Total cost ठीक है? Total cost हमने पढ़ी थी या जो अब इसमें हमने value देखना पड़ेगी क्या क्या हमने क्या हमने क्या था पहले समझ लो, समझा देता हूँ क्या क्या चीज़ है इसके अंदर तो यहां पे हमकर हमारा, यहां पे हमनों marginal cost के अंदर क्या होता है? यहां हम ले लेते हैं total cost, ठीक है? total cost माल लो, जीरा output ले रहेते है total cost कितनी आईगी आपकी 12? क्योंकि इसमें fixed cost एड होती है, total cost कर बार क्या होता है? fixed cost प्लस variable cost होता है, तो variable cost तो 0 होगी output लेवल पर, पर fixed cost आपकी 12, ठीक है? एक output लिया आपने, एक output लिया, तो यहां पर total cost आपकी बढ़ेगी, जैसे आपने यहां पर क्या किया? एक unit आपने aid किया, output में एक unit बढ़ाया, तो total cost बढ़ेगी, आपकी कितनी होजाएगी? 18, ठीक है? total cost कितनी होजाएगी, आपकी 18 होजाएगी, ठीक, अब फिर एक unit आप बढ़ाते हो, तो आपका यहां पर और edition होगा, तो यहाँ पर आपका और एडिशन होगा कितना हो जाएगा यहाँ पर 21 हो सकता है टिक है और आप बढ़ाओगे यहाँ पर तो और कितना हो सकता है यहाँ पर और बढ़ाओगे तो आपका हो सकता है यहाँ पर 36 36, यहां पर और बढ़ाओगे, आपका कितना हो जाएगा, 39, और यहां पर 50, कुछ इस तरीके से हम बढ़ते हैं, तो इस definition का मतलब क्या निकल रहा है, marginal cost क्या होगी, एक मिन्ट में थोड़ा सा value देख लो, हमने कल के, कल वाले lecture में, यहां पर total cost की value क्या ली थी, ताकि हमारा questions जो है, गलत ना हो, ठीक है, कल वाले question में, हमने यहां पर values क्या ली थी, marginal cost के sense में, 6, 10, 15, 24, 35, 18, 22, 26, 37, 37, 24, 12, 18, थी, फिर 27, 36, 12, 18, 22, 27, 37, यह थी, 22, 27, 36, और 47, यह हमारी कल total cost की values निकल के आई थी, ठीक है, अब यहाँ पर definition क्या बोढ़ रही, addition to total cost, total cost के अंदर add होगी, जब हम क्या लेते हैं, एक और ज्यादा unit output का लेते हैं, तो पहले 0 था, तो total cost 12 थी, जैसे ही हमने एक unit add किया output का, तो यहाँ पर total cost 18 हो गई, मतलब क्या add हुआ, इसमें कितना add हुआ, 6 का add हुआ, मतलब यहाँ तो कुछ नहीं add हुआ, यह तो खाली है, जैसे ही हमने यहाँ पर एक unit जैसे ही बढ़ाया, total cost में हमारा क्या बढ़ गया, total cost बढ़के 18 हो गई, तो कितना बढ़ा, marginal यह बोलता है न, कि कितना बढ़ा, आपने कोई वस्तू 100 में खरीदी और 120 में बेची, तो आपको फाइदा कितना हुआ, बीस का, तो वही बात है कि पहले यहाँ पर 0 था, तो total cost 12 थी, तो marginal क्या होगा 0, क्योंकि कुछ बढ़ा ही नहीं है, जैसे ही हमने एक unit output 8 किया, जैसे ही एक unit output हम क्या करेंगे, जैसे ही one more unit output हम बढ़ाएंगे, तो यहाँ पर total cost भी बढ़ जाएगी, कितनी होगी बढ़ के 18, तो कितना बढ़ा, यहाँ पर 6 बढ़ा, इसको बहुत है marginal cost, मतलब addition to total cost, total cost में aid हो रहा है, कितने का aid हो रहा है, 6 का, तो जो aid हो रहा है न वो marginal cost है, समझ मैं यही बात को marginal cost क्या है, addition to total cost, तो पहले 0 output था, total cost 12 थी, जैसे ही one more unit, यह लिखा न, when one more unit of output produce, जैसे ही हमने एक unit output produce किया, 0 से 1 पर आए, तो total cost में एडिशन हो जाएगा, तो addition to total cost, total cost में एडिशन हो जाएगा, अब जितना एडिशन हुआ हो marginal cost, जितना एडिशन हुआ छे का, यहाँ पर देखो, जैसे ही हम एक से दो पर गए, यहाँ पर भी कितना एडिशन हो रहा है, देखो 18, 22 करोगे तो 4 का एडिशन है, यहाँ पर फिर जाओगे तो आपको कितना एडिशन हो रहा है, 5 का एडिशन हो रहा है, यहां पर फिर जाओगा कितना एडिशन हो रहा है 9 का एडिशन हो रहा है यहां पर फिर जाओगा कितना एडिशन आपको देखने को मिल रहा है 47 में से जाओगा 3610 11 ठीक है यह values आपको निकल के आती है इतना आपको एडिशन आपको देखने को मिल रहा है ठिक तो यह जो हमारी निकल क्या है क्यों definitions के according हम चल रहे हैं क्या बोला कि जब हम एक unit output बढ़ाते हैं तो हमारी total cost के अंदर भी add होता है तो 0 से total cost 12 थी जैसे एक unit हमने बढ़ाया total cost बढ़के कितनी हो गई 18 कितने से बड़ी 6 से तो जो जितने से बड़ी वह हमारी marginal cost होती है ठीक है जितना change आया जितना change आया वो marginal cost होती है तो marginal cost का formula हम ऐसा भी लख सकते हैं क्या लिख सकते हैं change in total cost upon में change in output ठीक है इससे और समझ में आ जागा देखो चेंज इन आउपूट पहले जीरो था आउपूट टोटल कास्ट बारा थी कोई चेंज हुआ नहीं चेंज हुआ डेस लगा दिया फिर देखो यहाँ पर आउपूट में कितने का चेंज हुआ एक का जीरो से एक पर पहुझ गए और इसमें कितना चेंज हुआ छे का चेंज हुआ फर्मूला रख दो तो यहां से यहां पर जाने पर कितना है, चार का चेंज आया है, तो चार बटे एक करोगे, तो भी क्या आएगा चार, इस तरीके से हमारी marginal cost की value निकल के आई है, समझे माया यह वाला फर्मूला है, change in total cost upon change in output, इस फर्मूले को इसा भी लिखा जाता है, change in total cost upon change in output, ठीक है, इ portion यहीं से बनता है, इसका graph बनाने से पहले चीज़े बता देता हूँ, मैंने क्या बोला, change in total cost को change in variable cost भी बोल देते हैं, तो मैं यहां पर बताना चार रहा हूँ कि, कि marginal cost जो होती है, वो independent, independent to fixed cost, fixed cost से independent होती है, fixed cost से independent होती है, क्यों, fixed cost से यह independent होती है, marginal cost, तो fixed cost क्या होती है, marginal cost के case में, marginal cost के case में, fixed cost जो है, वो क्या होती है, fixed cost जो होती है, वो 0 हो जाती है, marginal cost के case में, fixed cost क्या होती है, 0 हो जाती है, ठीक है, तो यहां पर total cost क्या होता है, total cost बराबर, fixed cost प्लस variable cost होता है, जब fixed cost 0 हो गई, तो total cost बराबर variable cost हो इसलिए फार्मले में हम total cost लिखें या total variable cost लिखें बराबर है ठीक है समझ में आ गया तो marginal cost के case में marginal cost जो होती है वो independent होती है fix cost से मतलब marginal cost के case में fix cost 0 हो जाती है कैसे हो जाती है समझो मैं इसको थोड़ा सा table core बढ़ा लेता हूँ यहाँ ठीक है मैंने क्यू लिखा यहाँ पर 1 2 3 4 & 5 यहाँ पर लिख देता हूँ fix cost fix cost कितनी थी हमारी बारा ठीक है variable को कितनी थी 0 6 10 15 और चोईस ठीक है 10 15 चोईस कितनी होई 1 2 3 4 5 sorry एक mistake है 0 1 2 3 4 और पांच 12 12 और बारा चोईस और पेंटिस ठीक है समझ गए होगा अब यहाँ पर देखो मैंने क्या बोला marginal cost के case में independent होती marginal cost किसे fix cost और marginal cost के case में fix cost 0 हो जाती है तो देखो marginal cost के case में fix cost 0 कैसे हो रही है समझना बात को यहाँ पर हमने क्या बोला कि एक input हमने बढ़ाया तो क्या हो रहा है total cost में भी क्या हो रहा है change आ रहा है लेकिन marginal cost में कोई change आ रहा है marginal cost तो कोई भी change नहीं आ रहा है 12 में से 12 जाएगा तो 0 आएगा ठीक है फिर अगर एक निट हम बढ़ाते हैं तो यहाँ पर 1 का change आ रहा है यहाँ पर 4 का change आ रहा है लेकिन इसमें कोई change आ रहा है यह तो 12 के 12 है मतलब यहाँ पर भी क्या आ रहा है changes 0 आ रहा है तो marginal cost के case में यही बोलता है कि marginal cost के case में independent होती है fixed cost से मतलब marginal cost case में fixed cost 0 हो जाती है तो वही 12 में से 12 जाएगा 0 फिर 12 में से 12 जाएगा 0 जैसे जैसे हम output में एक add कर रहे है तो total cost में change आ रहा है variable में भी change आ रहा है यहाँ आप minus करोगे तो 6 यहाँ minus करोगे तो 4 यहाँ minus करोगे तो आपको मिलेगा 5 यहाँ minus करोगे तो 9 यहाँ minus करोगे तो 11 जितना changes total cost में आ रहा था न यह उत्रह ही चेंजलब कोस्ट से भी आ रहा है वैरेबल कोस्ट से भी आ रहा है इसलिए यह दुनों आपस में वराबर हो जाती है और फिक्स قस्ट जो है वो क्या हो रही है? जिए जीरो हो रही है जियसे एक unit हम बढ़ा रहे है यहाँ पर यहाँ पर भी देखो कितना चिंज जा रहा है 12 का 12 ही है, 12 का 12 ही है, minus 4 के तो 0 आएगा तो marginal cost के case में जो है fixed cost क्या हो जाती है, 0 जाती है मतलब marginal cost independent होती है fixed cost से, यह दोनों most important है याद रखना तो याद रखना marginal cost क्या होती है marginal cost जो होती है, marginal cost जो होती है गोल सकते है, marginal cost based only variable cost ठीक है marginal cost जो होती है, केवल variable cost पर based होती है इसलिए मैं total variable cost लिखो या total cost लिखो एक ही बात है formula ये भी सही है formula ये भी सही है अपका formula ये भी सही है, क्यों? क्योंकि total cost के अंदर fixed cost होती है और fiscal तो 0 हो जाती है, जब fiscal 0 हो जाएगी तो variable cost थी तो बचेगी, ठीक है, अब इसका graph समझ लेते हैं, यह चीजे समझ में आ गई, आपको यहाँ पर कोई confusion तो नहीं है, एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं, marginal cost क्या होता है, हमने बोला कि अगर output में एक unit change करते हैं, तो total cost के इंदर भी change आता है, ठीक है, जैसे हमने 0 से 1 पर आए, तो यहाँ पहले 12 थी, तो 12 से कहा हो गई, 18 हो गई, एक का change हुआ, यहाँ पर 6 का change हुआ, तो जितना change हुआ, वह हमारा marginal cost होती है, ठीक है, फार्मले से निकालना चाहो, तो निकाल लो, change in total cost बटे change in output, या change in total variable cost बट करोगे तो कितना जाएगा, 6, variable cost से भी निकाल सकते हो, ठीक है, फार्मले से भी निकाल सकते हो, जो definition है, definition से भी निकाल सकते हो, और यहाँ पर हमने बोला कि fixed cost जो होती है, वो zero हो जाती है, किस case में, marginal cost की case में, marginal cost जो है independent होती है, fixed cost के साथ, ठीक है, तो यह important points है, अब इसका थोड़ा सा graph हम देख लेते हैं, ठीक है, इसका graph हम देख लेते हैं, ग्राफ क्या बोलता है इसका, ठीक है, यह हमारा वही output, 0, 1, 2, 3, 4, and 5, यहां आ जाएगा हमारा marginal cost, marginal cost देखो कितना है, कहां पर जाएगी, 11 last है, तो आप ले सकते हो, 3 के reference में, 3, 6, 9, और 12, अब देखो 0 था, 0 के साथ तो 0 ही हो गया, marginal cost कुछ नहीं होगी, जैसे एक unit बढ़ा है, marginal cost क्या हो गई, 6, जैसे एक unit बढ़ा है, marginal cost कितनी हो गई, यहां पर 6 हो गई, ठीक है, फिर कितनी हो जाएगी, 4, तो यह 4 हो गई, फिर कितनी हो गई, 5, तो यह हो गई, आपकी 5, फिर कितनी हो ग देखना यह माजिनल कास्ट का कर्व जो है और अपना ये वाला कर्व है किसका टोटल कास्ट का कर्व टोटल कास्ट का कर्व है तोनों रेसी प्रोकॉल है इसको देखो यह यहां से यहां तक आ रहा है और इसको देखो यह यहां से यहां तक जा रहा है और टोटल कास्ट का कर तोटल कास्ट का कर्व देखो कैसा है, तोटल कास्ट का कर्व कुछ इस तरीके से हैं, यहां से लेके यहां आ रहा है, ठीक है, यहां से लेके आ रहा है, तो अपोजिट कर्व बन रहा है, अगर इसको मैं सब उल्टा कर दू, तो वो एवरेज टोटल कास्ट का कर्व बन to marginal cost ठीक है marginal cost बोलू या marginal physical product बोलू बाते की ठीक है जब physical quantity में measure करते हैं तो उसको marginal physical product बोल देते हैं तो यहाँ पर देखो average total cost का करव जो है और एसी प्रोकल है अब जस्ट उल्टा है ठीक है तो marginal cost क्या है या I think आपको समझ में आ गया होगा अब हमें relation देखना है इसके अंदर में जो है exam में questions कांसे बनते relations है तो यह यहाँ पर कुछ points से हमने लिखे है marginal cost इंडिपेंडेंट होती fixed cost मतलब marginal cost जो है marginal cost के case में physical cost 0 हो जाती है marginal cost के variable cost पर बेस्ट होती है और average total cost का जो करव है वो reciprocal होता है किसके marginal cost के जस्ट इसका opposite हमें दिख रहा है अब हमें क्या करना है relations देखना है हमें relation किसके किसमें बीच में देखना है हमें देखना है यहाँ यहाँ पर relationship between average total cost and marginal cost ठीक है average total cost और marginal cost के बीच में हमें क्या देखना है यहाँ पर relation देखना है average total cost और marginal cost के बीच में relation हमें यहाँ पर देखना है clear है average total cost और marginal cost के बीच में हमें यहाँ पर relation देखना है अब देखो average total cost क्या होती है और marginal cost क्या होती है पहले इनका हमें क्या देखना है यहाँ पर हम ले लेंगे क्या एक schedule जो उपर हमने लिया था average total cost क्या होती है marginal cost क्या होती है दोनों का schedule ले लेंगे ठीक है, यहाँ पर output हमारा क्या था, 0, 1, 2, 3, 4, 5 क्यों ले रहे हैं, क्योंकि graph बनाएंगे, तभी तो हम relation बता पाईएं अब average total cost कितनी थी, देखो, average total cost यहाँ पर दी है क्या नहीं दी है, यहाँ पर दी है, यह, average total cost इतनी है, 18, 11, 99, 49 ठीक है, कितनी है, यह खाली, 18, sorry, 10, 18, 11, 9, 9, 9, 40 यह थी average cost, marginal cost कितनी निकल के आई थी, देखो पीछे, marginal cost कितनी थी, 6, 4, 5, 9, 11 6, 4, 5, 9, 11, कितनी थी, 6, 4, 5, 9, 11, यह थी marginal cost अब यहाँ पर हमें relation देखना है, ठीक है, relation देखना है, तो पहले हम क्या बना लेती है, इसका graph बहुती conceptual part है, बहुती logical part है बच्चो, एक बार अगर नहीं समझ में आया है, तो वीडियो धियान से देखना करके देखना, बना के देखना, data कुछ अलग लेके देखना, बना के देखना, करके देखना, चीजे समझ में आईगी, ठीक है अब देखो यहाँ पर हो क्या रहा है, यह हमरा output ले लेते हैं, यहाँ पर 0, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, यहाँ पर हम ले लेंगे क्या अपनी total cost and marginal cost दोनों है, यहाँ पर तो ठीक है, total cost and marginal cost दोनों है यहाँ पर, total cost और marginal cost दोनों हम ले रहे हैं यहाँ तो कितनी value है, लगबख 18 और 11 है तो highest जाना 18 पर तो 4 की ले सकते हैं, 4, 8, 12, 16, 18 यह मंन से क्यों ले रहा हूं मैं क्योंकि highest value 18 जा रही है इसमें highest value 11 इसमें 18 है तो हमें 18 तक पोच्छना पढ़ेगा तो अब मैं एक दो तीन चार पांचे 18 लोगा तो बहुत उपर तक जाएगा इसलिए हम frequency अपने हिसाब से माल लेते हैं दो-चार के फांचे फ़र में मुल्टिपल के फांचे फांचे कर लेते हैं के यैवरेज को ठीक है चलिए अब यहां पर समझ आए हो क्या रहा है लंबा होगा क्यूंकि एक ही लेक्टीर म में पुरा कभरकर वारा हूं पर देखो 17 कर नाौ पर Все तो एक पर हमारा क्या हो जाएगा यहां पर अठारा ठीक है दो पर कितना है ग्यारा दो पर आजाओ यह दो पर है यहां पर ग्यारा तीन पर कितना है नो तो यह तीन पर आजाओ आप नो चार पर कितना है चार पर भी नो ठीक है पांच पर कितना है नो चालिस पांच पर आज 14ट तो इसका ग्राब क्या बना हमारा पुछ इस तरीके से ठिक यह हमाराकर बना मैंने बुद्राना दूनों पॉजिक दैरेक्षिन में बनेंगि इसका देखो एक पर कितना है 6 यहां पर 6 का है ठीक हैरे किर अब चेँ ठीक है, एक पे है छे, इसका उल्टा बनेगा, दो पे कितना है चार, दो पे है ये चार, तीन पे कितना है पाँच, ये तीन पे आजवाओ, यहां पे पाँच, ठीक है, तीन पे आगए वपान वपाइस, पाँच, चार पे कितना है नो, चार पे हम आ गई हैं, चार पे कितना तो इसका कर्व जो है उसके just opposite reciprocal होता है यह तिक ऐसा बनता है और इसको हम और आगे ले जाते हैं यह और आगे जाएगा इस तरीके से तिक तो यह हमारा average total cost का कर्वा है और यह हमारा marginal cost का कर्वा है तिक थोड़ा समय और इसको सही कर देता हूँ समझना माद को यहां जाएगा ठीक है हम बना रहे हैं बना तो रहे हैं ठीक है पर यह इस तरीके से जाएगा ठीक है थोड़ा बहुत आगे पीचे हो सकता है कोई दिक्कत नहीं बट चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए कराब यह इस तरीके से जारा तो यह average total cost है और यह marginal cost है ठीक अब समझना हो दोनों बिल्कुल reciprocal है उल्टा कर देंगे तो वैसा बन जाएगा ठीक अब यहां पर समझना हो क्या रहा है हमें relation देखना है तो मैं relation short में आपको यहीं बताने वाला हूं ठीक है हो रहा है फिर increase हो रहा है कब यहां पर चीज़े वह ही हमें निकालनी है थोड़ा सा इसको में classify कर देता हूं यह अब देखो तीन चीज़ें यहां पर बन के आईगी एक कोर में column यहां पर बना लो ताकि आपको आसानी होगी मैं relation यहां भी लिख देता हूं ठीक है यह relation समझन यहां से देखना है कहां तक यहां से यहां तक यहां से यहां तक देखो आप यहां से यहां तक क्या हो रहा है आउट्पूट इंक्रीज हो रहा है ठीक है यहां से यहां तक क्या हो रहा है यहां वापीस क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है तो इसको हमें देखना ही नहीं ह हो रही है तो relation निकल के आएगा यहां से यहां तक में ठीक है यहां से यहां तक में average total cost decrease हो रही है और relation के निकल के आ रहा है marginal cost less रहा है हम यहां पर total average कास्ट के देखो output increase हो रहा है ठीक है डेंवरेज fix कोस्ट क्या होरी है decrease होरी है इस situation میں क्या हो रहा है पैली situation में कि marginal cost less- ration होरी है average cost के यहां पे देखो ग्राप में देखो यह output हमारा इंक्रीज हो रहा है यहां से लेके यहां से लेके यहां क्या हो रहा है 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 यहां से लेके यहां क्य तरफ पारा है नीचे की तरफ पारा ये डिस्तो रियो और यह भी क्या हो रहा है यहाजी जो यॉह पहन रहरा है कि अ डिओंपर इस haul यह प्लींगे प्ट इनकल्य ट्रेंड में है श्रचान आफ बास हो रहा है एवरेचित की。 हो रहा है और marginal cost क्या है पहले डिक्रीज हो रहा है फिर इंक्रीज हो रहा है तो यह दोनों चीज़ें यह यहां से यहां तक डिक्रीज हो रहा है और इसके बाद फिर यह इंक्रीज हो पहला है ना ग्राफ ही नीचे आ रहा है यह उपर है यह ग्राफ नीचे आ माजिनल कौस्ट का ग्राफ नीचे और मतलब आपको समझ में आ रहा है कि marginal cost क्या है decrease average cost के और यहां पिसमें भी आपको समझ में आ रहा है आउट्पूट इंग्रीज हो रहा है लेकिन marginal cost किसे average cost कम है यह 18 यह 6 11 यह 4 यह 9 5 यह वनलब इससे कम है ठीक है तो पहला relation यह बोल रहा है दूसरा relation क्या बोल रहा है दूसरे relation में भी क्या हो रहा है आउट्पूट इंक्रीज हो रहा है ठीक है आउट्पूट इंक्रीज हो रहा है average total cost देखो यहां पर average total cost यहाँ पर constant हो गई average total cost यहाँ पर constant हो गई average fixed cost जो है वो क्या हो गई यहाँ पर constant relation क्या निकल रहा marginal cost बराबर हो गई average cost के ठीक है marginal cost average cost के बराबर क्यों हो गई क्योंकि इस point पर यह एक दूसरे को intersect कर रहा है ठीक है तो यहाँ पर average cost देखो 9 थी और फिर 9 हो गई मतलब constant हो गई average cost क्या हो गई constant हो गई तो output बढ़ रहा है output देखो भी बढ़ रहा थोड़ दिजोन बढ़ रहा है average cost क्या हो गई constant हो गई यहाँ पर ठीक है constant हो गई और यहाँ पर क्या हो रहा दोनों एक दूसरे को काट रहा है मतलब mc बराबर हो गया ac ठीक है मतलब यहाँ पर क्या हो रहा इस point में mc intersect with ac mc जो है ac से यहाँ पर क्या कर रहा है intersect कर रहा है दोनों एक दूसरे को काट रहा है तो जिस point पर एक दूसरे को काट रहे हैं वहाँ पर यह दोनों बराबर हो जाएंगे यहाँ पर जो यह condition निकल के आ रही यह यहाँ पर बराबर है ठीक है तिसरी conditions देखो तिसरी conditions को यहाँ लिख देता हूँ condition number 3 तिसरी conditions क्या बोल रही है अब देखो यहाँ पर MC का करव उपर चला गया इसका करव नीचे आ गया यहाँ पर भी देखो तिसरी यहाँ पर क्या हो रहा है यह MC बराबर AC यहाँ लिख दिया यहाँ पर देखो अब यह जो है average cost 9 से क्या हो गई 940 यह बढ़ गया यह वापिस बढ़ा और यह भी क्या हो गया यह भी यहाँ पर बढ़ा यह भी increase हो रहा है 9 से 11 दोनों increase हो रहे दोनों उपर की तरफ जा रहे दोनों increase हो रहे increase तो दोनों हो रहे ठीक है increase तो दोरों हो रहे पर यहाँ देखो costs भी increase हो रही है ठीक है Marginal Cost increase हो रही है faster rates है याद रखना faster rates से increase हो रही है देखो यह 9 सीह सीथे 11 पे सल आजब गया और 9 से 970 पे गया यहाँ पर कितना increase हुआ सी 040 increase हुआ और यहाँ पर दो का increase हुआ ठीक है Marginal Cost जो increase हो रही ए constant rates है थर्ड कंदिशन में marginal cost greater than है यहां पर marginal cost जो है आपकी greater than हो जाएगी average cost के जब greater than भी है यह 9 है और यहां 11 है यहां दोनों बराबर है यहां देखो इधर ज्यादा इधर कम है तो यहां numerical से भी आपको चीजे समझ में आ रही है graph से भी समझ में आ रही है यहां फे graph ऊपर था average cost का यहां marginal cost का नीचे था यहां दोनों काश्च एक दूसरे को cross कर रहे थे तो बराबर हो गई थी यहां पर marginal cost के कर वाब ऊपर हो गया average cost को नीचे हो गया मतलब marginal cost यहां पर ज्यादा होगा average cost दोनों increase हो रहे लेकिन marginal cost ज्यादा rate से increase हो रहा average total cost कम rate से increase हो रहा तो यह relation था average total cost और marginal cost के अंदर ठीक है नहीं समझ में आया तो फिर से वीडियो को rewind करके देख लेना चीज़े अच्छे से समझ में आगी एक ही जग मैंने बता दी है तीन relation important है याद रखना output बढ़ेगा average cost घटेगी तो यहाँ पर क्या होगा marginal cost कम रहेगा average cost से फिर output बढ़ेगा average fiscal constant हो गई तो marginal cost और average cost दोनों बराबर हो जाएगी क्यों क्योंकि दोनों एक दुसरे को intersect कर रहे हैं तिसरे में क्या हो गया आपको समझ में आ गई होगी तो बच्चों अब जो हम relation लेखने वाले हैं हूँ क्या है relation between average variable cost and marginal cost इसका जो relation है यह जो relation है average variable cost और marginal cost यह same as किसके तरह आएगा same इसकी तरह average cost और marginal cost की तरह आएगा इसका graph भी कुछ इसी तरीके से बनेगा जो relation हमने लिखा वो भी डिक्टो से ही रहेगा ऐसा क्यों होता है इसमें ऐसा इसलिए होता है कि हमने पढ़ा है कि जो average cost होती है वो average fixed cost प्लस average variable cost से मिलकर बनी होती है तो यहाँ पे जो average fixed cost होती है यह तो क्या होती है fixed होती है ठिक मतलब average cost में जो changes आएगा जो change आएगा वो किसकी वज़ेस आएगा average variable की cost की वज़ेसे और मालों यहाँ पे एक का changes आया तो वो एक का changes एथी में आएगा वो एक का ही changes आएगा वो किसकी वज़ेस आएगा average variable cost की वज़ेसे ही changes आएगा तो यहाँ जितना change आएगा उतना change यहाँ आएगा क्योंकि यह तो fix है अगर मालों मैंने लिख दिया यहाँ पर one यहाँ यहाँ पर one ठीक है और यहाँ पर variable का two तो यहां पे जो ratio देखो, यह एक से बढ़ रहा है, तो यहां से भी एक से बढ़ रहा है, इसलिए इसका जो graph है और जो relation है, average variable cost और marginal cost का, वो dicto किसकी तरह आएगा, same average cost और marginal cost का जो हमारा जो curve है और जो relation है same उसी की तरह आने वाला है, ठीके, इसको भी हम करके देखते हैं पूरा, ठीके, इसको भी पूरा हम करके देखेंगे, पूरा आपका numerical लेके देखेंगे, ठीके, तो यह graph कैसा होगा, मैं यह लिख देता हूँ, same as, same as, average cost and marginal cost, ठीके, कैसा होगा, same as average cost and marginal cost जो इस पीछे हमने पढ़ा, तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, output, output के बास यहाँ पर हमने लेना होगा, average variable cost, ठीके, उसके बास हम लेंगे, यहाँ पर marginal cost, clear है, average variable, यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारा 0, 1, 2, 3, 4, and 5, same way value लेगी, output जो सब के लिए था, average पाँच, ठीके, यह हो जाएगा, 6, 5, 5, 6, और 7, यह थी average variable cost, तीछे आप देखना, इसके पहले हमने पढ़ा था, उसमें average variable cost यही थी, ठीके, marginal cost क्या थी, जो अभी हम देखो marginal cost क्या थी तो, 6, 4, 5, 9, 11, यह marginal cost थी, 6, 4, 5, 9, 11, यह marginal cost थी, clear है, अब यहाँ पे जो relations है, वैसा ही है, देखो, frame कैसा है, कि यहाँ पे यह बढ़ रहा है, यह बढ़ रहा है, यह भी बढ़ रहा है, यह बढ़ रहा है, यह भी बढ़ रहा है, मतलब यहाँ पे क्या है, यह जादा है, यह तो बराबर है, लेकिन यह चार और 5 यह जादा है मतलब यहां पे जो हम देखेंगे क्या average इस वाले पॉइंट-पे average variable cost जो हे हमारा जाधा होगा marginal cost से यहां पर ज्यादा है इस वाले point पे देख सकते हो आप starting point पे नहीं देखना है ये वाला point तो मैं धूए धृवरेज हमारा क्या Average Variable Cost, Marginal Cost से ज्यादा है, यहाँ पर आप देखो गए पिते क्या हो जायगा, Average Variable Cost, बराबर हो गया, Marginal Cost से, यह तो starting point है, यहाँ पर बराबर नहीं देखना है, यह तो starting point है, क्योंकि एक ही input है, तो यहाँ रेलेशन नहीं stoke कर सकते, यहाँ पर भी 6 है, यहाँ तो तीसरे आम पर जाकर भरहे précis है उसके बाद देख हो यहां पर यहां पर क्या है यह 6 है जाएगा क्योंकि यहाद धेको से में रहे है पहले वाले में अजीनल कोस्त बड़ा था पिर यह बराबर हो गया फिर Jackie पेले वाले में marginal cost छोटा था, फिर बराबर था, फिर marginal cost बढ़ा हो गया, यहां पे देखो यहां 6-7 बढ़ा है, 9-11 बढ़ा है, यहां पर marginal cost यहां पर भी faster rate से बढ़ रहा है, clear है, चलो graph देखते हैं अब इसका, graph भी same वैसा ही बनेगा, clear है, यह x-axis और y-axis ज्यादा कुछ difference नहीं इसमें, बस यहां पर starting point जो आपको दिख रहा है वो same है, तो यह 0, 1, 2, 3, 4 and 5, यहां पर highest 11 है, 3, 6, 9 और 12, clear है, 3, 9 और 12, अब हम यहां पर बनाएंगे graph इसका, देखो, same ऐसा ही बनेगा, बस इनका जो है starting point में काफी difference है, इनका starting point joint रहेगा, क्योंकि यहां पर 12 हट तो 6, fixed cost यहां पर हट जाएगी, fixed cost हट जाएगी, तो यह point मिल जाएगे, तो यहां पर जो है पहला, यह 6 से start हो रहा है, यह 6 से, second 5 तो second 5 यहां आ जाएगा, इसके just नीचे, third भी 5 है, third यहां आ जाएगा, ठीक है, fourth 6 है, थोड़ा से उपर हो जाएगा वापिस, और यह 7 है, तो यह 7 ही आ जाएगा, तो इसका ग्राफ बुचा रहा है कि इस तरीके से जा रहा है यह, ठीक है, इसका average variable cost का, अब marginal cost का देखो यहां पर, एक का कितना होगा, 6, एक का कितना होगा, 6, तो एक का 6 मतलब यह यहां से शुरू होगा, इसी point से, इसी point से शुरू होगा, दो का क्या हैगा, 4, 2 का 4 मतलब यह यह नीचे आ जाएगा, यह नीचे आ जाएगा, 3 का जाएगा, 5, 3 का 5 का जाएगा, यह 3 का 5 यही पर था, यह 5 यह वापे जूड़ गया, intersect हो रहा है, 4 का 9 आ जाएगा, अब 4 का सीधे 9 यहां पोच जाएगा, ठीक है, 5 का 11, 5 का 11 मतलब यह निकल जाएगा, कुछ इस तरीके से, ठीक है, फिर से करते हैं, यह, ठीक है, इस तरीके से इसका अग्राब बनेगा, जो कुछ इस तरीके से, ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा अंतर इसमें बखी relation से में वेसा ही निकल के आ रहा है यहां पे, same as, बस यहां पर यह दो point से शुर इस तरीके से, ठीक, देख लेना थोड़ा है, अब यहां पर देखो, यहां पर इसके relation अगर हम लिखें, first relation देखो क्या हो रहा है, first relation क्या हो रहा है, यहां पर पहली देखें तो average variable cost greater than है, marginal cost के, यहां पर, इसकी बात कर रहा हूँ है, इस वाले पर, ठीक है, इस वाले पर, यहां पर average variable cost greater than है, marginal cost पर, तो average variable cost greater than है, यहां पर तो हो क्या रहा है, average variable cost greater than है, यहां पर, यहां पर देखो, average variable cost भी decrease हो रहा है, marginal cost भी decrease हो रहा है, average variable cost भी decrease हो रहा है, marginal variable cost भी decrease हो रहा है, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, ऐसी condition में, average variable cost ज़्यादा है, marginal cost से, तो average variable cost fall with output increase ठीक है क्या है यहाँ पर output है output के increase होने से average variable cost कम हो रहा है देखो 6 से 5 हो गया कम हो रहा है ठीक second statement हम लिखेंगे second statement भी same लिखेंगे क्या यहाँ पर average variable cost बराबर हो रहा है marginal cost यहाँ पर इस point पर तो यहाँ पर average variable cost marginal cost पर बराबर हो रहा है कब यहां पर average variable cost and marginal cost intersect हो रहे हैं intersect to each other ठीक है एक दूसरे को काट रहे हैं उस point पर average variable cost and marginal cost बराबर हो रहे हैं जिस point पर दूसरे को काट रहे हैं यहां पर काट नहीं रहे थे यह चीछ समझ में आई आई आपको कि यहाँ पे यहाँ पे बीचे हैं, यहाँ पे बीचे आपके दिमागे को कुश्च ना रहा है, यहाँ पे तो बराबर है, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे इस्टार्ट हो रहे हैं, एक दूसरे को काट नहीं रहे थे, लेकिन यहाँ पे एक दूसरे को काट रहे हैं, काट रहे ह अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि marginal cost है देखो यह एक से बढ़ रहा है और यह दो से बढ़ रहा है मतलब marginal cost increases faster rate than average variable cost अब मुझे बताएए इसका जो relation है वो same है इसके जैसे ही आ रहा है कोई changes नहीं है ग्राप यहाँ पर जो है starting point में जो है एक पॉइंट से start हो रहा है बाकी same relation बन रहा है उसका जैसा और mc का था खिलिए है यह हमने पढ़ा अब उसके बाद जो हम एक relation यहाँ पर देखने वाले है कौन सा relation between total cost and marginal cost total cost और marginal cost के बीच में क्या relation है देखो total cost और marginal cost के बारे में हमने पढ़ा था यह हमने table देखी थी total cost हमने निकाला हुआ है marginal cost निकाला हुआ है इन दोनों के बीच में relation क्या है तो इन दोनों का relation में यही बना देता हूँ आपको ठीक है total cost और marginal cost के बीच में relation total cost and marginal cost के बीच में क्या relation है यह relation हमें देखना है total cost और marginal cost के बीच में relation तो graph बना रहेंगे graph अलग-अलग इसका बनेगा ठीक है total cost का graph में यह बना देता हूं total cost का graph बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा यह यह total cost का graph है और यह marginal cost का graph जो हमने पढ़ा क्या यह है तो जिस बिंदू पर अब यह इसको यह data रखके भी आप बना सकते हो ठीक है data रखके बनाओगे तब भी इसा बनेगा इस point पर जो है यह total cost सबसे minimum है और यहाँ पर इस point पर marginal cost minimum है तो यह जो point है बस यह relation हमको निकालना रहता है तो यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर क्या हो रहा है पैस सिलिशन क्या हो रहा है कि जब total cost increase हो रहा है decreasing rate से जब total cost increase हो रहा है decreasing rate से यह यहाँ पर यह यलो बना दिया जब total cost increase हो रहा है decreasing rate पर तब क्या होता है marginal cost decline होता है ठीक है इस catch में marginal cost यह decline हो रहा है, यह कम हो रहा है, ठीक, और जहां पर, जहां पर जो है, total cost stop decreasing, जहां total cost increase and stop decreasing, मतलब increase तो हो रहा है, जिस point पर यह decrease होना बंद हो रहा है, उस point पर marginal cost क्या होता है, minimum होता है, उस point पर marginal cost minimum होता है, इस point पर जो है marginal cost minimum होता है, उसके बाद जो होता है, क्या हमारा, उसके बाद number 3 यहां आता है, total cost increases at increasing rate, तो यहां पर क्या हो जाए, marginal cost also increases, marginal cost भी increase होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद इस point के बाद total cost increase हो रहा है, marginal cost भी increase हो रहा है, बस यह relation देख यह data रखके भी बनाओगे, graph तो इसा ही बनेगा, total cost increase हो रहा है decreasing rate से, यह total cost increase हो रहा है, लेकिन decreasing rate से हो रहा है, तब marginal cost भी decrease हो रहा है, जहाँ पर total cost increase हो रहा है और stop कर दिये उसने decrease होना, मतलब यहाँ पर total cost increase हो रहा है, लेकिन यहाँ पर decrease होना stop हो गया है, उस point पर marginal cost minimum हो जा पर जो है different type of cast की. जिसे हम पढ़ते उसमें कि cast A1 क्या होता है, cast A2 क्या होता है, cast B क्या होता है, cost C क्या होता है, यह हमें देखना है. कि मानलों एक farmer है, वो farmer जो है start करता है farming, मतलब cost of cultivation की यह आपर बात हो रही है, कि cost of cultivation कैसे निकालेंगे? cost of cultivation कैसे निकालेंगे ठीक है cost of cultivation कैसे निकालते है तो cost of cultivation होता क्या है तो farmer जब start करता है field preparation से लेके harvesting तक जो cost उसकी आती है जो cost उसकी आती है उसको cost of cultivation केते है मतलब summation of cost at the point of field preparation to harvesting जितनी भी cost उसके आईगी वो सारी क्या होगी अब इसमें होता क्या है? इसमें सबसे पहले ही आती है cost A1. कुछ गुप में सिर्फ A लिखा हुआ मिलेगा, कुछ गुप में A1 लिखा हुआ मिलेगा, हम यह पढ़ेंगे cost A1. कुछ गुप में टोटल 16 आइटमस आते हैं, क्या आते हैं? 16 आइटमस क्या क्या है, यह हमें देखना है, देखो, 15 आइटमस में सबसे पहला आता है, value of, क्या जाएगा, value of higher labor, ठीक है? value of higher labor ये permanent भी हो सकते है, casual भी हो सकते है ठीक है, याद रखना ये permanent भी हो सकते है और casual भी हो सकते है casual मतलब कि कभी-कभी हम काम पर बलाते है permanent मतलब जो monthly basis पर पूरे साल हमारे यां काम करते है, तो दो तरीके higher labor होते है, एक ये जब हमें जरूरत पड़ी higher block ठीक है value of higher block ठीक है value of higher block ये होगी value of higher block और नमबर तीन आ था value of on block value of on block value of on block आ जाएगा value of on block मतलब जो हमने जो हमारे बुलोक मतलब समस्चन और बुलोक मतलब हमारे जो बेल value of on block जो हम खेटकी करने के लिए जो बेल वगएरा यूज करते हैं अब बुलोक और बेल में difference है animal husbandry में पढ़ते हैं बेल वो जो हम breeding के लिए यूज करते हैं और बुलोक वो जो हम फिल्ड के लिए यूज करते हैं और जो फिल्ड के लिए जिस बेल का यूज करते हैं इसको हम बुलोक बोलते हैं क्यों बोलते हैं कि उसका बधिया कर दिया जाता है और उसकी पूरी energy है में यूज़ होती है और जो बेल होता है जिसका हम ब्रीडिंग में यूज़ करते हैं में यूज़ करते हैं वो जो है उसी परपस के लिए यूज़ किया जाते इसको बेल बोलते हैं वो अनकास्टेट होता है और यह जो है कास्टेट होता है इसका बजिया किया गया होता है इ यह हो गया, machinery, higher machinery, higher, higher machinery, ठीक है, और value of on machinery, higher की अगर उसने भाड़े पर लाया है, कोई टेक्टर या machine कुछ, या खुद के machinery यूज की है, तो वो हो जाएगा, 5 के बाद number 6 पे आते हैं, number 6 पे आजाएगा, value of seed, seed की value, चाहे वो on seed हो या purchase हो, ठीक है, on seed या purchase हो, या खुद का seed भी उसका सकता है, farm का seed, या फिर purchase करके लाया हो, ठीक है, purchase seed हो, ठीक, number 7 की बात करें, तो यहाँ value of आजाएगा, fertilizer, fertilizer वो अपने farm पर यूज करता है, तो उसकी क of manure, manure मतलब, खाद आजाएगा, चाहे वो on, खुद का हो, farm का हो, या purchase किया हो, ठीक है, क्योंकि farm पे अगर उसने पसू रख रखें, तो खुद का भी हो सकता है, और उसको एक्टा आप सकता है, तो वो कहीं से purchase भी कर सकता है, FIM वगर आता है, इसमें fertilizer, DAP, URIA, यह तो आजाएगा, और क्या सकता है, कैनल वाटर चार्च, नहरों का अगर चार्च यह तो वो आजाएगा, ठीक है, यहाँ पर क्या आजाएगा, और कैनल वाटर चार्च के बाद आजाएगा, depreciation, depreciation of farm, farm resources या farm building, depreciation of farm implement, depreciation of farm implement, मतलब जो machinery, जो implement है, उसके पास, उसका depreciation, depreciation का मतलब समझते हो, उसके, मतलब जो है, loss हो, हास होना, हास होना, मतलब है, जैसे मालो, यह बोर्ट मैंने खरीदा, ठीक है, यह मालो मैंने बोर्ट जो है, दोलाग रुपे का खरीदा, अब मैं इसको बेच हूँगा, त तो अगर मैं नहीं भी यूज़ करता, तब भी ये cost आती, ये cost तब भी आती, क्योंकि ये fixed cost के अंदर आता है, अगर मैं इसका यूज़ करता ये नहीं करता, तो भी इसकी cost आनी थी, उसको बोलते depreciation, मतलब कि मैंने खरीदा तो इसको दो लाग रुपे में लेकिन अब मैं बेचुँगा तो मुझे दो लाग नहीं मिलेगी, क्योंकि इसका जो depreciation है वो कर जागा, अनुमाम जो है एक साल का 10% depreciation माना जाता है, तो यही depreciation होता, जो farm implement है उसके पास, तो वो अगर साल पर खेती करने के लिए use कर रहा है, नहीं भी कर रहा है, पर उसका loss तो हो रहा है ना उसकी कीमत तो कम हो रही है, तो वो भी जूटता है इसके अंदर, फिर क्या आता है, depreciation of farm building, farm building का depreciation, irrigation structure का, जो उसने मालों पॉमसेट वगरा लिया है, ठीक है, उसके sprinkler है, उसका चौहा जाएगा, वो भी जूटता है, ठीक है, even cost के अंदर, तेरा में क्या आजाएगा, depreciation of farm building हो गया, irrigation structure हो गया, depreciation of farm improvement हो गया, canal water charges हो गया, canal water charges के बाद और क्या आजाएगा, canal water charges के बाद, यहाँ पर एक चीज़ ओर rate कर सकते हो, इसमें क्या है वो, canal water charges के बाद, यहाँ पर आपका आजाएगा, हाँ, जो आपने land revenues वगरा हैं आपके, ठीक है, land के revenues है, seas है, taxes है, है ना, मतलब, यहाँ पर और क्या आजाएगा, जो है, land आपने ले रखी है, land का revenue आजाएगा, land का revenue आजाएगा, taxes मतलब उपकर हो गया, and other taxes, other taxes, यहाँ आजाएगा, ठीक है, तो depreciation हो गया, farm building हो गया, irrigation structure हो गया, land revenues हो गया, seas हो गया, other taxes हो गया, अब यहाँ पर आपका क्या आजाएगा, इसमें आपका आजाएगा, कुछ हमने एक पी जोड़ी है, उपर manure हो गया, fertilizer, insecticide हो ला, तो यहाँ पर आजाएगा, value of insecticide and fungicide, insecticide और fungicide की values भी इसके अंदर आजाएगी, अब दो चीज़ और बचिए है, 15 और 16, और क्या हो सकता है, value 15 और 16 इसके अंदर, जो हमारे पास कुछ working capitals होते हैं, इसके अंदर क्या होता है, value of working capitals, value of working capitals होते हैं, ठीक है, जो working capitals होते हैं, फाम अबर उनकी values, उनकी values भी यहाँ पर 8 हो जाएगी working capitals की, और number 16 में आजाएगा कुछ, miscellaneous, miscellaneous factors, miscellaneous में क्या आ सकता है, आपकी cost आ सकती है, किसकी rope की, रस्ची की cost, repair की cost आ सकती है, repair of small implement, जो चोटे-चोटे-चोटे implements होते हैं, उनकी cost हो सकती है, ठीक है, यह थी पावड कुछ भी छोटे-बोड़ implements होते हैं, उनकी भी cost आ सकती है, तो cost A1 के अंदर यह सारी आती है, हला कि यह सब रटने वाला काम है, पढ़ने की इसको जरूत समझाने लाए, कुछ नहीं इसमें, तो cost A1 के अंदर क्या सीजाई है, यह मैं, छोटा गर्द है इसको, यह cost A1 के कि इतनी सारी चीज़ है, टोटल 16 आइटम आते हैं, cost A1 के अंदर, ठीक है, यह 16 आइटम जो आते हैं, cost A1 के अंदर आते हैं, ठीक है, अब cost A1 के बाद हम बात करते हैं, यहाँ पर cost A2 की, cost A2 की बात करते हैं, तो cost A2 में क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, cost A1 plus rent paid for leased land ठीक है, जो अगर माननों कोई जमीन आपने मुनाफ़े पर रखी हुई है, या फिर ठेके पर रखी हुई है, lease पर रखी हुई है, तो उसका भी आप क्या करोगे, rent दोगे, land का वाट क्या होता है, rent, उसका भी rent दोगे, तो वो भी cost में जोड़ जाएगा, तो cost A2 के अंदर कितना item हो गए, अब cost A2 के अंदर टोटल हो गए, 16 item क्यों, क्योंकि 16 item तो यह हो गए, और A की हो गया, तो cost A2 में total 17 item हो गए, cost A1, 16 item ते इसमें, और rent, pet, for fees, land, जो जमीन आपने लीच पे ले रखी है, उसकी cost भी जोड़ जाएगी, तो total 17 item हो गए, इसके बाद बात करते ह cost B में क्या आजाएगा, एक तो आजाएगा cost A2 आपका, जिसमें कितना item हो गए, 17 और यहां पे inputted value of on land, यहां क्या हो जाएगा, inputted value of on land, इसका मतलब क्या है यह भी बताऊँगा, इसके अंदर प्लस और होगा क्या, inputted value of on fixed capital, अब यहां पर मुझे दो चीज बताना, यह उपर कहीं नहीं आया ना, यह कहीं नहीं आया, inputted value of on land, inputted value of on fixed land, यहां पर inputted value of on land का मतलब होता है, जैसे, जैसे मैंने बोला अभी, के on labor, ठीक है, on labor, जब हम अपने खुद के लिए पर मतलब होता है, जब अपनी family member क कोई काम करती है, ठीक है, मालो मेरा खेते, मेरा farm है, मैं खुद वहां पर काम कर रहा हूँ, तो क्या मैं उसके लिए कुछ पैसा अपने प्या करूँगा, नहीं करूँगा, लेकिन उसकी जो cost है, उसकी जो value है, वो मैं जोड़ूँगा, ठीक है, मालो, यह farm है, इस farm पर मैं इन independent value of on fixed land, अब यह पर मतलब क्या है, on land, जब on land की बात हो, या on family labour की बात हो, या on higher land की बात हो, इसका मतलब यह होता है, कि अगर मालो यह farm है, इस farm पर फार्मर खुद काम करता है, ठीक है, मालो उसके हैं, चार labour काम कर रहे हैं, और एक farmer खुद काम कर रहा है, पाँच लो तो वो क्या करेगा इस cost में मतलब इस fix cost में या इस online में या जो क्या करेगा वो खुद का भी पैसा 200 रुपए जोड़के रखेगा input rate करके रखेगा कि अगर में काम ना करके अगर मेरी जाल किसी मज़़ूर को रखता तो वो 200 रुपए cost मुझे देना पड़ती ये चीज़े तो अगर उसकी खुद की जमीन है जो लीज लिया है तो रेंड देना पड़ेगा लेकिन अगर उसकी खुद की जमीन है खुद की ज जोड के चल रहा है कि अगर मालो मेरे खुद के पास नहीं होती में बाहर दिलाता तो मुझे पैसा देना पड़ता वो cost यहां पर जूट जाती किसमें भीवन में तो यहां पर total item कितने हो है 19 ठीक है यह 17 और एक यह और एक यह clear है इसके बाद हम बात करते हैं cost c की cost c क्या होता है याद रखना cost b plus यहां जाएगा imputed value of on family labor वही बात हो गई यहां पर कि अगर किसान खुद काम करता है किसान की family में से कोई काम करता तो वो उसके पैसे नहीं देता है ठीक है उसके क्या कोई पैसे देगा नहीं देगा क्योंकि वो उसकी family ही काम कर रही है लेकिन अगर family काम ना करके महाँ पर अगर वो मजदूर रखता तो उसको पैसे देने पड़ते हैं तो उसने वो पैसे जहां पर जोड़ के रखे कि अगर family काम नहीं करती और भारते आ हायर करता तो जो पैसा मेरा लगता वो पैसा उसने जोड़ दिया अब यहाँ पर यह जो कॉस्ट मार्वेस्टिंग तक को पूरा काम । फिल्ड की पेपरेशन से लेके हार्वेस्टिंग तक सारी चीज़े क्या आजाती है अपनी हार्वेस्टिंग तक हार्वेस्टिंग तक हार्वेस्टिंग प्लस यहां मार्केटिंग तक ले लो दो different type के competitions होते हैं market के अंदर जिसको हम perfect, imperfect बोलते हैं दो कि क्या आता है, किसके अंदर type of structure, market structure के अंदर आता है इस तरीके से हम अगले 2-3 लेक्षास में market को अची तरीके से यहाँ पर समझने वाले हैं तो सबसे पहले समझते हैं कि market होता क्या है market जो है, किस भाषा का शब्द है उसका मतलब होता क्या है तो market जो word है बच्चो market जो word है, यह एक Latin word है ठीक है, कौन सा word है Latin word कभी-कभी क्या है न, वो जदा basic questions भी exam में पूछ लिए जाते है, तो market क्यों क्या है एक Latin word है, कौन सा Latin word है तो यह है market us किस भाषा से लिया गया है, तो यह ले गया है market us से, ठीक है, market us इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है, trade बोलो या merchandise बोलो, ठीक है या फिर वो place जहां पर क्या होता है buyer और seller आपस में मिलकर क्या करते हैं, business करते हैं तो market का मतलब क्या हो गया market एक Latin word है जो marketer से लिया गया है और marketer का मतलब क्या होता है trade, merchandise या place where the business conducted वो जगह जहां पर business conduct किया जाता है ठीक है उसको market बोल देते हैं ठीक है अब market होने के लिए क्या चीज़ होनी चाहिए समझना market होने के लिए क्या चीज़ होनी चाहिए market होने के लिए क्या चीज़ होनी चाहिए market होने के लिए पहला तो buyer और seller आपको होना चाहिए या फिर मैं बोल सकता हो component market किसों बोलेंगे एक होता है buyer एक होता है seller ये दोनों होना चाहिए इन दोनों का क्या होगा, आपस में क्या होगा, contact होगा, ये दोनों आपस में मिलेंगे, क्या होगा, contact होगा, ये contact क्यों होगा, किसलिए होगा, ये करना चाहता है, buy, खीक है, ये करना चाहता है, sell किसी चीज़ को, किसको, ये और buy और sell किसको करेंगे, तो commodity को, तो किसी commodity मतलब कोई वस्तू तो किसी commodity को ये sale करना चाहता है ये buy करना चाहता है एक buyer है A और एक seller है B ये seller जो है buyer ये दोनों आपस में क्या करेंगे इनका contact होगा मतलब ये आपस में मिलेंगे क्यों मिलेंगे क्योंकि इसको कुछ चीज खरीद नहीं इसको कुछ बेचनी है तो क्या कोई भी commodity उसके लिए आपस में मिलेंगे तो इस पूरे place को हम क्या बोल देते हैं market बोल देते हैं ठीक है इस पूरे place को हम क्या बोल देते हैं market बोल देते हैं ठीक है इस पूरे place को हम क्या market बोल देते हैं For any particular commodity, किसी भी particular commodity, for buying and selling of any particular commodity, किसी भी particular commodity को buy करने, या खरीदने, या बेचने के purpose से, buyer और seller आपस में एक दुसरी को contact करते हैं, या मिलते हैं, किसी भी particular place पर उसको market बोल देते हैं, समझ में आग Dharma किया होता है, definition यास करने की ज़िखे लिख हैं, तो market क्या होता है या आपको clearly समझ में आ गया ठीक है अब market की existence के लिए क्या चीज़ चाहिए देखो component of markets बोल सकता हूं में क्या होना चाहिए यहीं से आपकी definition भी बन जाएगी component of market मतलब market होने के लिए क्या क्या चीज़ जरूरी है यहां से आपकी definition भी बन जाएगी समझे ना ठीक है market होने के लिए हमें क्या क्या चीज़ चाहिए पहले चीज़ तो क्या चाहिए buyer और seller होना जरूरी है buyer and seller ठीक है buyer और seller अगर इनमें से एक भी ना हो तो उसको market नहीं बोलेंगे buyer seller दोनों होना चीज़ बायर नहीं होगा तो खरीदेगा क्या seller नहीं होगा तो बेचेगा क्या ठीक है दूसरा क्या होना चाहिए, बायर और सेलर के बीच में क्या होना चाहिए, गुट रिलेशन होना चाहिए, बायर और सेलर के बीच में एक क्या होना चाहिए, गुट रिलेशन या कमुनिकेशन बोल सकते हो, गुट रिलेशन या कमुनिकेशन होना चाहिए, तिसरा कमोडिटी ह होना चाहिए अगर कोई वस्तु ही नहीं है तो आप खरीदों को क्या हो और वो बेचेगा क्या कमूडिटी होना चाहिए कमूडिटी होना चाहिए तिसरी चीज़ कहा होनी चाहिए प्लेश होनी चीज़ या not only physical existence not only physical place ठीक है जरूरी नहीं कि वह सी फिजीकली हो, यह चार चीज आप समझ गए तो market की definition समझ गए, मतलब buyer और seller होना चाहिए, उनके बीच में एक अच्छा relation, good communication होना चाहिए जिसे आप और में अगर कोई किसी चीज को हमें deal करना है, आपस में एक दूसरे कोई चीज खरीद ना है तो not only physical place का मतलब क्या है, कि सिफ physical existence नहीं होना चीए जैसे कि आप market गए, market से कोई चीज खरीद के लाए है ना, आप मालो सदर बजार गए या कई अलग-अलग place के नाम होते है, market के नाम होते है, सदर market गए या कई और market गए, शावनी गए तो वहाँ से जाके आप कोई चीज खरीद के लाते हो, उस वस्तु को आप चूते हो, जैसे पेन लेके आए, पेन आपने चुआ, मार्केश खरीदा, ठीक है आप personally जो है, buyer से, seller से आपने contact किया, तो वह physical existence हो जाता है तो market का मतलब से physical existence ही नहीं होता, आप online है, आजकल क्या होता है, trending चल रही है, online market होता है आप Amazon पर जाते हो, Amazon पर जाके कोई चीज पर्चेस कर लेते हो, पेन, कोपी, कपड़े, जूते, सब कुछ online पर्चेस करते हो तो वह कोई physical existence तो है नहीं, वहाँ पर चीज आप छूके तो नहीं देख सकते हैं कि हाँ, यह पेन है, यह पेन मैंने छूके देख लिए, अच्छा है ले लेता हूँ वहाँ पर क्या देखते हो, उसकी qualities देखते हो, उसके बाद वहाँ पर purchase करते हो और उनका एक जो है representative या जो भी उनका delivery वो होता है, वो आपको देदेता है तो वो भी यहाँ पर consider किया गया है कि place मतलब सिप physical place नहीं, online वाला place भी consider यहाँ पर किया गया है market के अंदर तो जो भी हम online shopping करते हैं, that is also comes under in the comes in the markets तो वहाँ पर भी क्या है, एक seller है, Amazon as a seller है, वहाँ पर हम कुछ चीज खरीदे है buyer, उनके बीच में हमारा relations क्या है, वहाँ पर हम specification वगरा चेक करते हैं, उस particular commodity का और हमें जो ठीक लगता है, वहाँ से में ले लेते हैं और वह भी क्या है, एक online place है, तो market क्या होता है, यह चार components आपके लेली समझ गया होंगे, कि buyer seller होना चीए, उनके बीच में से relation होना चीए, community होना चीए, प्लेस होना चीए, तभी क्या होगा, यह उसको हम particular market बोल सकते हैं, ठीक, market कब बोला जाता है, यह सारी चीजे होगी तभी उसको क्या बोला जाएगा, market बोला जाएगा, दर्वास, market नहीं बोला जाएगा, clear है चलिए, यह तो हमने समझा कि market क्या होता है, अब बात करते हैं कि तब हमने सुना है marketing, marketing का मतलब क्या होता है, marketing का मतलब होता है बच्चों, कि कोई भी एक producer है, किसी चीज को produce करता है, ठीक है, मैं अभी क्या बता रहा हूँ, यह हो गया producer, कोई भी एक producer, इसको farmer भी क्या एक producer ठीक है? अब मैं बात कर रहूँ किसकी marketing की, कि marketing क्या होता है? ठीक है? market अभी हमने सब्सान, आप समझे रहे है, marketing. कोई भी producer प्रोड्रुसेर को किसी चीछ को बना आता है, तो किसके पास पोस्ती हैं? कंजूमर के पास किसके पास पोस्ति है फाइनली फ़्वोगता के पास या गरहा के पास तो producer से कंजूमर तक पोचने में जितनी भी activities all activities जो इसके अंदर involved होती है जितनी भी activities involved होती है उसको हम बोल देते हैं क्या marketing marketing क्या है एक process है process मतलब producer to consumer producer से consumer तक किसी वस्तू को पहचाने की एक process जिसके अंदर बहुत सारी activities आती है ठीक है जिसके अंदर बहुत सारी activities आती है जैसे farmer ने मालों यहां पर गहों का production किया तो वह को production करेगा ठीक है उसके बाद उसकी grading करेगा grading करने के बाद उसकी packaging करेगा packaging करने के बाद उसका transportation, transport के साथ कहा ले जाएगा market में और वहां पर उसको बेचेगा तो producer से consumer तक पहुचाने में जितनी भी activities involved होती है उस पूरी process को बोल देते है marketing ठीक है मतलब क्या हो गया इसके अंदर हम बोल सकते हैं all the activities इसके अंदर क्या बोल सकते है all the activities involved in the किसके अंदर production of a commodity to final consumer ठीक है going to the final consumer तो हम यह क्या बोल सकते है marketing का मतलब क्या हो गया कि कोई वस्तू अगर कोई कोई फार्मर है या कोई प्रोडेसर किसी चीज को बना रहा है तो उसको कंजुमर तक पुचाने में जितनी भी चीजे इन्वावल होती है जो भी प्रोसेस बीच में होती है उसको हम मार्केटिंग बोल देते हैं क्लियर है आई तिंग यहां पर क्लियर लिसमझ भी आ गया है gobierno टांस्पॉर्टेशन आ जाएगा यह सारह क्या है function से जितने भी activities और भी हो सकता एटिसी ठीक है बहुत सारी activities इसके अंदर इनवाल होती है तो यह सारी या agricultural बोल सको agricultural marketing या agriculture marketing ठीक है agricultural क्या होता है मैंने बता दिया था first lecture के अंदर ही तो agriculture marketing ही लिख देते हैं हम तो ठीक है agriculture marketing अब agriculture marketing क्या हो गया जैसे मैंने भी बताया कि कोई producer कोई चीज बना रहा है उसको final consumer तक पोचाने में जितनी भी activities इन्वाल होती है पूरी प्रोसेस क्या किलाती ही marketing अब marketing तो लगा है आगे agriculture लग गया agriculture क्या यहाँ पर दो चीज़ इन्वाल होती देखो बात करते हैं यहाँ पर क्या होता है इसमें सारी activities involved होती है कहां से procurement of input by the farmer से लेके farmer के दुवार जो produce किया जाता हूँ उसको consumer तक पहुचाने तक ठीक है जैसे मैं बात करूँ यहाँ पर प्रेले लिख देता हूँ all the activities involved in the procurements of firm inputs by the farmers farmer के दुवार फार्म इन्पूट्स क्या होता है जो भी farm inputs होते है उनको purchase किया जाता है and moment of farm produce from farmer to या from farm to consumer farm to consumer इसको मोलते है अग्रिकल्टर मार्केटिंग समझना क्या क्या है यहाँ दो चीज़ा है एक तो क्या होगा प्रोक्यूर्मेंट ओफ farm inputs farm inputs का procurement farmer करता है किसी भी एजन्जी से और यहाँ पर movement होता है किसका farm produce का जो farmer पर जो farm से जो produce हो रहा है वो farm से लेकर कहां तक जाता है कर्जूमर तक जाता है तो यहाँ पर भी चीज़े क्या हुई तो यहाँ पर दो चीज़े ओर यह नहीं है एक तो पहली चीज यहाँ पर क्या हो रहा है farmer क्या कर रहा है farmer क्या कर रहा है ऑसा बनादेता हूं फार्मर क्या कर रहा है यहां पर फार्मर क्या कर रहा है इंपुट्स को क्या कर रहा है पर्चेस कर रहा है ठीक है फार्म इंपुट्स को पर्चेस कर रहा है ठीक है फार्म इंपुट्स को पर्चेस कर रहा है दूसरी चीज़ यहां पर फार्मर क्या पोचा रहा है फार्मर क् vodka produce कि यह का पुछ रहा है यह कई अचिवर तक इंचिसे कृछ हों तो दोचीज मार्केटिंग को क्या स planted क्याsalिक Little कि आच ficou एक होन्य होना चीए फार्मर्ड थे अचिए वह सब्सक्राइब हो previous Barbie अब अग्रिकल्टर मार्केटिंग ठीक है जित सारी एक्टिविटीज इन्वल्व होती है जहाए इंपुट्स को खरीदने से लेकर और फार्मर अपने फार्म पर जो भी फार्म प्रोड्यूस कर रहा है उसको कंजुमर तक पोचाने में जितनी भी एक्टिविटीज इन्वल अग्रिकल्टर मार्केटिंग का जो है सब्जेक्ट मेंटर क्या है सब्जेक्ट मेंटर की बात करते हैं इसका या ठीक है सब्जेक्ट मेंटर की बात करते हैं सब्जेक्ट मेंटर क्या है ठीक है इसकोप की बात करें तो यहाँ पर दो चीज़ निकल के आती है एक चीज क्य कि यहां पर होती है कि अध्या अध्य रिक्सक्ते हो यह होती है product marketing product की marketing होती है दूसरी input marketing input marketing this subject matter of agriculture marketing मतलब यह हुर्य product marketing और product market input marketing से product marketing ठीक है मतलब बही चीज़े फार्मर क्या करता है ये input marketing से farmer क्या करता है purchase करता है और farmer क्या करता है product marketing के तो product को market में ले जाता है तो agriculture marketing में दो चीरी include होती है product marketing और input marketing product marketing का मतलब यह हो गया कि farmer जो अपने farm पर जो कुछ भी produce करता है उत्पादित करता है उसको काम पोचाता है consumer तक ठीक है और input marketing का मतलब है पड़ी के मार्केटिंग क्या होता है मार्केट क्या होता है मार्केटिंग क्या होता है अब हम बात करेंगे मार्केट इस्ट्रक्चर की कि अब किसकी बात करते हैं मार्केट इस्ट्रक्चर ठीक है अब बात करेंगे, market structure, market structure का मतलब क्या है, market structure, जैसे कि आप मकान बनात्रे तोग बोलते न Chicago मकान का structure क्या रखोगे, building की design कैसी रखोगे, that is structure का मतलब क्या है, एक proper धाचा, ठीक है, एक proper सरचना, that is means structure, तो यहाँ पर market essence में market का structure क्या होता है, तो market structure का मतलब होता है, so refers to number of firm and या number and type of firm ऐसा कर लो number and type of firm in the industry, किसे भी industries के अंदर firm का type और कितनी firm उसके अंदर है, उसको में बोलते है market structure, जैसे की industries का मतलब industries काई प्रकार, कि textile industries है, sugar industries है, कई सारी industries है, cloth couple industries है, और हमारी जो है, sugar industries है, और अलग-अलग है, Lot set अलग है, automobile industries है, कई सारी industries है, तो उन industries के अंदर कई早ी firm काम करती है, ठीक है, industries के अंदर क्या होती है, type of firm और number of firm कई सारी firm होती है, अलग-अलग, तैप के कई सारी firm होती है, उसको हम बौल देते है market structure, या बोल सकते हैं हम क्या size and design of the market, हम क्या बोल सकते हैं, इसको other definition मेंगा करें तो size and design of the market, ठीक है, market का size क्या है और उसके किस design पर बना हुआ है, उसको बोलते है market structure, जैसे कि अगर मैं बात करूँ कोई एक industry है, और industry और firm में थोड़ा सा difference समझ लो, industry firm को मतलब होता है, ये होते ही ये हमारी क्या है, industries है, ठीक है, इस industries के अंदर कई सारी firm होती है, ठीक है, कई सारी firm होती है, ठीक है, ये firm 1, ये firm 2, ये firm 3, ये firm है, तो वही है ना, किसी industries के अंदर कितनी सारी firm हैं, और किस type की firm हैं, ठीक है, किस type की firm, जैसे कपड़ा industries है, तो अलग-अलग कपड़ा industries यहाँ पर मिल जाएगी, अलग-अलग firm आपको मिल जाएगी, लिवाइस के अलब, नोश्टरम के अलब, सब अलग-अलग आपको अलग-अलग मिल जाएगा, फर्म मिल जाएगी, पैन की बात करो, तो पैन में अलग-अलग आपको firm मिल जाएगी, तो यह एक industries है, इस industries के अंदर कई सारी firm होती है, तो market structure का मतलब, यह पूरा एक structure होगा है, भाई यह industry, उसके अंदर यह सारी firm है, तो यह क्या होगा एक market structure, कि number and type of firm in the industries, एक पूरी industry है, उस industries में कितनी सारी firm है, मतलब, यहाँ पर क्या होगा, यह, यहाँ पर क्या होगा, इस industries के अंदर क्या होगा, एक same product की बात होगी, जैसे sugar industries है, तो यहाँ पर भी firm में सुगर बेची जाएगी, इस firm में से भी सुगर बेची जाएगी, ठीक है, same product हो scale करेगी, लेकिन यहाँ पर type जो है, अलग-अलग होगा, मतलब, इनका design अलग-अलग होगा, ठीक है, design इनका अलग-अलग होगा, तो वही बात हो गई कि number of firm, एक industries के अंदर कितनी सारी firm है, और किस-किस type की firm है, design क्या है उनका, यह पुरा structure क्या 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 ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको, ठीक, अब market structure जो है, वो दो प्रकार का होता है, ठीक है, या हम बोल सकते market structure को, it is determined by, it is determined by, इसको हम determined कैसे करेंगे, अगर market structure को हमें determine करना है, तो क्या करते हैं, इसमें दो चीज़ आती है, पहला आता है market conduct, और दूसरी चीज़ आती है market performance, दूसरी क्या जाती है market performance, ये दो चीज़ आती है market structure के अंदर, देखो, market conduct का मतलब, conduct का मतलब होता है, कोई चीज़ को conduct करना, जैसे कि मानलो आपने कोई प्रोग्राम या कोई event, अगर आप college में हो तो आपने कई सारे event कंड़ कियो होगे, प् कोई हम प्रोग्राम कंड़ करते हैं, या कोई event कंड़ करते हैं, तो हमारे mind में क्या चीज़े आती है, हमारे mind में ये चीज़े आती है, जिसकी आपने क्या मानलो को आपने event कंड़ किया, ठीक है, event कंड़ किया, और उसकी आपने ticket की price रखी 5 रुपे या 10 रुपे, तो आप उसको event को connect करोगे और देखोगे कि लोग आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं तो फिर जैसे आपने market कंडेक्ट मतलब क्या कि आपने event कंडेक्ट किया आपकी माइन में कई सारी चीजे थी कि हमारा event सही तरीके से होना चाहिए इसमें कोई problem नहीं होना चाहिए फिर दूसरी चीज कि क्या हम जो event कर रहे हैं क्या हम जो market है या जो लोग है उसको एड़क्ट करेंगे क्या उसको हम लोग उसको adjust कर पाएंगे क्या उस ticket पर लोग उस event को देखने आएंगे यह सारी चीजे रहती है लेकिन जब आप market conduct करते हो conduct करने के बाद फिर उसका performance देखते हो हमने जो event conduct किया था उसमें हमारा event का response यह रहा और इतने इतने जो लोग जो है इस price पर देखने आए हैं ठीक है तो यह दो चीजे दोनों चीजे एक सास होती ही market के अंदर तो market conduct के अंदर क्या चीज़ देखी जाती है कि आपने कोई भी product market में launch किया या market में उसका एक market conduct किया किसी भी particular commodity का अगर आपने market conduct किया तो वहाँ पर आप क्या चीज़ देखोगे मतलब market conduct करोगे तो आपने दिमाग में क्या है कि इस particular price पर market क्या है उस product को adopt करेगा adjust करेगा या नहीं फिर आप यहाँ क्या करोगे उस particular market line पर या इस particular market conduct पर उसका performance चेक करोगे क्या चेक करोगे आपका economic result चेक करोगे कि भी हमने जो market conduct किया था particular commodity का उसका economic result क्या रहा उसको market performance बोल देते है तो market conduct के अंदर क्या चीज़ आती है मार्केट के अंदर łाएद चीज़ आती है कि particular price पर या particular price पर जो product है आपका वो market adult कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है तो यहाँ पर क्या होता है price यहाँ पर क्या बात होती है यहाँ पर एक particular pattern औफ बिहावर देखा जाता है याद रखना पैटन ओफ बिहावियर ओफ कमोडिटी ठीक है कमोडिटी का पैटन या बिहावियर देखा जाता है किसी पर्टिकुलर प्राइस पर पर्टिकुलर प्राइस पर ठीक है पर्टिकुलर प्राइस पर उस कमोडिटी का पैटन या बि स्कास Tamara कर रहा है कि निए अड कि आ बाइब ने मार्केट कि उसको आड़िये स्क्राइब कर रहा है कि यह सारी चीज़ है तो मार्केट का मतलब ह Caucasus ही सिद्धा हो गा कि किसी प्टिकुलर चीज का पैटन क्या है उसका behavior क्या है उस particular pattern behavior पर या उस commodity को market जो price हमने decide क्या उसको market उसको adopt कर रहा है या नहीं फिर यहां पर market performance का मतलब होता है economic result देखना ठीक है economic result ठीक है economic result in particular particular line of conduct particular line of conduct जो हमने market conduct किया था particular market किया थो उस पर उस particular commodity का जो है economic result क्या रहा ठीक है यह दोनों चीज़े होती है जो market structure को determine करती है ठीक है क्योंकि market structure मतलब क्या है एक industries के अंदर कई सारी firm होती है कई प्रकार की firm होती है तो उसके अंदर उसका market conduct देखा जाता है कि particular price पर वो एडोप्ट कर पा रहे है नहीं और उसका performance मतलब economic result देखते हैं कि कितना फाइदा हमें वहां से हो रहा है यह क्या होता है हमारा market structure कि अगर हम बात करें component of market structure के component of market structure component of market structure तो सबसे पहले बात आते है नेचर ओफ competition ठीक है nature of competition सबसे पहले nature of competition देखो हमने क्या बोला एक industry है ठीक है एक इंडस्टी है इस इंडस्टी के अंदर इस इंडस्टी के अंदर क्या होता है कई सारी firm होती है ठीक है एक इस इंडस्टी के अंदर क्या होती है कई सारी firm होती है जिसमों मालो कई सारी सारी फर्म है कई सारी फर्म अब भी में बात कर रहा हूं कि सारी फर्म क्या बना रही है ठीक है यह कौन सी इंडस्ट्री जर मालोग बनाने की फर्म है तो इनके बीच में आपस में बेच रहा है यह भी पांच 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 में बेच रहा है तो अब इनके बीच में क्या होगा इस प्राइस पीस है में अब कॉम्पटिशन जो होगा वो इनके स्पेसिपिकिशन पर होगा तो यह कुछ यहाँ पर ऐसी चीज़े अपने प्रोड़क्ट में चेंजिस लाते हैं ताकि मार्केड में उज्यादा विके तो इन चारों फर्म के बीच में क्या होगा कॉंपेडिशन होगा इस पर्टिकुलर प्रोड़क्ट को लेके तो नेचर ओफ कॉंपेडिशन जो हता है कि इंट्री और एक्जिस्ट कि कोई फर्म है वो कब इंट्री करेगी और कब भार हो जाएगी इंट्री का मतलब क्या है कि जैसे मालो यह पेंट बनाने की इंट्री है और अब जो एक पांचवी फर्म है यह फाइफ पेंट बनाने की यह इस इंडस्ट्री में क्या करना चा कुछ फर्म ऐसी होती है जहांपर आप इंट्री करने में रिस्टेक्शन लगते हैं गुर्मेंट से पर्मिशन लेनी पड़ती है पेटन राइट लेने पड़ते हैं तो वह अलग-अलग चीज़ें हम पढ़ेंगे हैं कोंपडिशन पर्फेक्ट कोंपडिशन में मोनोपॉली में डियूपॉली में और मोनोपलिस्टि कोंपडिशन में तो अलग-अलग मार्केट टाइप पर डिपेंड करेगा तो यहां पर इंट्री करना चाहरी है यह पांची फर्म पेंट करना चाहरी है तो यह जो लोग है न प्राइजिंग में कम ज्यादा करती है या कुछ नया चीज देती है ओफर दे देती है ताकि लोग इसकी तरफ ध्यानना दे है तो यह अकोडिंग टू मार्केट इस्टेक्चर जैसे पर्फेक कॉंपिडिशन की बात करू तो बिल्कुल इंट्री पर कोई रोक नहीं है कोई भी आके इंट्री कर सकता है कभी भी एक्जिस्ट कर सकता मोनोपोली की बात करू तो इंट्री भी नहीं कर सकता तो अलग-अलग मार्के कप करेगी मालों इसको एक्जिस्ट करना है भार जाना है नहीं करना काम इसowieं ठाथ में पैन की पैन नहीं बनाना खदम करना की अपर गो डिया इसको लोस्ययस होगा ओर ये कब तक यहां पर बनी रहे ında normal profit पर बनी रहेगी normal profit per बंद जब तक इसको normal profit होगा यह बाहर नहीं जाएगी और भार कप जाएगी जब लोस होगा नॉर्मल प्रोफिट का मतलब है जितनी इसकी कोस्ट आरी उतना इसका रिवेन्यू भी हो रहा है ठीक है मालों पांस रुपे की लागातारी और पांस रुपे इसको मिल रहे हैं तब तक यह मार्के के अं हुँआ है तो खुछ ऐसी कंडिशन थो ऐसे मार्केट जैसे परफेट्ट कोंपोडिशन उसमें कोई भी इंट्री कर सकता अर्ब कभी भी आप उससे बाहर हौ सकते हो फरफेट कोंपडिशन में लेकिन मोनोपोली में आया इंट्री भी नहीं मिलती है और जो एक Baris entry है उसकी वो भार भी नहीं हो सकता ठीक है तो अलग-अलग टाइप की वहापे चीजह आपको देखने को मिलेगी ठीक है कि तीसी लिए आप राता है फ्लोव मार्किल information फ्लोव मार्केट इन्फॉर्मेशन फ्लोव मार्किल इंफॉर्मेशन का क्या मतलब है कि अगर जो buyer and seller है उसको perfect knowledge होना चाहिए किसका market का ठीक है इसका मतलब क्या हो गया perfect knowledge of market market का perfect knowledge होना चाहिए pricing से लेके product से लेके हर चीज़ का जो है perfect knowledge होना चाहिए market information का flow का मतलब क्या है कि सभी के पास market का अच्छा knowledge है उस particular commodity की price क्या है कितने पर बेचेंगे तो फाइदा होगा यह सारी चीज़े knowledge होनी चाहिए तो आज हमने क्या पड़ा आज में इतना ही lecture रखुआ क्यों कि अब आगे जो हम बात करेंगे market structure के type की तो आज हमने पड़ा market क्या होता है marketing क्या होता अग्रिकल्सर जो यह दोपरकार को होता है ठीक है market structure जो होता है यह हम बोल सकते हैं degree of competition degree of competition हम बोल सकते हैं degree of competition के basis पर market का classification एक होता है perfect market ठीक है एक होता है perfect market और दूसरा होता है imperfect market इंपर्फेक्ट मार्केट होता है ठीक है अब perfect market तो अपने आप में हम समझेंगे इसमें लाज नमर वो बायर होते हैं product होमोजीनिस होता है ठीक है selling cost absence होती है transportation cost absent होती है सब समझेंगो क्या होता है इसका graph कैसा बनता है उसारी हम में discuss करेंगे imperfect markment ये फिर तीन प्रकार का होता है इसके अंदर आता है monopoly ठीक है जब एक ही buyer हो धृट एक यह सेलर हो एकिभायाथ मेर totaाक ये टिए को मेस्ट्रों ओलिगोपोली होता है तूरी ग॑ष्टिक को चोंपपेडिशन पिर दोप्रकारत खोटाए एक प्योर ओलिगोपोली और डिफ्रेंचिर ओलिगोपॉलि डिफ्रेंशेट, ओलीगो, पॉली, ठीक है, टाइप ओप मार्केटिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट क्या होता है दिन हम मनने market structure को discuss किया था आज हम discuss करेंगे कि market structure के क्या type है मतलब market structure actual में होता किस type से है in the market ठीक है अब इसको मैं type of market structure भी बोल सकता हूँ या फिर in the sense of classification of market we call as classification of based on degree of competition मतलब इसको हम degree of competition के basis पे भी क्या कर सकते हैं ठीक है तो type of market structure के place पे हम score क्या बोल सकते है classification of market क्या बोल सकते है classification of market based on degree of competition ठीक है classification of market based on degree of competition इस type से भी मतलब ये भी पढ़ोगे तो यही चीज़ आनी है type of market structure पढ़ोगे तो भी यही चीज़ आनी है तो हमने कल डिसकस किया था basic से तो फिर से हम देखते हैं कि type of market restriction में बात करें तो इक तरफ आता है हमारा परफेक्ट competition या परफेक्ट market परफेक्ट competition बोलो या परफेक्ट market बोलो या second हम देखेंगे यहाँ पर इंपरफेक्ट competition या इंपरफेक्ट market ठीक है अब यहाँ पर हमें एक चीज और देखी ठीक हमने कि एक तरफ परफेक्ट competition होता है दूसरा होता है इंपरफेक्ट competition इंपरफेक्ट competition को फिर से classify किया रहा है तो वो perfect competition का मतलब क्या होता जब कोई चीज perfect कब होती है जब वो चीज सभी तरीके से पूरी तरीके से क्या हो सारे आसपेक्ट देख लो सारी चीज़े देख लो क्या होनी चाहिए uniform होनी चाहिए होमोजीनेस होनी चाहिए उसे हम क्या बोलते है perfect इंपरफेक्ट कब बोलते है कि वो हमोजीनेस नहीं कहीं न कहीं उसमें ओच नीच यह थोड़ा बहुत फेर बदल्स होता रहता है ठीक है चेंजेस आते रहते हैं मीन्स हीटोजीनियस कंडिशन्स पो आप देखने को मिलती है डेट मिन्स इंपर्फेक्ट है ठीक है तो इंपर्फेक्ट को फिर से क्लासिफाई किया गया है उसमें सबसे पहल होता है हमारा मोनोपॉली क्या होता है मोनोपॉली मार्केट यह मोनोपॉली कंपेटिशन दूसरा होता है ओलीगोपॉली ओलीगोपॉली कंपेटिशन यह ओलीगोपॉली मार्केट और तिसरा होता है मोनोपॉलिस्टिक monopolistic competition यह monopolistic market. इसमें जो monopolistic हैं इसमें थोटा सा competition हमें ज़धा होता है क्यों? क्योंकि यह 저 monopolistic competition है ये दो और competitions काई वीचर्थ है? ये मतलब combinations जो सकते हैं ये दो market का. कुण्सा? एक तो monopolistic के अंदर आपको मिलेगा क्या? monopoly के features और प्रफेक्ट के पीचर्ट के पीचर्स, तो मतलब यह combination है किसका, monopoly market का और perfect competition, दोनों का यह, क्या है, combination है, कुछ पीचर्स इसके अंदर आपको monopoly के मिलेंगे, कुछ पीचर्स आपको इसके अंदर किसके मिलेंगे, परफेक्ट के मिलेंगे, तो इसमें थोड़ा सा confusion हमें create होता है, यहां फिर हमने एक चीज़ और देखी दी क्या, कि इसको दो classes में classify किया गया, मतलब oligopoly को भी दो classes में classify किया गया है, एक होता है क्या perfect या pure oligopoly, pure oligopoly, ठीक है, pure बोलो या perfect बोलो, ठीक है, दूसरा होता है हिट्रोजिनेस या differentiated oligopoly, ठीक है, differentiated oligopoly या हिट्रोजिनेस oligopoly बोल सकते हैं, यहां पर pure या perfect oligopoly बोल सकते हैं, ठीक है, ऐसा क्यूं होता है, इसके दो classification क्यूं है, समझेंगे, क्यूं होता है इसा, कि oligopoly जो होता है, इसमें दोनों तरह के product हमें देखने को मिलते हैं, होमोजिनेस product भी देखने को मिलते हैं, हिट्रोजिनेस product भी देखने को मिलते हैं, जब होमोजिनेस product की बात आती है, तो उसको हम pure oligopoly बोल देते हैं, जब heterogeneous product की या differentiate product की बाद आती है तब हमको differentiate oligopoly बोल देते हैं आगे इसको हम समझेंगे जैसे market का classification आगे हम देखेंगे तो सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा ठीक है कि यह है market पूरा structure perfect होता है imperfect होता है imperfect में भी तीन है monopoly oligopoly, monopolistic oligopoly में भी दो हमने यहाँ पर देखा अब हम बात करेंगे यहाँ पर क्या सबसे पहले perfect market की ठीक है सबसे पहले किसकी बात करेंगे है perfect market की perfect market बोलू या perfect competition बोलू एक ही बात है ठीक है दोनों एक ही चीज़ है perfect market या perfect competition देखो perfect market में क्या क्या चीजे हैं सारी चीज Walker समझना सारी चीज समझना जो भी बनते हैं इसी पार्खे मौसली बनते है तो यहां पर समझना perfect competition में होता क्या है perfect competition में पहली चीज थी होती है LARGE NUMBER OF BUYER और SELL contest LARGE NUMBER OF BUYER AND SELL Tips यहाने पर कई सारे buyers होते हैं और कई सारे sellers होते हैं भूँ सारे buyers होते हैं भूँ सारे sellers होते हैं ख fant Christmas बुष भूरत सारे sellers होते हैं देको जब large number of buyers लग भूरते हैं तो यह same product के साथ deal करते हैं ठीक है वैसे तो यह condition है perfect marketing जो condition है यह real life में exist नहीं करती है सिर्फ accept in agriculture good stock बोल सकते हैं हमारा share and जो holds होते हैं share stock होते हैं उनको छोड़के तो real life में बहुत कम exist करती है बहुत कम हमें देखने को मिलती है ठीक है? बताओंगा कहां देखने को मिलती है best example हमारा agriculture का ही है तो यह जो है situation के हापे क्या बोल रही है कि हापे बहुत सारे बायार होते है बहुत सारे खरीदने वाले होते है और बहुत सारे बेचने वाले होते है इंदसें general market में आप जाओगे कहीं भी market में आप जाओगे निकलोगे भार तो आपे pen खरीद होगे तो सभी दुकानों पे pen जो आपको uniform price में मिलेगी अगर 5 रुपे की pen मिल रही है तो सभी दुकानों पे 5 रुपे की pen मिलेगी same pen ठीक है इस type सब समझ सकते हो हाला कि real life में ऐसा exist नहीं होता है तो यहाँ पर क्या होता perfect market में homogeneous product के साथ deal होता है जो homogeneous product होते हैं ठीक है जो homogeneous homogeneous product के साथ deal किया जाता है homogeneous product होते है तो perfect market होता है वहाँ पर जितने भी firms होती है जितनी भी दुकाने होती है इसा बहुत सकते हैं वहाँ पर product जो होते हैं वो same होते हैं same product के साथ यहाँ पर deal किया जाता है तो पहली चीस्तों हो गए यहां पर large number of buyer and seller, दुसरा हो गए यहां पर perfect क्या होना चाहिए, homogeneous product होना चाहिए और तिसी चीज़ यहां पर आप देखोगे ना, कि इस तरीके का जो market होता है हमारा perfect वाला, यहां पर कोई entry barrier नहीं होता मतलब हम कर सकते हैं, कि यहां पर कोई भी entry कर सकता है, मतलब freedom to entry, यहां बोल सकते हैं क्या है freedom on entry or exit, यहां पर entry और exit में कोई rock talk नहीं है, कोई ही भी बंदा, जैसे मालो अब, अभी हम बात करें कि आप market में जाओ, वहां पर एक दुकान लो, दुकान लेकि आप कपड़े की दुकान डाल लो, कोई rock talk नहीं है, कोई नहीं है, कोई नहीं है, कोई government के restriction नहीं है, कोई rules regulation नहीं है, easily खोल सकते हो, गाओं में गए, आपने वहां जाकर एक दुकान खोल ली, easily आप खोल सकते हो, तो कोई restriction यहां पर नहीं होता है, ठीक है, तो easy to entry, easy to exit, यहां पर देखने को मिलता है, हमें, ठीक, यहां पर जितने भी जो buyer and seller होते हैं, जैसे हमना बोला large number of buyer and seller, तो इनको क्या होता है, इनको market का perfect knowledge होता है, तो याद रखना है, perfect knowledge होता है, perfect knowledge of buyers, perfect knowledge of market, market, market का perfect knowledge इनको होता है, ठीक है, market का perfect knowledge यहां पर होता है, ठीक है, buyer and seller को, फिर, यहां पर क्या होता है, no any selling cost, यहां बोल सकते, absence of selling cost, absence of selling cost, यहां पर किसी प्रकार की कोई selling cost नहीं आती है, और absence of transportation cost, absence of transportation cost, absence of transportation cost, absence of transportation cost, मैं बताओंगा selling cost क्या है, transportation क्या है, सारी चीज़, तो यह पांचे point है, इनको अगर आप अच्छे से समझ लिए न, तो आपको बाकि कुछ देखने की जरुवत नहीं है, ठीक है, यहां पर आपने अगर यह सारे point देख लिए तो आप, और कोई point देखने करना पराइस, जो प्राइस मेकर होता है, ठीक है, ठीक है ? यह most important है, तो प्राइस, टेकर, मेकर होती है प्राइस, कौन देखने करती है, industry और उसी प्राइस को कौन ले ले लेता है, फर्म ले लेती है, दो को याज मैनने बताया था पहले कि यह industrialis है ये m alo koji 1 एक industry है ठीक है ये कोई भी इंडस्टी के अंदर कई फर्म काम करती फर्म वान टू और ट्री ठीक है ये फर्म है दो खर में तीन फर्रम है यह क्या है फद्र न खार में घखर कोई पर प्रीक्टिकल फॉई यू है जो मुझे ही लगता शायब कोई बता hacemos अब इसका इंग्चाम्पल आपको बताता हूं एक्जाम्पल यह पर्फेक्ट कॉम्पोडिशन का वैसे तो यहां पर एक चीज़ और मेंशन करो एक पॉइंट और मेंशन करो यहां पर एक पॉइंट और क्या मेंशन करोगे जो जितने भी प्रोड़क्ट है यहां पर जितने भी प्रोड़क्ट है क्या होती है यहां पर uniform price होती है uniform price for homogenous product जो homogenous product की बात की है तो सारे product homogenous है तो यहां पर price भी सेम होगी अब पहली चीज़े मैं एक एक point को समझाता हूँ पहले दो बोला इसने large number of buyer और seller कई सारे buyer होंगे कई सारे seller होंगे यह point आपका clear है दूसरा यहां पर बात करो homogenous product की homogenous product का क्या मतलब है homogenous का मतलब है कि जो भी product है वो size में, shape में, color में and it is a इन में क्या होना चाहिए? same same होना चाहिए बोलते हैं क्या? मतलब same in same in, size, shape and color homogenous product का क्या मतलब है? कि size में, shape में, color में जितने भी features है वो sub में same होना चाहिए वो product तो आपको देखो आपको market में कोई ऐसी चीज़ दिखती है जो size में, shape में, color में same हो हर एक firm का ठीक है? यहां पर अलग-अलग firm की बात कर रहा हूँ जैसे यह firm 1 है यह firm 2 है, यह firm 3 है ठीक है? तो इन तीनो firm, क्या यह तीनो firm एक जैसा product बनाएगी? नहीं क्योंकि copyright का issue हो जाएगा माल लो इसने क्या बनाया? sale of company बनाया ठीक है? इसने sale of company बनाया जो 5 रुपेम बिखता है तो क्या यह same sale of company बना सकती है? नहीं बनाएगी ना? क्योंकि यह इसका design है इसके size है, इसका color है जो यह copy नहीं कर सकता है, नहीं तो copyright का issue आजाएगा क्या लग जाएगा तो real life में यह perfect market exists नहीं कर सकता क्यों? क्योंकि यह size, shape और color same, सब कुछ same आपको नहीं मिलेगा कोई यह सा product बता हुमर को जैसे MI का phone आता है, Vivo का phone आता है क्या डिक्टो same है size में, shape में, color में, features में same होता है? नहीं होता है changes आपको देखने को मिलेगे तो real life में जो मैं देखू ना reality में तो यह perfect market exists नहीं करता लेकिन एक दो जगा exist करता है वो मैं बात करता हूँ, ठीक है? चाहे आप यहाँ कोई भी example ले लो real life में, चाहे आप sample का भी exam लोगे जो एक रुपे में मिलता है, market में shampoo dove का, printing का, hair and shoulder का लेकिन किसी का color अलगे, किसी का size अलगे उपर से cover का size अलगे, है ना यह size अलग अलगे, content अलग अलग हो सकता है तो product तो same है, सब shampoo बेच रहे हैं, सब paint बेच रहे हैं लेकिन size shape तो थोड़ा वो changes हो सकता है ना तो real life में perfect market जो नो, वो exist नहीं करता कहां करता है, वो हम बताऊंगा, एक दो चगा करता है, कहां करता है तो हम जो market देखते हैं, आसपस वो monopolis tic market होता है हमारे आसपस जो market है, वो monopolis tic market है कि closely related होमोजीनियस product होते हैं, हमोजीनियस product होते हैं होते हैं, differentiate product होते हैं, मतलब याद रखना कagnigan होते हैं, लेकिन closely related, जैसे shampoo हो गया, differentia है changes है, लेकिन closely related है, ठीक है, इस तरही का, तो monopolis tic हमारे यहां होता है उसमें कुछ feature इसके होते है perfect के कुछ feature monopoly के होते हैं ये चीज़े ऐसी है ना ये जो हम चीज़े पढ़ रहे हैं ये चीज़े ऐसी है जो हमारे आतपाती है हम इसको real life में feel करते हैं ठीक है तो समझने में थोड़ा समझा भी आएगा ये जो market है perfect ये मैंने बोला ये real life में exist नहीं करता क्योंकि देख लो ना या homogenous product बोला इसमें क्या होना चाहिए side में भी same होना चाहिए safe में भी same होना चाहिए मतलब आकार, आकरती और रंग उसका same होना चाहिए तो यहाँ पर तीन अलग-अलग firm है तीन अलग-अलग company है जो pain बना रही है क्या तीनों की side, shape, color और design same हो सकती है नहीं क्योंकि case लग जाएगा ना copyright का issue आता है सबका अपना-अपना design होता है ठीक है दूसरी हम बात कर लें मालो कार की ठीक है मालो यह मारूती Suzuki का है यह Hyundai का है यह Hyundai का है क्या सबका design same होगा सबकी side same होगी सबका color same होगा नहीं होगा सबका same अलग-अलग होता है ठीक है कंपनी सब एक ही है सब कार बना रही है それでは इंडस्टी क्या है अगर मैं इंडस्टी की बात करूँ यह इसकी इंडस्टी की बात करूँ तो यह क्या है automobile industries है है अब कोई मारोति सुज़गी की हुंडा की है लेकिन यहाँ पर क्या चीज़े सेम हैं नहीं है इस अधार हो सकता है तो यहाँ पर यह बोला गया हमोजीनियास प्रोड़क्ट का मतलब है कि साइज सेब और कलर सेम होना चाहिए लेकिन एक्षॉल में ऐसा होता नहीं होता कहां यह बताता हूं यह चीज़ कहां एक्जिट करती है यह चीज़ एक्जिट करती है एक्रिकल्चर गूर्ट्स में एक्रिकल्चर गूर्ट्स में यह चीज़ एक्जिट करती है क्यों करती है समझना कैसे एग्सिट कर गी यह सारे पॉइंट इस agriculture goods में वीट की यहां की तो यहां पर पहला पहला पॉइंट कर रहा है पहला पोइंट कर रहा है कि लार्ज नंबर ओफ वॉयॉ 1986 Sound ठीक है मतलब यहां पर कई सारे फार्मर है जो वीट की यहोंकी केती करते हैं तो लार्ज नंबर और सेयलऊ हो गया यहां पर फार्मर जो है वो क्या है फार्मर जो पर तो गया होते हैं यहाँ तो नंदे कि heaven तो पहले पोइंट कर रहा है यह लार्ग नंबर हो क्या है बायर और बैससी कर रहा है दूसरा सब्सक्राइम निकलते हैं तो सभी सबर्लते तो हैं जो shouty प्रफ़ी बड़ी तो सभी जगां खती है मतलब हम होता है आप कश अ Kollege से खाब होजह की वाद होता है आ बात बात अलगे वह बीश्वी जगां यह इन कलर जो होता है यहां की किसी बीकशल्टर क्मोडिटी पकोम व्रकुम को रूंडि सिल्टेंगे सबका सेम होता है ठीक है तो दूसरा पॉइंट भी आपर क्या हो रहा है सैटिसपाई हो रहा है कि अग्रिकल्ट जिर्गूट जैसे मैंने गहूं लिया तो गहूं आप चाहे इंडिया के किसी भी कौने में उगाओ उसका साई सेम और कलर सब जगा आपको सेम मिलेगा ठीक है चाहे चावा लोगा हो सेम मिलेगा ठीक है वेराइटी वाइज अलगलग हो सकता है बट अगर सेम वेराइटी गूर कर रहे हो तो अलमास्स आपको सेम मिलेगा freedom on entry and exit अब कोई भी व्यक्ति जो है वो खेती कर सकता है और खेती करना बंद भी कर सकता है ठीक है मेरे पास खेती नहीं है ठीक है मेरे पास मालो जमीन नहीं है एक इत्ता भी हिस्ता नहीं है मैं क्या करूँगा किसी फार्मा से लेके कि खेती करना शुरू कर सकता हूं कर सकता हूं कोई मुझे रोकेगा कोई इंट्री है कोई बेरियर है कोई गोर्मेंट के रिस्टिक्शन है कि आप जमीन लीच पे ले सकते कोई रिस्टिक्शन नहीं है नहीं कोई रिस्टिक्शन है कि भाई आप लीच पे लेके खेती नहीं क कर सकता हूं ठीक है तीसरा पॉइंट भी यहां पर सटीस्पाई हो रहा है फार्मार के कैस में फिर हो रहा है पर्फेक्ट नॉलेज ओब मार्केट अब यहां पर मार्केट नॉलेज अब थोड़ा से यहां पर चीज़े आपको यसी लगए कि सर्व किसानों को मार्केट का तो उस पॉइंट अब यू से सोचो ना तो किसानों को भी मार्केट का नॉलेज होता है ठीक है किसानों को भी मार्केट का नॉलेज होता है है ना गौर्मेंट जो है प्राइस डिसाइड करती है तो उनको पता है कि गहों का इतना प्राइस है राइस का इतना प्राइस है औ इससे भी हमा अच्छा प्राइस वेपारी दे रहे हैं तो वहाँ पे जाके सेल करेगा तो और मॉस्ट जो है किसानों को और बायर और सेलर दोनों को क्या होता है मार्केट का नोलेज होता है मार्केट का नोलेज है फार्मर को तभी वो फार्मिंग कर रहा है खेती करता जर्वाइस नहीं करता उसको पता है कि किस चीज के भाव हो सकते हैं उसी इसाब से वो क्या करता आपने फिल्ड़ पर ग्रोप को ग्रोँ करता है ठीक है तो चोथा point भी satisfy कर रहा है पाचो देखो absence of selling cost selling cost क्या होती है समझ ना absence of selling cost selling cost यहां पर क्या होती है selling cost होती है जैसे कि हम कोई advertisement करते हैं किसी product को sell करने के लिए हम क्या करते है advertisement करते हैं ठीक है मांन लो यह तो farmer के क्यों के case में ऐसी चीज है नहीं है farmer को advertisement नहीं करता है एक रिकल्स कुर्स कोई अड़क्वा सब्सक्राइब होता है, उसके पहले मैं बता दीता हूँ यह वाला पोइंट, यह दोनों पोइंट को मैं बाता हूँ, पहले इस पोइंट को आते हैं साथवे पे, प्रैसमेकर पे, और प्राइस्टेकर पे, इन दोनों point को भी रूखो क्योंकि ये समझ में याए वे जब तक ये वाला point नहीं बतावा मैंने बोला price maker price maker जो होती होती हो इंडस्टी होती है और firm जो है उस price को क्या है ले लेता है कि हमें इस price पर बेचना है ठीक है तो यहां पर farmer के case में गहूं का price decide कौन करता है क्या farmer price decide करता है कि मेरा गहूं में 2000 में बेचुगा है 4000 देचुगा है नहीं मतलब farm जो है वो price decide नहीं करती farmer अपने farm पर खेती कर रहा है मतलब वो एक farm चला रहा है ठीक है एक business कर रहा है तो farmer क्या हो गया एक farmer का owner है सब्सक्राइब प्राइस टेकर मतलब कि जो प्राइस इंडस्टी डिसाइड करती है जो प्राइस जो बड़े-बड़े ट्रेजर से या जो इंडस्टी है वो डिसाइड करती है उस प्राइस फर्म को बेचना पड़ता है मतलब फार्मर को बेचना पड़ता है तो यहां पर फार्मर जो होते ह एक यह जो farmer होते हैं हमारे यह farmer जो होते हैं यह क्या होते हैं यह price taker होते है price taker keeping farmer क्या कर रहा है little seller سेलर मतलब वो अपने firm का मलिक है वहांपर वो produce कर रहा है उसको बैचता है थो वो अपने हिसाब से नहीं बेच सकता वो खुद प्राइज डिसाइड नहीं करता वो क्या करता है जो प्राइज कौन डिसाइड करती है गुवर्मेंट मैं गुवर्मेंट के सेंस में बात करूँ गुवर्मेंट क्या डिसाइड करती एमस्पी जैसे गेहों का एमस्पी दो हजार पंदरा रुपए है ठीक है दो हजार वहां पर जो नीयुग दसके में और मंडी ठीक है जो गुवर्मेंट मंडी वहां पर प्राइस सुल रहा हो सहल के हैं पृस ऑप obs doctors से जो भी प्राइस होता है जो वैसे ध्रता घे हुआ किसान अपना गंडी गया वहां at चार-पांच जो है वे पारीज होते हैं, वो क्या करते हैं? ओक्षन, ओपन ओक्षन होता है, मतलब निलामी होती बोली लगती है, 2000, 2001, 2002, 2004, जो प्राइस दिसाइड हो गया, उस प्राइस को क्या ले लेता है? फार्मर ले लेता है, तो इंडस्टीज या गोर्मेंट जो होती है, इंडस्टीज होती है, वो क्या होती है? यह प्राइस मेकर होती है, और उस प्राइस को कौन ले लेता है? फार्मर ले लेती है, मतलब जो फार्मर ने उस प्राइस को ले लेते हैं, ठीक है? उसी प्राइस क किया. ठीक है? एदवोटाइजमेंट किया? या न्यूस पेपर में दिलवाया ठीक है? एदवटाइजमेंट के न्यूस पर में एक सेमें यह पर फर्फेट किया इसा नहीं होता है लेकिन यहां परकु को इस located उल्णीय को तो माल लूब किसए आपने प्रोड़ट और को में के लिए तो भी करता है तो मμοisi हो अगर इसको बेचना में फोञडं कर देख प Igorba को इसमें होता है ने चलुभ गरूरी प्राइश में होता था मेरे यह खुरूम होता है अगर इस सेंस में तो यह फ़ेक्रा का जो किसान है वो इसको 220 में नहीं बेच सकता, 200 में नहीं बेच सकता, क्योंकि ये price decide नहीं करता है, price decide पूर करता है, industry करती है, तो आप उस industry की price में आपने जो advertisement का खर्चा आया, जो भी खर्चा आया, वो आप aid नहीं कर सकते, आपको बेचना पड़े का 200 में ही, ये 20 रुपे यादरखना क्यों? क्योंकि price decide कोन कर रहा है? industry कर रही है तो industry जो price decide करती है वो सभी firmer के लिए same होती है तो उसको same मानना पड़ता है एक sense में बात करता हूँ हाला कि यह सा होता है नहीं perfect में पर सम्झाने के लिए बता देता हूँ तेन firmer ठीक है? ये भी क्या बना रही हे सेंपू। ये सब की क्या है, सेंपू की फर्म है, फिक है। ये डव की है, ये 25 की है, ये 8 wr 그렇 किये। इनोंने एंड़टाइसमेंट पर खर्चा किये। इन्होने eard vrij confident में मालो सोअर फे खर्च किये, इन्होंने 500 खर्च किए, इन्होंने 200 खर्च किए ठीक है? 200 खर्च किए लेकिन ये डव का सेंपू, ये भी 1 रूपे में बेच रहा है मतलब क्या है? कि ये जो price industry ने decide कर दी कि आपको जो एक रूपे का आपको price आपकी price में, selling price में नहीं जूड़ती है जो price के आप बेशने वाले हो उस price में नहीं जूड़ती है क्यों नहीं जूड़ती है क्योंकि price decide कोन करता है, industry करती है government decide करती है, ठीक है farmer के sense में बात कर लेते है farmer के sense में भी बात कर लेते है ठीक है, फार्मर में हाला की अड़र्मेंट नहीं होता है जिसे गॉ़र्मेंट ने इमस्पी डिसाइड की कितनी 2015 किस की, वीट की ठीक है, वीट की अब मालो फार्मर ने क्या किया यहाँ पर एक अड़र्मेंट डाला पेपर में कि बही मेरे पास यहूं है, कोई खरिदना चाहे तो मैं उसको बेज दूँगा, उस सेंद में तो farmer क्या है, कास्ट जो है, advertisement की कास्ट जोड के बेचेगा, क्योंकि वो personally advertise करके किसी particular consumer को घर बुला के बेच रहा है, लेकिन मालो उसका यह काम नहीं हुआ, success नहीं हुआ, अब उसको इसी rate में बे decide किया है, government ने और सभी farmers पर यह लगू होता है, बले farmer ने यहाँ पर कितना भी खर्चा किया हो, वो इसके अंदर नहीं जूडता है, तो selling cost का मतलब CDC हो गया, कि जो आप माल जिस price पर बेच रहे हो, हलाकि यहाँ पर यह वाला concept काम नहीं करता है, मैं बोल रहा हूँना, यह advertisement करवाया, जिसका खर्चा है मुझे 2 रुपे का, एक pen के वोपर 2 रुपे का खर्चा है, ठीक है, यह pen है 10 रुपे का, और एक pen पर advertisement का जो खर्चा पड़ा है, मुझे 2 रुपे का, तो मैं इस pen को 12 रुपे में नहीं बेच सकता, मुझे 10 में ही बेचना पड़ेगा, यह 2 र transportation card में बोला ना, transportation cost यह भी absent होती है, अब जिसी मालो, यह farmer के point दे उसके अच्छा समझ जाओगे, ठीक है, यह farmer मालो, एक कुंटल wheat गेहूं लेके, market गया, ठीक है, यह market गया, यहाँ पर क्या है, market, government market है, ठीक है, यहाँ पर इसको गेहूं के कितने मिलने है, 2015 पर कुंटल मि अब यह कितना, यहाँ से 20 km जो है, अपना माल लेके गया, मंदी उसके गाउं से 20 km है, जो transportation cost थी, एक कुंटल गेहूं लेका, एक कुंटल पर उसे transportation cost आई कितनी, 20 रुपे, 20 रुपे, transportation cost आई, तो क्या यह transportation cost आई, जो पैसा उसका लगा है, transportation का, जो भ़रा लगा है, क्या वो इसके अंदर जुड़ेगा, उसकी selling cost में जुड़ेगा, नहीं जुड़ेगा, क्यों? तो कि उसको उतना ही मिलना है, जितना, industry ने decide किया है, वो नहीं जुड़ेगा, जो उसका खर्चा आया है, आपने देखा होगा, आपके घर से कोई भी product market में बेचने के लिए जाते हो तो आपको भाड़ा देना पड़ता है, तो क्या वो भाड़ा आपके product की selling में जुड़ता है, क्या आपने बोला कि हम एक गहों पर मेरे जो 20 रुपे का भाड़ा का खर्चा आया, वो भी मुझे दो, मिलता है क्या, नहीं मिलता है, वो नहीं जुड़ता है, वो बलकि आपक है, ठीक है, समझ में आ गया होगा, ये ना समझाना भी थोड़ा सा टिपिकल चीजे हैं, यार, economics इसली समझ में नहीं आती, ये भी समझ में आ गया, uniform price of homogeneous product, अब देखो, आप चाहे भारत के किसी भी कोने में चले जाओ, MSP जो है, है ना, वो, गोर्मेंट, central गोर्मेंट डि आप से डिसाइड कर सकती है, है ना, बाकि central गोर्मेंट ने तो 2015 रुपे डिसाइड किया है, state government अगर अपने हिसाफ से कुछ चेंजेस करना चाहे है, तो वहापे कर सकती है, ठीक है, तो उस particular state के लिए तो सेम है ना, अगर मैं दिल्ली की भी बात करूँ, चलो आप पूरे पूरे इंडिया की बात करूँ, दिल्ली की भी बात करूँ, तो वहाँ तो सारे किसान, वहाँ भी बहुत सारे बायर, बहुत सारे seller है, उन सब के लिए तो सेम प्राइस होगी ना, यूनिफर्म प्राइस होगी ना, सेम प्रोड़क के लिए, तो यह perfect market के अंदर, यह example best है, फार्मर वाला, तो I think मुझे लगता है, आपको clearly समझ में आ गया होगा, कि perfect market होता, क्या है, नहीं समझ में आया, तो फिर रिवैंड करके देखना है, बहुत सारे example हो, मुझे लग रहा था, नहीं आया होगा, नहीं आया होगा, इसलिए मैंने बहुत सारे example लिए, क्यों क्य यह रियल लाइप में exist नहीं करता, इसलिए इसका example देना बड़ा difficult है, रियल लाइप में exist नहीं करता, क्योंकि यह ची कोई firm नहीं है, ऐसी को industry नहीं है, जिसके अंदर बहुत सारी firm हो, सब में सेम product हो, सेम price पर भीग रहा हो, possible ही नहीं है, फिर अपना product भीचेंगे कैसे, ज्यादा कैसे बेचेंगे, कुछ अलग होगा तभी बेचेंगे ना, पर farmer के case में काम कर रहा है, पर farmer के case में जिसे ये वाला point, ये वाला point समझाना थोड़ा से typical सा, ठीक है, अब हम इसकी बात करते हैं, क्या, कर्व की बात करते हैं, ठीक है, कर्व की, इन परफेक्ट मार्क प्राइस तो fix है, प्राइस तो fix है, चेंजेस कहा आएगा, quantity में, ये आपकी price हो गई fix, आप चाहें यहाँ पर quantity एक कुंटल बेचो, quantity दो कुंटल बेचो, या quantity थीन कुंटल बेचो, तो याद रखना यहाँ पर होमोजी, आपने क्या बोला, होमोजीनियस प्रोडक्ट है, ये हुँ है, अब चाहें आपने 10 कुंटल बेचा, या 20 कुंटल बेचा, या 30 कुंटल बेचा, आपको price तो कितनी मिलनी है, वही 2015 रुपे, ठीक है, सबको price है मिलनी है, एक किसान आया 10 कुंटल लेकर, एक किसान आया 20 कुंटल लेकर, एक किसान आया 30 कुंटल लेकर, ठीक है सबी को मिलेगा कितरा 2015 की हिसाब से ही rate मिलेगा तो कर्व कैसा बना हमारा horizontal कैसा बना horizontal to x-axis horizontal to x-axis या parallel to x-axis और इस तरीके का हमने demand में क्या पढ़ा था इस तरीके के demand होता है तो हम क्या बोलते है perfectly elastic demand बोलते है तो जो कर्व बनेगा वो कैसा बनेगा perfectly elastic demand curve perfectly elastic demand कर्व बनता है ठीके तो perfect जो होता है उसमें perfectly elastic demand कर्व बनता है यहाँ पर क्या होता है price बराबर होता है average revenue के याद रखना price बराबर होता है average revenue के और बराबर होता है marginal revenue के है यह point को समझना बहुत ही जरूरी है, ठीक है, यहाँ पर, क्यों, क्योंकि यहाँ पर price constant है, देखो price क्या है, बिल्कुल constant है, जब price constant होती है, तो average revenue और marginal revenue के बराबर हो जाती है, मैं अभी समझाओगा कैसे, कैसे समझाओगा यहाँ पर, यह line में आपको समझाओं क्योंकि यहां से question बन सकता है ठीक है कर्व की बात कि है आपने कर्व केसा बनेगा perfect market में कर्व बनता है या पर horizontal to x-axis perfectly elastic demand क्यों बनता है क्योंकि भाई price तो fix होती है चाहे आप 10 कुंटल बेचो 20 कुंटल बेचो 30 कुंटल बेचो तो price तो उतनी ही मिलनी है आपको तो कर्व कैसा बना horizontal to x-axis या perfectly elastic demand कर्व बना मतलब यहां पर क्या था हमारा elastic demand क्या थी infinite यही थी elastic में infinite होती है याद होना चीए आपको पता होना चीए है ना vertical होता है तो 0 हो जाती है ठीक तो यहां पर यह क्या बोला कि price constant होती है तो average revenue और marginal revenue बराबर हो जाती है तो पहली बात average revenue क्या होता है marginal revenue क्या होता है यह समझना पड़ेगा ठीक है चलिए पहली चिस्तो revenue समझो revenue क्या है revenue का मतलब क्या होता है पहले हमने cost पड़ी थी जितना आपने पैसा लगाया जितना खर्चा किया total वो आपकी cost होगई ठीक है अब वापिस उस cost को लगाने पर जितना आपको return मिला ठीक है जितना आपको return मिला उसमें cost plus profit दोनों है मैं बोल सकता हो revenue equal to क्या आता है cost plus profit दोनों मिला लो इसकों बोलते है revenue ठीक है amount received by a producer ठीक है amount received by a producer किसी भी producer की द्वारा जितना amount received किया जाता है किसी product को sell करने पर ठीक है amount received by a producer after selling any particular commodity commodity को selling करने के बाद जो भी उसको amount received होता है उसमें cost भी होती हो profit भी होता दोनों होता है उसको हम बोल देते है revenue अब revenue में देखो क्या होता है समझना बात को revenue में समझना बात को माल लो मैंने 100 pen बनाए या फिर मैं ऐसा बोल सकता हूँ ठीक है 100 pen बनाए produce किये price मैंने रखी कितनी 5 रुपे ठीक है तो total pen कितने बेचे total मैं जे कितने receive हुआ मतलब मैं बोल सकता हूँ revenue या पे revenue कितना आया 500 रुपे ठीक है ये मैंने बनाए ये हमने produce किये ठीक है ये हमने produce किये 100 pen एक pen की किमत 5 रुपे रखी कितना revenue वह 500 रुपे ठीक है तो यहाँ पे पहली चीज़ के निकल के आई ये price जो है वो 5 रुपे clear अब जैसे ही मैं average की बात करता हूँ मैंने क्या बोला average revenue average revenue मतलब कि आपने total जो है 500 का revenue किया तो एक के लिए कितना revenue आप निकालोगे per unit revenue कितना हुआ average revenue का मतलब समझ लो यहाँ पर में लिख देता हूँ average revenue का मतलब है per unit revenue ठीक है per unit कितना revenue हुआ per unit revenue कैसे निकालते हैं तो जैसे average revenue equal to कितना हो जाया total कितना था आपका 500 का revenue हुआ था कितने product पर 100 पर तो average revenue कितना है आपका 5 अब यहाँ पे देखो यहाँ पे average revenue भी कितना है 5 क्यों आया 5 देखो price भी 5 तो average revenue भी 5 क्यों आया क्योंकि price अभी यहाँ पे 5 रुपए है constant है प्राइस, पॉस्टेंट ने अब मैं बात करता हूँ, marginal revenue, marginal revenue क्या होता है, addition to total revenue, बोल सकता हूँ, addition to total revenue, ठीक है, addition हुआ है, total revenue में एक का addition हुआ, जैसे समझना, example से, यहां हमने 100 Past, प्रोड्यूस किये थे, ठीक है, 5 रुपे प्राइस थी, थे हमें 500 का revenue हुआ, अब मैं बात कर रहा हूँ एक addition मतलब एक हमने extra 105 पें प्रोड्यूस की है sorry 101, एक हमने क्या किया? addition to total revenue मतलब एक product हमने बढ़ाया, price पांच रुपई है तो कितना हमें मिलेगा? 505 रुपई price हमने क्या रखी? यहाँ पे constant ठीक है? अब देखो marginal revenue क्या होता है? इसमें से इसको minus, marginal revenue क्या होता है? marginal revenue होता है change in total revenue upon change in quantity देखो, total revenue में कितना change आया है? 5 का quantity में कितना change आया है? 1 का तो marginal revenue कितना आया है? यहाँ पे? 5 समझे मैं आया? marginal revenue फर्मल में क्या है? total revenue में change in quantity total revenue में कितना का change आया? 5 का minus करोगे तो 505 पंसे 505 आयेगा में कितना चेंज आया एक का तो पांच बड़े करोगे तो पांच आया तो जब प्राइज कॉंस्टेंट रहती है जब प्राइज कॉंस्टेंट रहती है तो देखो माज प्राइज भी पांच एवरेज इवन्यू भी पांच और माजिनल इवन्यू भी पांच समझ में आ गया यह तीनों चीज़े ब्राबर हो जाती है clear है अब एक चीज़ और समझते हैं मैंने आपको इस्टार्डिंग में बताया था क्या कि प्राइज आकर डिसाइड कैसे होती है अभी हमने इसका ग्राप समझा कि यहां प्राइज जो होती है वो क्या होती है फिक्स होती है क्वांट मार्केट एक्विलिब्रियम मार्केट एक्विलिब्रियम की कंडिशन में मार्केट एक्विलिब्रियम कब होता है जब डिमांड बराबर हो जाती है इसको बोलते है मार्केट एक्विलिब्रियम जब डिमांड सप्लाइड के बराबर हो जाती है उस कंडिशन को मार्केट बनता है, ऐसा, ठीक है, यह है supply का करवा, तो market equilibrium कभ होता है, जब demand और supply बरबर होती है, तो यहाँ देखो, demand और supply का बरबर हो रही है, जिस point पर यह दोनों एक दुसरे को काट रहे हैं, यहाँ पर demand और supply क्या है बरबर है, तो जिस price पर, याद रखना, जिस price पर, जिस particular price पर, demand or supply डोनों क्या हो जाती है equal वही price हो जाती है उस product की तो यही price यहाँ आगे shift हो जाती है यह तो यह price बराबर AR बराबर MR समझे माया तो किसी प्रॉड़क की price कैसे decide होती है जब demand और supply आपस में बराबर हो जाते हैं जिसको market equilibrium condition होती है वही price उस product की decide होती है समझ माया तो इस condition को market equilibrium conditions भी बोलते है और इसी के basis पे जब demand और supply बराबर हो जाती है वही price जो है आगे shift कर दी जाती है वही price उस product की fix हो जाती है ठीक है तो यहाँ पर demand और supply बराबर इसको market equilibrium condition बोलते है वही price जो है इस point पर जो price रहेगी वही price जो है product की decide होती है समझ माया